Hello guys, welcome to my channel. तो आज के वीडियो में हम जिस फिल्म के रिगार्डिंग बात करने वाले हैं उसका नाम है triple seven Charlie. Triple seven Charlie film का जो हिंदी वर्जन है, साथ ही में कन्नड़ा, तमिल, तेलुगु, मलयालम वर्जन है, वो कौन से ओटीटी प्लेटफॉर्म, कौन से सैटेलाइट चैनल, कौन से यूट्यूब चैनल के ऊपर बिल्कुल फ्री में ऑफिशियली देखने को मिलेंगे, उसके ऊपर मैं एक प्रॉपर डिटेलिंग देने वाला हूँ। साथ ही में pre production, post production, budget, box office collection का एक प्रिडिक्शन होने वाला है। साथ ही में फिल्मिंग के ऊपर भी प्रॉपर डिटेलिंग मिलने वाली है। इसके अलावा फिल्म की स्टोरी क्या हो सकती है, टीजर ट्रेलर देखने के बाद, सॉन्ग्स देखने के बाद, जो एनालिसिस करने के बाद एक स्टोरी बन के आई है उसका एक प्रिडिक्शन देने वाला हूँ, उसका एक ब्रेकडाउन करेंगे टीजर ट्रेलर का। साथ ही में फिल्म की परफॉर्मेंसेस कैसी हो सकती है, टेक्निकल डिपार्टमेंट, म्यूजिक डिपार्टमेंट के ऊपर भी बातचीत करने वाले, फिल्म के सभी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के ऊपर हम डीप में चर्चा करेंगे। सभी फैक्ट के बारे में मैं आपको डीप में बताने वाला हूँ, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। ट्रिपल सेवन चार्ली जो 2022 की इंडियन कन्नड़ा लैंग्वेज में बनी एक पैन इंडिया फिल्म है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में शूट किया गया है, वहीं पे तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में डब्ड किया गया है। और हिंदी वर्जन में Rakshit Shetty ने खुद ही अपना वॉइस ओवर दिया हुआ है। इससे पहले ए एस एन नाम की एक फिल्म आई थी, उन्हें श्रीमन नारायण, जिसको हिंदी डब वर्जन में नाम दिया होता है एडवेंचर ऑफ श्रीमन नारायणा, वो पहले पैन इंडिया फिल्म होने वाली थी, लेकिन हिंदी डिस्ट्रीब्यूटर नहीं मिले, जिस वजह से हिंदी वर्जन काफ़ी लेट प्रीमियर करवाया गया, वो भी डायरेक्ट यूट्यूब पे, जहाँ पे आपको वॉइस जो सुनने को मिली थी वो Rakshit Shetty की थी, क्योंकि फिल्म की डबिंग पूरी तरह से कंप्लीट करवा दी गई थी, सेंसर सर्टिफिकेशन भी हो चुका था, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर ना मिलने की वजह से बाद में फिल्म के राइट्स बेच दिए गए थे, लेकिन डबिंग वही रखी गई थी। तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि Rakshit Shetty कितनी बढ़िया तरीके से हिंदी बोल सकती है। इसके अलावा ये एक पैन इंडिया फिल्म तो है ही, जहाँ पे इस फिल्म का बजट है वो एक मीडियम बजट है और ये एक एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म है। इससे पहले जितनी भी पैन इंडिया फिल्में सक्सेसफुल हुई है, जैसे कि triple R, Baahubali one two, K G F one two, Pushpa part one, ये सभी एक्शन जोनर वाली फिल्में हैं। लेकिन ये पहली एक ऐसी फिल्म है जो एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म लेके आए हुए हैं Rakshit Shetty जी, जहाँ पे इस फिल्म के साथ, इस टॉपिक के साथ वो एक पैन इंडिया लेवल में फिल्म को कनेक्ट करना चाहते हैं। वैसे तो फिल्म का जो टॉपिक है, जहाँ पे कॉमेडी, एडवेंचर, जिस तरह से डॉग के साथ रिलेशनशिप, जो इमोशनल चीज़ें, वो सभी चीज़ें ट्रेलर में अभी तक देखने को मिली है, तो वो सभी चीज़ें पूरी तरह से कनेक्टेड नज़र आ रही है। साथ ही में ये सभी चीज़ें सही में पैन इंडिया में कनेक्ट हो सकती है, वैसा ही टॉपिक है। फ़र्क इतना है कि इस टाइप की फिल्मों को पॉजिटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला तो दिन प्रतिदिन बढ़िया कलेक्शन करेगी। अदरवाइज एक्शन फिल्म में क्या रहता है कि उसके टीजर ट्रेलर इतने बेहतरीन तरीके से कट आउट किए रहते, जिस वजह से वो सभी चीज़ें वैसे ही अट्रैक्टेड नज़र आती है, भले ही फिल्म के अंदर कुछ हो या ना हो। लेकिन इस फिल्म का जो कंटेंट है, जो टीजर ट्रेलर आउट हुआ है, जितना भी कंटेंट आउट हुआ है, वो काफ़ी प्रॉमिसिंग नज़र आ रहा है, काफ़ी पॉजिटिव नोट के साथ लोग इसे ले रहे, जिसकी वजह से फिल्म का जो ट्रेलर आउट हुआ था, ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म का ट्रेलर भी आउट हो चुका है, टीजर भी आउट हो चुका है और फिल्म के सॉन्ग्स भी आउट हो चुके हैं और सभी चीज़ों को बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है, सिर्फ एक लैंग्वेज में नहीं, सभी लैंग्वेज में।
जहाँ पे फिल्म का triple triple seven Charlie film का जो ट्रेलर आउट किया गया था तो उस ट्रेलर को भी काफ़ी बढ़िया रिस्पॉन्स मिला था, सॉन्ग्स को भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। ट्रेलर में जहाँ पे कन्नड़ा वर्जन को करीबन 15-20 मिलियन जितने व्यूज़ मिले हुए थे, 15 मिलियन के आसपास के व्यूज़ मिले हुए, वहीं पे ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म के मलयालम वर्जन को 3 मिलियन के आसपास व्यूज़ मिले हुए, तमिल वर्जन में 3.5 मिलियन के आसपास के व्यूज़ है, वहीं पे तेलुगु वर्जन में करीबन 6.5 मिलियन के व्यूज़ हासिल है। और इसके अलावा जो हिंदी वर्जन है वो सबसे ज़्यादा टॉप पे 23 मिलियन के आसपास फिल्म को व्यूज़ मिले हुए। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म जितनी कन्नड़ा में लोग एक्सपेक्टेड है कि अच्छी फिल्म हो सकती है, इतना बढ़िया तरीके से जो कंटेंट दिखाया है वो उनको पसंद आया हुआ है। तेलुगु वर्जन के ऑडियंस को भी इतना ही पसंद आया, लेकिन हिंदी का व्यूज़ आप देख सकते हो 23 मिलियन है, जिसका मतलब कि ऑडियंस को ये फिल्म ज़्यादा पसंद आने वाली है। अगर ये ट्रेलर इतना सक्सेसफुल साबित हो रहा है हिंदी वर्जन के लिए, अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा तो भले ही कम स्क्रीन हो, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में रिलीज करवा रहा है तो यूएफओ मूवीज वैसे भी उतने बढ़िया तरीके से फिल्में रिलीज करवाने के लिए नहीं जाना जाता है, लेकिन इस बार at least pan India movie के लिए हिंदी वर्जन के लिए Rakshit Shetty जी को कोई डिस्ट्रीब्यूटर तो मिला, पिछली बार डिस्ट्रीब्यूटर भी नहीं मिला था। लेकिन अगर फिल्म का कंटेंट दमदार रहा तो वैसे ही फिल्म की स्क्रीन्स बढ़ जाएगी। जो एग्जीबिटर है, थिएटर ओनर है, वो वैसे ही डिस्ट्रीब्यूटर से ज़्यादा से ज़्यादा स्क्रीन्स की मांग करेंगे। वैसा सेम आपने केजीएफ में देखा होगा, पुष्पा पार्ट 1 में देखा होगा। तो इस टाइप की चीज़ें होती आ रही है और फिलहाल में तो काफ़ी ज़्यादा लेवल पे हो रही है। जिस तरह से कश्मीर फाइल फिल्म के साथ भी ऐसा ही हुआ था, उस फिल्म को कम से कम स्क्रीन्स में रिलीज़ किया गया था। राधेश्याम फिल्म जैसी बड़ी पैन इंडिया फिल्म के साथ रिलीज़ किया गया था, लेकिन जैसे ही दूसरे दिन positive word of mouth the Kashmir Files का मिला, उसके सामने राधेश्याम का नेगेटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला, तो पूरी स्क्रीन राधेश्याम से हटा के 10 कश्मीर फाइल्स को दे दी गई थी, जिसके चलते वो फिल्म काफ़ी बड़ी एक हिट साबित हुई थी। करीबन 300-400 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया था सिर्फ 10 से 15 करोड़ के बजट की फिल्म के सामने। तो ट्रिपल सेवन चार्ली भी वही मैजिक दिखा सकती है। उसके टीजर ट्रेलर जिस तरह से कट आउट किए हुए, जिस तरह से हमारे सामने पेश किए हुए, जो स्टोरी को उतना रिवील तो नहीं करते। हाँ, फिल्म का कॉन्सेप्ट है वो पहले भी आ चुका है, लेकिन ये सभी फिल्में इस टाइप की रहती है, इसमें इमोशनली आप कितना बढ़िया तरीके से एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट कर पाए, परफॉर्मेंसेस कितनी बढ़िया है, वो सभी चीज़ें ही मेन मैटर करती है। अगर वो बढ़िया रही, वो कनेक्टेड रही, तो फिल्म वैसे ही लोगों को पसंद आ जाएगी। और डॉग के साथ की जो रिलेशनशिप के ऊपर फिल्म है, हिंदी लैंग्वेज में अभी तक पिछले कई लंबे समय में आई नहीं है। एंटरटेनमेंट आई थी अक्षय कुमार की कई साल पहले, लेकिन वो फिल्म भी उस कदर, अ, एक सक्सेसफुल फिल्म नहीं थी, जिस तरह से इमोशनली उतनी बढ़िया फिल्म नहीं थी। लेकिन ये फिल्म का कंटेंट जो देखने को मिल रहा है, फिल्म के टीजर ट्रेलर के आखिरी के जो 10-15 सेकंड देखने को मिल रहे हैं, जहाँ पे Rakshit Shetty, अ, डॉग से पूछते हैं कि वो उससे कितना प्यार करता है, उसके ऊपर जिस तरह से सभी चीज़ें दिखाई हुई वो बढ़िया नजर आ रही थी। वो लास्ट के पंद्रह सेकंड के मोमेंट फिल्म में आपके आंखों आंखें नम कर देगी। तो इस तरह से फिल्म की कहानी अगर पूरी तरह से एग्जीक्यूट करके दिखाई होगी तो ज़रूर फिल्म बढ़िया होने वाली है। एडिटर ने काफ़ी बेहतरीन काम किया है, क्योंकि पूरे ट्रेलर में अगर आखिरी में आप पंद्रह सेकंड इतना बड़ा प्लॉट अगर एक सीक्वेंस के लिए दे देते हो तो काफ़ी बड़ी बात है, लेकिन उन्होंने काफ़ी चालाकी से सभी चीज़ों को सेट किया हुआ था, जिस वजह से फिल्म काफ़ी बेहतरीन वे में आपको कनेक्टेड रखेगी, उसका अंदाज़ा दे जाती है सिर्फ ट्रेलर से ही। एडिटर थे प्रतीक शेट्टी ने, जिन्होंने फिल्म को करीबन दो ढाई घंटे का, सवा दो से ढाई घंटे का रन टाइम दिया हुआ है। वैसे भी triple seven Charlie film Hindi version में भी रिलीज हो रही है, जहां पे विदाउट कट इस फिल्म को सेंसर बोर्ड की तरफ से यूएस सर्टिफिकेट मिला हुआ है। इस फिल्म के कहानी के ऊपर बात करें तो ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म का एग्जैक्ट प्लॉट बता तो नहीं सकते, लेकिन इस फिल्म की कहानी जितनी पता चली है तो वो एक डॉग चार्ली के रिलेटेड है, जहां पे Rakshit Shetty की जो पहले लाइफ है वो पूरी तरह से हेल हो चुकी है। उसके बाद में चार्ली नाम का डॉग उसे मिलता है, उसको वो बाद में एडोप्ट करना नहीं चाहता है, लेकिन धीरे धीरे उसके साथ जो कुछ इश्यूज होते हैं जिसकी वजह से वो हॉस्पिटल चला जाता है, वहीं डॉग उसको हेल्प करता है, तो वहीं से उन दोनों की दोस्ती स्टार्ट हो जाती है। शायद Rakshit Shetty को कोई बीमारी होगी, ऐसा कुछ होगा जिसके चलते उनकी लाइफ आने वाले समय में ख़त्म होने वाली है, तो वो डॉग के साथ मिलकर पूरी दुनिया का एक वर्ल्ड टूर करते हैं। तो उसकी उस समय दौरान वो दोनों एक दूसरे के साथ रहते हैं। उसी समय के दौरान डॉग के साथ कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो खो जाता है, तो अब किस तरह से Rakshit Shetty उनको ढूंढते हैं और वहीं उन सभी चीज़ों में अलग-अलग प्लॉट भी ऐड किए होंगे, कुछ कॉमेडी सटायर भी ऐड किया होगा, साथ ही में कुछ मैसेज भी डिलीवर किया होगा, और उन सभी चीज़ों में मेन खास बात इमोशनली काफ़ी बढ़िया तरीके से कुछ इमोशनल सीन्स क्रिएट किए होंगे। तो ये सभी चीज़ें अगर परफेक्ट वे में एग्जीक्यूट हुई तो ज़रूर ये फिल्म सबको पसंद आने वाली है। इस फिल्म की story, screenplay, writing, direction Kiran Raj के ने की हुई है, जिन्होंने इस फिल्म का स्क्रीन प्ले भी लिखा हुआ है और डायलॉग्स भी उन्होंने ही क्रिएट किए हुए हैं। प्रोड्यूसर है Rakshit Shetty, जो फिल्म के लीड एक्टर है, वो उनके साथ को प्रोड्यूस कर रहे जी एस गुप्ता। इस फिल्म को परमवा स्टूडियो प्रोडक्शन कंपनी के नीचे प्रोड्यूस किया जा रहा है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में तो बनाया गया है, लेकिन इस फिल्म के बजट की बात करें तो पैंतीस करोड़ जितना बजट लगा दिया है, तो एक अच्छा खासा बजट है, मीडियम बजट की फिल्म बोल सकते हैं, लेकिन, लेकिन अगर ये पैन इंडिया लेवल पे हिट कर गई तो आसानी से तीन सौ चार सौ करोड़ का कलेक्शन कर सकती है, जिसकी बदौलत ये फिल्म अच्छा खासा एक टैग मार्क क्रिएट कर सकती है। इसके अलावा फिल्म की लीड कास्ट की बात करें तो Rakshit Shetty आपको देखने को मिलेंगे धर्मा के रोल में, Sangeetha Sringeri देखने को मिलेगी देविका रोल में, चार्ली द लेब्राडोर डॉग के तौर पे दिखाई देंगे, Raj B.Shetty आपको डॉक्टर अश्विन कुमार के रोल में दिखाई देंगे, दानिश सेठ आपको करसन रॉय के रोल में दिखाई देंगे, बॉबी सिम्हा ने एक कैमियो अपीयरेंस दिया हुआ है जिनका रोल काफी इंटरेस्टिंग नजर आ रहा है ट्रेलर से। सिनेमेटोग्राफी अरविंद कश्यप ने की हुई है। फिलहाल में जितने भी शॉट देखने को मिल रहे हैं, जितना भी कंटेंट देखने को मिल रहा है, उसमें उनका कैमरा वर्क का काम काफी अमेजिंग नजर आ रहा है। चीजों को काफी ब्यूटीफुल मैनर में उन्होंने हमारे सामने कवर करके दिखाया हुआ है। म्यूजिक दिया हुआ है नोबिन पॉल ने।
जहाँ पे फिल्म में जिस तरह से इमोशनल सीन्स में जो बैकग्राउंड स्कोर में जो म्यूजिक बजता है, जो कॉमेडी सीक्वेंस है, जो ड्रामा है, जहाँ पे जो बैकग्राउंड सीन में जो म्यूजिक सेट किया हुआ है, जो सॉन्ग सिलेक्ट किए हुए, जो सॉन्ग कंपोज किए हुए, वो काफ़ी अमेजिंग नज़र आ रहा है। फिल्म में फिलहाल में जो फिल्म का जो साउंड ट्रैक है उसको रिलीज़ करवा दिया गया है, जहाँ पे फिल्म में अभी एक से दो गाने रिलीज़ करवाए हुए, जहाँ पे एक टॉर्चर नाम का गाना रिलीज़ किया करवाया, दूसरा ओगा नाम का एक गाना रिलीज़ करवाए हुआ है। दोनों गाने काफ़ी हिट साबित हुए और विजुअली भी लोगों को पसंद आए। फिल्म की रिलीज़ के ऊपर बात करें, 10 जून 2022 को इस फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज के साथ साथ तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में रिलीज़ करने वाले। जहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर्स की बात करें तो ट्रिपल सेवन चार्ली के लिए पृथ्वीराज सुकुमारन केरला वर्जन के लिए इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, जहाँ पे उनके प्रोडक्शन कंपनी पृथ्वीराज प्रोडक्शन के नीचे वो मलयालम डब्ड वर्जन डिस्ट्रीब्यूट करने वाले। वहीं पे हिंदी वर्जन यूएफओ फिल्म से डिस्ट्रीब्यूट करवा रही है। साथ ही में जो तमिल वर्जन है वो कार्तिक सुब्बाराज अपनी production company Stone Bench Films के नीचे इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तमिल वर्जन के लिए। वहीं पे तेलुगु वर्जन के लिए सुरेश प्रोडक्शन है और हिंदी वर्जन के लिए, सॉरी तेलुगु वर्जन का कंफर्म तो नहीं है, लेकिन शायद सुरेश प्रोडक्शन इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करवाएगा। अदरवाइज हिंदी वर्जन की बात करें तो यूएफओ मूवीज ने इसके राइट्स खरीदे हुए डिस्ट्रीब्यूशन के हिंदी वर्जन के लिए। तो अब देखते हैं कि इस फिल्म को किस तरह की कितनी बड़ी रिलीज मिल पाती है। 10 जून 2022 को फिल्म रिलीज हो रही है, यूएस सर्टिफिकेट है, फिल्म का कंटेंट इमोशनली काफ़ी कनेक्टेड है। अब देखते हैं ये लोगों को कितना पसंद आता है। अगर ये पसंद आया तो फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होने वाली है और इसके अलावा Rakshit Shetty एक पैन इंडिया लेवल पे बड़े स्टार बन जाएंगे। इस फिल्म के डेवलपमेंट के ऊपर बात करें तो सितंबर 2017 को ही ऑफिशियली Rakshit Shetty ने अनाउंस किया हुआ था कि वो परमा स्टूडियो के नीचे ट्रिपल सेवन चार्ली नाम की एक फिल्म करने वाले, जहाँ पे वो उस फिल्म को को प्रोड्यूस करेंगे। और किरण के राज, किरण राज के करके एक असिस्टेंट डायरेक्टर थे, उनके भाई की फिल्म थी ऋषभ शेट्टी की रिक्की और किरिक पार्टी। उसमें किरिक पार्टी में तो Rakshit Shetty ही लीड रोल में थे, उसमें उन्होंने असिस्टेंट का काम किया हुआ था। तो उनको इस फिल्म में डायरेक्टर के तौर पे लाया जाएगा, जहाँ पे स्टोरी आइडिया भी उनका ही है और उनका ये डेब्यू फिल्म होने वाला है। इसके अलावा स्क्रिप्ट को कंसिडर करने के बाद ये पहली कन्नड़ा फिल्म होने वाली थी जो कन्नड़ा लैंग्वेज में ही रिलीज की जाने वाली थी, जहाँ पे डॉग के ऊपर जो जिस तरह का सीक्वेंस दिखाया हुआ है उसमें कुछ रियल लाइफ इंसिडेंट के ऊपर इस फिल्म की कहानी सेट की है। इस टाइप की पहली एक फिल्म बनने वाली थी, लेकिन बाद में जिस तरह से चीज़ें बदलती रही, आगे बढ़ती रही, उसके बाद में इस फिल्म को पैन इंडिया लेवल पे घोषित कर दिया गया, जहाँ पे एक लेब्रा डॉग को पूरी तरह से 3 महीने की ट्रेनिंग दी गई थी। इस फिल्म के जो इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए, जो रियल इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए। उसके बाद में फिल्म की कास्टिंग की गई थी, जहाँ पे इस फिल्म में लीड रोल में Sangeetha Sringeri देखने को मिलती है, जिनको 2700 ऑडिशन लिए थे लड़कियों के, उसमें से उनको सिलेक्ट किया गया था। और उसके बाद में जुलाई 2018 में Raj B.Shetty को डॉक्टर के तौर पे इसमें सिलेक्ट किया गया था, जो एक बड़े बढ़िया एक्टर है जिनकी काफ़ी अच्छी अच्छी कन्नड़ा फिल्में आई हुई है। उसके बाद में अलग अलग एक्टर्स को लिया गया था और ऑफिशियल अनाउंस किया गया था कि बॉबी सिम्हा जो तमिल एक्टर है वो इस फिल्म में केमियो देने वाले और उनका कन्नड़ा इंडस्ट्री के लिए डेब्यू होने वाला है। फिल्म की शूटिंग 8 जून 2018 को मैंगलोर में ही की गई थी, जहां पे प्रिंसिपल फोटोग्राफी भी उसी दिन की गई थी। इस फिल्म की शूटिंग का कामकाज जो अवनी श्रीमन नारायण 2020 की फिल्म थी उसके साथ ही स्टार्ट किया हुआ था। दोनों फिल्मों का काम एक साथ में स्टार्ट चल रहा था, जहां पे फिल्म के काफ़ी सारे शेड्यूल सेट किए गए थे, जहां पे सकलेशपुर, मैसूर, बेंगलोर, मैंगलोर अलग अलग लोकेशन पे फिल्म को शूट किया गया था। जहां पे फिल्म की शूटिंग के जो शेड्यूल है वो काफ़ी लंबे रखे गए थे। एक शेड्यूल तो करीबन एक महीने के आसपास का था, जहां पे इस फिल्म का जो शूटिंग कंप्लीट हुआ उसके बाद में अवनी श्रीमन नारायण का शूटिंग स्टार्ट किया जाता था, बाद में उसका कंप्लीट होता था, इसका स्टार्ट किया जाता था। फिल्म के कुछ सीक्वेंस को डांडेली फॉरेस्ट में भी शूट किया गया है। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन की वजह से कुछ चीज़ों में फिल्म की शूटिंग को रोक दिया गया था। उसके बाद में फिल्म के कुछ पोर्शन को गुजरात में, राजस्थान, पंजाब और गोवा में भी शूट किया गया था। इस फिल्म के जो जनवरी 2020 के बाद की जो शूटिंग है वो ज़्यादातर नॉर्थ इंडिया में शूट की गई थी, जहाँ पे कई सारे सीन्स को आपको गोवा के सीन्स भी देखने को मिलेंगे, जहाँ पे Rakshit Shetty और चार्ली के बीच के जो बॉन्ड वाले सीन है वो वहीं पे फिल्माए गए। उसके अलावा गुजरात, राजस्थान, पंजाब में कुछ सीक्वेंस को शूट किया गया था। इस फिल्म को बनाने के लिए करीबन 100 दिन लगे उनको, जहां पे मार्च 2020 तक पूरी तरह से फिल्म का काम कंप्लीट करवाया गया था। उसके बाद में कुछ पेच वर्क का काम था, उसके बाद में फिल्म में कुछ ऐसा काम आ गया था जिसकी वजह से 6 महीने फिल्म का ब्रेक पड़ा था और अक्टूबर 2020 के बाद फिल्म की शूटिंग फिर से स्टार्ट की गई थी। कोडाईकनाल में, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर में अलग अलग सीक्वेंस को शूट किया गया था। 20 नवंबर 2020 तक इस इन सभी चीज़ों को स्टार्ट किया गया था। कश्मीर का शेड्यूल 2 दिसंबर के पहले वीक में स्टार्ट किया गया था। उसके बाद में फिल्म की पूरी शूटिंग को कंप्लीट करने में 160 दिन लग गए थे, जहां पे 25 अक्टूबर 2021 तक पूरी तरह से फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम किया गया था 29 जनवरी 2021 से, जहां पे 90% फिल्म की शूटिंग कंप्लीट हो गई थी। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम स्टार्ट करवा दिया गया था, जहां पे बैकग्राउंड स्कोर के लिए नोबिन पॉल को सिलेक्ट किया गया था। कोविड नाइन्टीन की वजह से चीज़ें फिर से पोस्टपोन हो गई। उसके बाद में फिल्म के डबिंग के पोर्शन का काम किया गया, जिसमें करीबन 50 कैरेक्टर थे और 200 वॉइस आर्टिस्ट को चूज किया गया था। और ये 5 लैंग्वेज के लिए इन सभी आर्टिस्ट को सिलेक्ट किया गया था, जहाँ पे सभी का प्रॉपर ऑडिशन लिया गया था, क्योंकि एक पैन इंडिया लेवल की फिल्म थी तो वो ज़रा भी गलती नहीं चाहते थे और फिल्म के हिंदी वर्जन के लिए ज़रा भी फ्लेवर में इधर इधर ना हो जाए, जिस वजह से उन्होंने वही ऑथेंटिसिटी रहे तो इन सभी चीज़ों, इन सभी आर्टिस्ट का इंटरव्यू डबिंग लिया था और साथ ही में फिल्म के लीड एक्टर Rakshit Shetty ने खुद अपना वॉइस ओवर भी दिया था।
इस फिल्म के म्यूजिक डिपार्टमेंट के ऊपर बात करें तो मैंने जैसे कहा दो गाने रिलीज हुए, जहाँ पे कन्नड़ा में दो है, बाकी सभी वर्जन में एक एक गाने रिलीज किए गए। टॉर्चर सॉन्ग वाला जो गाना है वो, अदरवाइज कन्नड़ा में ओगा नाम का गाना रिलीज किया गया था। इसके अलावा डिस्ट्रीब्यूटर्स के ऊपर मैंने पूरी डिटेलिंग दे दी है। तो अब देखने वाली बात यह है कि ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है तो कब तक इस फिल्म को कितना बढ़िया तरीके से कैसा रिस्पांस मिलता है, किस तरह की स्क्रीनिंग और दिन प्रतिदिन बढ़ती है, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में कितना बड़ा रिलीज करवा पाता है। अगर ये सभी चीज़ें सही बैठी, फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा, जो इमोशनल पार्ट है वो एग्जीक्यूशन में परफेक्ट रहा, तो ज़रूर ये फिल्म श्योर शॉट ब्लॉकबस्टर होने वाली है। पैंतीस करोड़ का सिर्फ बजट है। इस फिल्म को आसानी से ब्रेक इवन टारगेट पार तो हो जाएगा, लेकिन अगर अच्छी फिल्म रही तो यार आसानी से द कश्मीर फाइल्स फिल्म की तरह एक अच्छा खासा लंबा रन ले सकती है। अब देखते हैं कि इन सभी चीज़ों में कितना बेहतरीन तरीके से कंटेंट बाहर निकल के आता है। अब इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को इस फिल्म को पहले रिलीज़ करने वाले थे, लेकिन जैसे कि मैंने बताया कि कोविड नाइन्टीन के चलते काफ़ी सारी रिस्ट्रिक्शन आई थी और फिल्म को पोस्टपोन किया गया। तो अब दस जून दो हज़ार बाईस को ये फिल्म आने वाली है। इस फिल्म से काफ़ी सारी उम्मीदें लगाए रखे। Rakshit Shetty की टीम ने काफ़ी बढ़िया काम किया हुआ है, तो कन्नड़ा ऑडियंस तो एक्साइटेड है, लेकिन दूसरे सेक्शन जहाँ पे हिंदी, तमिल, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम जो ऑडियंस है, अगर उनको कंटेंट अच्छा लग गया तो ये फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होगी। अब हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के ओटीटी रिलीज के ऊपर। तो जिस तरह से अब ये दस जून दो हज़ार बाईस को फिल्म रिलीज़ होती है, तो जिस तरह से पहले सभी अभी फिल्में रिलीज़ हो रही है और उसके बाद ओटीटी पर रिलीज़ करवाई जाती है, ठीक उसी तरह इस फिल्म के साथ भी होने वाला है, जहाँ पे तीस पैंतीस दिन का कुछ करार करा होगा ओटीटी प्लेटफॉर्म के साथ, जहाँ पे दस जून दो हज़ार बाईस को फिल्म आ रही तो जुलाई महीने तक ये फिल्म आपको ओटीटी पे पांचों लैंग्वेज में देखने को मिलेगी, जहाँ पे ओटीटी राइट्स खरीदे हुए अमेजॉन प्राइम वीडियो ने, जिन्होंने तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम और हिंदी सभी वर्जन के राइट्स खरीदे हुए और सभी वर्जन को इंग्लिश सबटाइटल के साथ वो अपलोड करने वाले। तो दस जून दो हज़ार बाईस को ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है, तो जुलाई महीने के स्टार्टिंग में फर्स्ट या सेकंड वीक में ये फिल्म आपको OTT platform Amazon Prime Video के ऊपर officially with subscription with English subtitle ये फिल्म देखने को मिल जाएगी तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम वर्जन में। उसके साथ हिंदी वर्जन भी देखने को वहीं पे मिल जाएगा सेम तारीख को। अब हम बात करें इस फिल्म के सैटेलाइट के ऊपर, तो जैसे ही ओटीटी रिलीज कंप्लीट होता है तो उसके तीन चार महीनों के बाद ये फिल्म आपको सैटेलाइट चैनल के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट चैनल होंगे, क्योंकि सभी लैंग्वेज अलग-अलग लैंग्वेज है, तो अलग-अलग लैंग्वेज के चैनल के ऊपर ऑफिशियली इस फिल्म को फ्री में प्रीमियर करवा दिया जाएगा। तो इस तरह से ये सभी प्लेटफॉर्म के ऊपर इस फिल्म को आप देख पाओगे ऑफिशियली। इसके अलावा मेरी मानो तो अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा निकलता है तो ये थिएटर में फिल्म देखिएगा, क्योंकि इमोशनली ये फिल्म थिएटर में आपको बेहतरीन तरीके से मजा दे पाएगी, क्योंकि बैकग्राउंड स्कोर फिल्म का अच्छा है, तो वो सभी चीज़ें, फिल्म का म्यूज़िक, फिल्म की परफॉर्मेंसेस हो, थिएटर में देखने का मज़ा अलग होता है, तो वहाँ पे देखोगे तो और बेहतर रहेगा। अदरवाइज अमेजॉन प्राइम वीडियो के ऊपर एक महीने के बाद वैसे भी सभी लैंग्वेज में, पांचों लैंग्वेज में आ रही है फिल्म विथ इंग्लिश सबटाइटल, वहाँ पे भी इंजॉय कर पाओगे। 777 चार्ली जो 2022 की इंडियन कन्नड़ा लैंग्वेज में बनी एक पैन इंडिया फिल्म है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में शूट किया गया है, वहीं पे तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में डब्ड किया गया है। और हिंदी वर्जन में Rakshit Shetty ने खुद ही अपना वॉइस ओवर दिया हुआ है। इससे पहले ए एस एन नाम की एक फिल्म आई थी, उनने श्रीमन नारायण, जिसको हिंदी डब वर्जन में नाम दिया होता है एडवेंचर ऑफ श्रीमन नारायण, वो पहले पैन इंडिया फिल्म होने वाली थी, लेकिन हिंदी डिस्ट्रीब्यूटर नहीं मिले, जिस वजह से हिंदी वर्जन काफ़ी लेट प्रीमियर करवाया गया, वो भी डायरेक्ट यूट्यूब पे, जहाँ पे आपको वॉइस जो सुनने को मिली थी वो Rakshit Shetty की थी, क्योंकि फिल्म की डबिंग पूरी तरह से कंप्लीट करवा दी गई थी, सेंसर सर्टिफिकेशन भी हो चुका था, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर ना मिलने की वजह से बाद में फिल्म के राइट्स बेच दिए गए थे, लेकिन डबिंग वही रखी गई थी। तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि Rakshit Shetty कितनी बढ़िया तरीके से हिंदी बोल सकते हैं। इसके अलावा ये एक पैन इंडिया फिल्म तो है ही, जहाँ पे इस फिल्म का बजट है वो एक मीडियम बजट है और ये एक एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म है। इससे पहले जितनी भी पैन इंडिया फिल्में सक्सेसफुल हुई है, जैसे कि triple R, Baahubali 1, 2, K G F 1, 2, Pushpa part 1, ये सभी एक्शन जोनर वाली फिल्में हैं। लेकिन ये पहली एक ऐसी फिल्म है जो एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म लेके आए हुए हैं Rakshit Shetty जी, जहाँ पे इस फिल्म के साथ, इस टॉपिक के साथ वो एक पैन इंडिया लेवल में फिल्म को कनेक्ट करना चाहते हैं। वैसे तो फिल्म का जो टॉपिक है, जहाँ पे कॉमेडी, एडवेंचर, जिस तरह से डॉग के साथ रिलेशनशिप, जो इमोशनल चीज़ें, वो सभी चीज़ें ट्रेलर में अभी तक देखने को मिली है, तो वो सभी चीज़ें पूरी तरह से कनेक्टेड नज़र आ रही है। साथ ही में ये सभी चीज़ें सही में पैन इंडिया में कनेक्ट हो सकती है, वैसा ही टॉपिक है। फ़र्क इतना है कि इस टाइप की फिल्मों को पॉजिटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला तो दिन प्रतिदिन बढ़िया कलेक्शन करेगी। अदरवाइज एक्शन फिल्म में क्या रहता है कि उसके टीजर ट्रेलर इतने बेहतरीन तरीके से कट आउट किए रहते, जिस वजह से वो सभी चीज़ें वैसे ही अट्रैक्टेड नज़र आती है, भले ही फिल्म के अंदर कुछ हो या ना हो। लेकिन इस फिल्म का जो कंटेंट है, जो टीजर ट्रेलर आउट हुआ है, जितना भी कंटेंट आउट हुआ है, वो काफ़ी प्रॉमिसिंग नज़र आ रहा है, काफ़ी पॉजिटिव नोट के साथ लोग इसे ले रहे, जिसकी वजह से फिल्म का जो ट्रेलर आउट हुआ था, 777 चार्ली फिल्म का ट्रेलर भी आउट हो चुका है, टीजर भी आउट हो चुका है और फिल्म के सॉन्ग्स भी आउट हो चुके हैं और सभी चीज़ों को बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है, सिर्फ एक लैंग्वेज में नहीं, सभी लैंग्वेज में। जहाँ पे फिल्म का triple triple seven Charlie film का जो ट्रेलर आउट किया गया था, तो उस ट्रेलर को भी काफ़ी बढ़िया रिस्पॉन्स मिला था, सॉन्ग्स को भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। ट्रेलर में जहाँ पे कन्नड़ा वर्जन को करीबन 15-20 मिलियन जितने व्यूज़ मिले हुए थे, 15 मिलियन के आसपास के व्यूज़ मिले हुए, वहीं पे 777 चार्ली फिल्म के मलयालम वर्जन को 3 मिलियन के आसपास व्यूज़ मिले हुए, तमिल वर्जन में 3.5 मिलियन के आसपास के व्यूज़ है, वहीं पे तेलुगु वर्जन में करीबन 6.5 मिलियन के व्यूज़ हासिल है। और इसके अलावा जो हिंदी वर्जन है वो सबसे ज़्यादा टॉप पे 23 मिलियन के आसपास फिल्म को व्यूज़ मिले हुए। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि 777 चार्ली फिल्म जितनी कन्नड़ा में लोग एक्सपेक्टेड है कि अच्छी फिल्म हो सकती है, इतना बढ़िया तरीके से जो कंटेंट दिखाया है वो उनको पसंद आया हुआ है। तेलुगु वर्जन के ऑडियंस को भी इतना ही पसंद आया, लेकिन हिंदी का व्यूज़ आप देख सकते हो तेईस मिलियन है, जिसका मतलब कि ऑडियंस को ये फिल्म ज़्यादा पसंद आने वाली है। अगर ये ट्रेलर इतना सक्सेसफुल साबित हो रहा है हिंदी वर्जन के लिए, अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा तो भले ही कम स्क्रीन हो, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में रिलीज करवा रहा है तो यूएफओ मूवीज वैसे भी उतने बढ़िया तरीके से फिल्में रिलीज करवाने के लिए नहीं जाना जाता है, लेकिन इस बार at least pan India movie के लिए हिंदी वर्जन के लिए Rakshit Shetty जी को कोई डिस्ट्रीब्यूटर तो मिला, पिछली बार डिस्ट्रीब्यूटर भी नहीं मिला था। लेकिन अगर फिल्म का कंटेंट दमदार रहा तो वैसे ही फिल्म की स्क्रीन्स बढ़ जाएगी। जो एग्जीबिटर है, थिएटर ओनर है, वो वैसे ही डिस्ट्रीब्यूटर से ज़्यादा से ज़्यादा स्क्रीन्स की मांग करेंगे। वैसा सेम आपने के जी एफ में देखा होगा, पुष्पा पार्ट वन में देखा होगा। तो इस टाइप की चीज़ें होती आ रही है और फिलहाल में तो काफ़ी ज़्यादा लेवल पे हो रही है। जिस तरह से कश्मीर फाइल फिल्म के साथ भी ऐसा ही हुआ था, उस फिल्म को कम से कम स्क्रीन्स में रिलीज़ किया गया था। राधेश्याम फिल्म जैसी बड़ी पेन इंडिया फिल्म के साथ रिलीज़ किया गया था, लेकिन जैसे ही दूसरे दिन positive word of mouth the Kashmir Files का मिला, उसके सामने राधेश्याम का नेगेटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला, तो पूरी स्क्रीन्स राधेश्याम से हटा के दस कश्मीर फाइल्स को दे दी गई थी, जिसके चलते वो फिल्म काफ़ी बड़ी एक हिट साबित हुई थी। करीबन 300-400 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया था सिर्फ 10 से 15 करोड़ के बजट की फिल्म के सामने। तो ट्रिपल सेवन चार्ली भी वही मैजिक दिखा सकती है। उसके टीजर ट्रेलर जिस तरह से कट आउट किए हुए, जिस तरह से हमारे सामने पेश किए हुए, जो स्टोरी को उतना रिवील तो नहीं करते। हाँ, फिल्म का कॉन्सेप्ट है वो पहले भी आ चुका है, लेकिन ये सभी फिल्में इस टाइप की रहती है, इसमें इमोशनली आप कितना बढ़िया तरीके से एग्जीक्यूट एग्जीक्यूट कर पाए, परफॉर्मेंसेस कितनी बढ़िया है, वो सभी चीज़ें ही मेन मैटर करती है। अगर वो बढ़िया रही, वो कनेक्टेड रही, तो फिल्म वैसे ही लोगों को पसंद आ जाएगी। और डॉग के साथ की जो रिलेशनशिप के ऊपर फिल्म है, हिंदी लैंग्वेज में अभी तक पिछले कई लंबे समय में आई नहीं है। एंटरटेनमेंट आई थी अक्षय कुमार की कई साल पहले, लेकिन वो फिल्म भी उस कदर एक सक्सेसफुल फिल्म नहीं थी, जिस तरह से इमोशनली उतनी बढ़िया फिल्म नहीं थी। लेकिन ये फिल्म का कंटेंट जो देखने को मिल रहा है, फिल्म के टीजर ट्रेलर के आखिरी के जो दस पंद्रह सेकंड देखने को मिल रहे हैं, जहाँ पे Rakshit Shetty डॉग से पूछते हैं कि वो उससे कितना प्यार करता है, उसके ऊपर जिस तरह से सभी चीज़ें दिखाई हुए वो बढ़िया नजर आ रही थी। वो लास्ट के पंद्रह सेकंड के मोमेंट फिल्म में आपके आंखें आंखें नम कर देगी। तो इस तरह से फिल्म की कहानी अगर पूरी तरह से एग्जीक्यूट करके दिखाई होगी तो ज़रूर फिल्म बढ़िया होने वाली है। एडिटर ने काफ़ी बेहतरीन काम किया है, क्योंकि पूरे ट्रेलर में अगर आखिरी में आप पंद्रह सेकंड इतना बड़ा प्लॉट अगर एक सीक्वेंस के लिए दे देते हो तो काफ़ी बड़ी बात है। लेकिन उन्होंने काफ़ी चालाकी से सभी चीज़ों को सेट किया हुआ था, जिस वजह से फिल्म काफ़ी बेहतरीन वे में आपको कनेक्टेड रखेगी, उसका अंदाज़ा दे जाती है सिर्फ ट्रेलर से ही। एडिटर थे प्रतीक शेट्टी ने, जिन्होंने फिल्म को करीबन दो ढाई घंटे का, सवा दो से ढाई घंटे का रन टाइम दिया हुआ है। वैसे भी triple seven Charlie film Hindi version में भी रिलीज हो रही है, जहां पे विदाउट कट इस फिल्म को सेंसर बोर्ड की तरफ से यूएस सर्टिफिकेट मिला हुआ है।
इस फिल्म के कहानी के ऊपर बात करें तो ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म का एग्जैक्ट प्लॉट बता तो नहीं सकते, लेकिन इस फिल्म की कहानी जितनी पता चली है तो वो एक डॉग चार्ली के रिलेटेड है, जहां पे Rakshit Shetty की जो पहले लाइफ है पूरी तरह से हेल हो चुकी है। उसके बाद में चार्ली नाम का डॉग उसे मिलता है, उसको वो बाद में एडोप्ट करना नहीं चाहता है, लेकिन धीरे-धीरे उसके साथ जो कुछ इश्यूज होते हैं जिसकी वजह से वो हॉस्पिटल चला जाता है, वहीं डॉग उसको हेल्प करता है, तो वहीं से उन दोनों की दोस्ती स्टार्ट हो जाती है। शायद Rakshit Shetty को कोई बीमारी होगी, ऐसा कुछ होगा जिसके चलते उनकी लाइफ आने वाले समय में ख़त्म होने वाली है, तो वो डॉग के साथ मिलकर पूरी दुनिया का एक वर्ल्ड टूर करते हैं। तो उसकी उस समय दौरान वो दोनों एक दूसरे के साथ रहते हैं। उसी समय के दौरान डॉग के साथ कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो खो जाता है, तो अब किस तरह से Rakshit Shetty उनको ढूंढते हैं और वहीं उन सभी चीज़ों में अलग-अलग प्लॉट भी ऐड किए होंगे, कुछ कॉमेडी सटायर भी ऐड किया होगा, साथ ही में कुछ मैसेज भी डिलीवर किया होगा और उन सभी चीज़ों में मेन खास बात इमोशनली काफ़ी बढ़िया तरीके से कुछ इमोशनल सीन्स क्रिएट किए होंगे। तो ये सभी चीज़ें अगर परफेक्ट वे में एग्जीक्यूट हुई तो ज़रूर ये फिल्म सबको पसंद आने वाली है। इस फिल्म की story, screenplay, writing, direction Kiran Raj के ने की हुई है, जिन्होंने इस फिल्म का स्क्रीन प्ले भी लिखा हुआ है और डायलॉग्स भी उन्होंने ही क्रिएट किए हुए हैं। प्रोड्यूसर है Rakshit Shetty जो फिल्म के लीड एक्टर है, वो उनके साथ को प्रोड्यूस कर रहे हैं जी एस गुप्ता। इस फिल्म को परमवा स्टूडियो प्रोडक्शन कंपनी के नीचे प्रोड्यूस किया जा रहा है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में तो बनाया गया है, लेकिन इस फिल्म के बजट की बात करें तो 35 करोड़ जितना बजट लगा दिया है, तो एक अच्छा खासा बजट है, मीडियम बजट की फिल्म बोल सकते हैं, लेकिन, लेकिन अगर ये पैन इंडिया लेवल पे हिट कर गई तो आसानी से 300-400 करोड़ का कलेक्शन कर सकती है, जिसकी बदौलत ये फिल्म अच्छा खासा एक टैग मार्क क्रिएट कर सकती है। इसके अलावा फिल्म की लीड कास्ट की बात करें तो Rakshit Shetty आपको देखने को मिलेंगे धर्मा के रोल में, Sangeetha Sringeri देखने को मिलेगी देविका रोल में, चार्ली द लेब्राडोर डॉग के तौर पे दिखाई देंगे, Raj B.Shetty आपको डॉक्टर अश्विन कुमार के रोल में दिखाई देंगे, दानिश सेठ आपको करसन रॉय के रोल में दिखाई देंगे, बॉबी सिम्हा ने एक कैमियो अपीयरेंस दिया हुआ है जिनका रोल काफी इंटरेस्टिंग नजर आ रहा है ट्रेलर से। सिनेमेटोग्राफी अरविंद कश्यप ने की हुई है। फिलहाल में जितने भी शॉट देखने को मिल रहे हैं, जितना भी कंटेंट देखने को मिल रहा है, उसमें उनका कैमरा वर्क का काम काफी अमेजिंग नजर आ रहा है। चीजों को काफी ब्यूटीफुल मैनर में उन्होंने हमारे सामने कवर करके दिखाया हुआ है। म्यूजिक दिया हुआ है नोबिन पॉल ने, जहाँ पे फिल्म में जिस तरह से इमोशनल सीन्स में जो बैकग्राउंड स्कोर में जो म्यूजिक बजता है, जो कॉमेडी सीक्वेंस है, जो ड्रामा है, जहाँ पे जो बैकग्राउंड सीन में जो म्यूजिक सेट किया हुआ है, जो सॉन्ग्स सिलेक्ट किए हुए, जो सॉन्ग कंपोज किए हुए, वो काफ़ी अमेजिंग नजर आ रहा है। फिल्म में फिलहाल में जो फिल्म का जो साउंड ट्रैक है उसको रिलीज करवा दिया गया है, जहाँ पे फिल्म में अभी एक से दो गाने रिलीज करवाए हुए, जहाँ पे एक टॉर्चर नाम का गाना रिलीज किया करवाया, दूसरा ओगा नाम का एक गाना रिलीज करवाया हुआ है। दोनों गाने काफ़ी हिट साबित हुए और विजुअली भी लोगों को पसंद आए। फिल्म की रिलीज के ऊपर बात करें, 10 जून 2022 को इस फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज के साथ साथ तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में रिलीज करने वाले। जहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर्स की बात करें तो ट्रिपल सेवन चार्ली के लिए पृथ्वीराज सुकुमारन केरला वर्जन के लिए इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, जहां पे उनके प्रोडक्शन कंपनी पृथ्वीराज प्रोडक्शन के नीचे वो मलयालम डब्ड वर्जन डिस्ट्रीब्यूट करने वाले। वहीं पे हिंदी वर्जन यूएफओ फिल्म से डिस्ट्रीब्यूट करवा रही है। साथ ही में जो तमिल वर्जन है वो कार्तिक सुब्बाराज अपनी production company Stone Bench Films के नीचे इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तमिल वर्जन के लिए। वहीं पे तेलुगु वर्जन के लिए सुरेश प्रोडक्शन है और हिंदी वर्जन के लिए, सॉरी तेलुगु वर्जन का कंफर्म तो नहीं है, लेकिन शायद सुरेश प्रोडक्शन इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करवाएगा। अदरवाइज हिंदी वर्जन की बात करें तो यूएफओ मूवीज ने इसके राइट्स खरीदे हुए डिस्ट्रीब्यूशन के हिंदी वर्जन के लिए। तो अब देखते हैं कि इस फिल्म को किस तरह की कितनी बड़ी रिलीज मिल पाती है। 10 जून 2022 को फिल्म रिलीज हो रही है, यूएस सर्टिफिकेट है, फिल्म का कंटेंट इमोशनली काफ़ी कनेक्टेड है। अब देखते हैं ये लोगों को कितना पसंद आता है। अगर ये पसंद आया तो फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होने वाली है और इसके अलावा Rakshit Shetty एक पैन इंडिया लेवल पे बड़े स्टार बन जाएंगे। इस फिल्म के डेवलपमेंट के ऊपर बात करें तो सितंबर 2017 को ही ऑफिशियली Rakshit Shetty ने अनाउंस किया हुआ था कि वो परमा स्टूडियो के नीचे ट्रिपल सेवन चार्ली नाम की एक फिल्म करने वाले, जहाँ पे वो उस फिल्म को को प्रोड्यूस करेंगे। और किरण के राज, किरण राज के करके एक असिस्टेंट डायरेक्टर थे, उनके भाई की फिल्म थी ऋषभ शेट्टी की रिक्की और किरिक पार्टी। उसमें किरिक पार्टी में तो Rakshit Shetty ही लीड रोल में थे, उसमें उन्होंने असिस्टेंट का काम किया हुआ था। तो उनको इस फिल्म में डायरेक्टर के तौर पे लाया जाएगा, जहाँ पे स्टोरी आइडिया भी उनका ही है और उनका ये डेब्यू फिल्म होने वाला है। इसके अलावा स्क्रिप्ट को कंसीडर करने के बाद ये पहली कन्नड़ा फिल्म होने वाली थी जो कन्नड़ा लैंग्वेज में ही रिलीज की जाने वाली थी, जहाँ पे डॉग के ऊपर जो जिस तरह का सीक्वेंस दिखाया हुआ है उसमें कुछ रियल लाइफ इंसिडेंट के ऊपर इस फिल्म की कहानी सेट की है। इस टाइप की पहली एक फिल्म बनने वाली थी, लेकिन बाद में जिस तरह से चीज़ें बदलती रही, आगे बढ़ती रही, उसके बाद में इस फिल्म को पैन इंडिया लेवल पे घोषित कर दिया गया, जहाँ पे एक लेब्रा डॉग को पूरी तरह से तीन महीने की ट्रेनिंग दी गई थी इस फिल्म के जो इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए, जो रियल इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए। उसके बाद में फिल्म की कास्टिंग की गई थी, जहाँ पे इस फिल्म में लीड रोल में Sangeetha Sringeri देखने को मिलती है, जिनको 2700 ऑडिशन लिए थे लड़कियों के, उसमें से उनको सिलेक्ट किया गया था। और उसके बाद में जुलाई 2018 में Raj B.Shetty को डॉक्टर के तौर पे इसमें सिलेक्ट किया गया था, जो एक बड़े बढ़िया एक्टर है जिनकी काफ़ी अच्छी अच्छी कन्नड़ा फिल्में आई हुई है। उसके बाद में अलग अलग एक्टर्स को लिया गया था और ऑफिशियल अनाउंस किया गया था कि बॉबी सिम्हा जो तमिल एक्टर है वो इस फिल्म में केमियो देने वाले और उनका कन्नड़ा इंडस्ट्री के लिए डेब्यू होने वाला है। फिल्म की शूटिंग 8 जून 2018 को मैंगलोर में ही की गई थी, जहां पे प्रिंसिपल फोटोग्राफी भी उसी दिन की गई थी। इस फिल्म की शूटिंग का कामकाज जो अवनी श्रीमन नारायण 2020 की फिल्म थी उसके साथ ही स्टार्ट किया हुआ था। दोनों फिल्मों का काम एक साथ में स्टार्ट चल रहा था, जहां पे फिल्म के काफ़ी सारे शेड्यूल सेट किए गए थे, जहां पे सकलेशपुर, मैसूर, बेंगलोर, मैंगलोर अलग अलग लोकेशन पे फिल्म को शूट किया गया था। जहाँ पे फिल्म की शूटिंग के जो शेड्यूल है वो काफ़ी लंबे रखे गए थे। एक शेड्यूल तो करीबन एक महीने के आसपास का था, जहाँ पे इस फिल्म का जो शूटिंग कंप्लीट हुआ उसके बाद में अवनी श्रीमन नारायण का शूटिंग स्टार्ट किया जाता था, बाद में उसका कंप्लीट होता था, इसका स्टार्ट किया जाता था। फिल्म के कुछ सीक्वेंस को डांडेली फॉरेस्ट में भी शूट किया गया है। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन की वजह से कुछ चीज़ों में फिल्म की शूटिंग को रोक दिया गया था। उसके बाद में फिल्म के कुछ पोर्शन को गुजरात में, राजस्थान, पंजाब और गोवा में भी शूट किया गया था। इस फिल्म के जो जनवरी 2020 के बाद की जो शूटिंग है वो ज़्यादातर नॉर्थ इंडिया में शूट की गई थी, जहाँ पे कई सारे सीन्स को आपको गोवा के सीन्स भी देखने को मिलेंगे, जहाँ पे Rakshit Shetty और चार्ली के बीच के जो बॉन्ड वाले सीन है वो वहीं पे फिल्माए गए। उसके अलावा गुजरात, राजस्थान, पंजाब में कुछ सीक्वेंस को शूट किया गया था। इस फिल्म को बनाने के लिए करीबन 100 दिन लगे उनको, जहां पे मार्च 2020 तक पूरी तरह से फिल्म का काम कंप्लीट करवाया गया था। उसके बाद में कुछ पेच वर्क का काम था, उसके बाद में फिल्म में कुछ ऐसा काम आ गया था जिसकी वजह से 6 महीने फिल्म का ब्रेक पड़ा था और अक्टूबर 2020 के बाद फिल्म की शूटिंग फिर से स्टार्ट की गई थी। कोडाईकनाल में, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर में अलग अलग सीक्वेंस को शूट किया गया था। 20 नवंबर 2020 तक इस इन सभी चीज़ों को स्टार्ट किया गया था। कश्मीर का शेड्यूल 2 दिसंबर के पहले वीक में स्टार्ट किया गया था। उसके बाद में फिल्म की पूरी शूटिंग को कंप्लीट करने में 160 दिन लग गए थे, जहां पे 25 अक्टूबर 2021 तक पूरी तरह से फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम किया गया था 29 जनवरी 2021 से, जहां पे 90% फिल्म की शूटिंग कंप्लीट हो गई थी। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम स्टार्ट करवा दिया गया था, जहां पे बैकग्राउंड स्कोर के लिए नोबिन पॉल को सिलेक्ट किया गया था। कोविड नाइन्टीन की वजह से चीज़ें फिर से पोस्टपोन्ड हो गई। उसके बाद में फिल्म के डबिंग के पोर्शन का काम किया गया, जिसमें करीबन 50 कैरेक्टर थे और 200 वॉइस आर्टिस्ट को चूज किया गया था। और ये 5 लैंग्वेज के लिए इन सभी आर्टिस्ट को सिलेक्ट किया गया था, जहाँ पे सभी का प्रॉपर ऑडिशन लिया गया था, क्योंकि एक पैन इंडिया लेवल की फिल्म थी तो वो ज़रा भी गलती नहीं चाहते थे और फिल्म के हिंदी वर्जन के लिए ज़रा भी फ्लेवर में इधर इधर ना हो जाए, जिस वजह से उन्होंने वही ऑथेंटिसिटी रहे तो इन सभी चीज़ों, इन सभी आर्टिस्ट का इंटरव्यू डबिंग लिया था और साथ ही में फिल्म के लीड एक्टर Rakshit Shetty ने खुद अपना वॉइस ओवर भी दिया था। इस फिल्म के म्यूजिक डिपार्टमेंट के ऊपर बात करें तो मैंने जैसे कहा 2 गाने रिलीज हुए, जहाँ पे कन्नड़ा में 2 है, बाकी सभी वर्जन में एक एक गाने रिलीज किए गए। टॉर्चर सॉन्ग वाला जो गाना है वो, अदरवाइज कन्नड़ा में ओगा नाम का गाना रिलीज किया गया था। इसके अलावा डिस्ट्रीब्यूटर के ऊपर मैंने पूरी डिटेलिंग दे दी है। तो अब देखने वाली बात यह है कि ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है तो कब तक इस फिल्म को कितना बढ़िया तरीके से कैसा रिस्पांस मिलता है, किस तरह की स्क्रीनिंग और दिन प्रतिदिन बढ़ती है, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में कितना बड़ा रिलीज करवा पाता है। अगर ये सभी चीज़ें सही बैठी, फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा, जो इमोशनल पार्ट है वो एग्जीक्यूशन में परफेक्ट रहा, तो ज़रूर ये फिल्म श्योर शॉट ब्लॉकबस्टर होने वाली है। 35 करोड़ का सिर्फ बजट है। इस फिल्म को आसानी से ब्रेक इवन टारगेट पार तो हो जाएगा, लेकिन अगर अच्छी फिल्म रही तो यार आसानी से द कश्मीर फाइल्स फिल्म की तरह एक अच्छा खासा लंबा रन ले सकती है। अब देखते हैं कि इन सभी चीज़ों में कितना बेहतरीन तरीके से ए, कंटेंट बाहर निकल के आता है। अब 31 दिसंबर 2021 को इस फिल्म को पहले रिलीज करने वाले थे, लेकिन जैसे कि मैंने बताया कि कोविड नाइन्टीन के चलते काफ़ी सारी रिस्ट्रिक्शन आई थी और फिल्म को पोस्टपोन किया गया। तो अब 10 जून 2022 को ये फिल्म आने वाली है। इस फिल्म से काफ़ी सारी उम्मीदें लगाए रखे। Rakshit Shetty की टीम ने काफ़ी बढ़िया काम किया हुआ है, तो कन्नड़ा ऑडियंस तो एक्साइटेड है, लेकिन दूसरे सेक्शन जहाँ पे हिंदी, तमिल, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम जो ऑडियंस है, अगर उनको कंटेंट अच्छा लग गया तो ये फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होगी। अब हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के ओटीटी रिलीज के ऊपर। तो जिस तरह से अब, आ, ये 10 जून 2022 को फिल्म रिलीज होती है, तो जिस तरह से पहले सभी अभी फिल्में रिलीज हो रही है और उसके बाद ओटीटी पे रिलीज करवाई जाती है, ठीक उसी तरह इस फिल्म के साथ भी होने वाला है, जहाँ पे 30-35 दिन का कुछ, आ, करार करा होगा ओटीटी प्लेटफॉर्म के साथ, जहाँ पे 10 जून 2022 को फिल्म आ रही तो जुलाई महीने तक ये फिल्म आपको ओटीटी पे पांचों लैंग्वेज में देखने को मिलेगी, जहाँ पे ओटीटी राइट्स खरीदे हुए अमेजॉन प्राइम वीडियो ने, जिन्होंने तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम और हिंदी सभी वर्जन के राइट्स खरीदे हुए और सभी वर्जन को इंग्लिश सबटाइटल के साथ वो अपलोड करने वाले हैं। तो 10 जून 2022 को ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है, तो जुलाई महीने के स्टार्टिंग में फर्स्ट या सेकंड वीक में ये फिल्म आपको OTT platform Amazon Prime Video के ऊपर officially with subscription with English subtitle ये फिल्म देखने को मिल जाएगी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम वर्जन में। उसके साथ हिंदी वर्जन भी देखने को वहीं पे मिल जाएगा सेम तारीख को। अब हम बात करें इस फिल्म के सैटेलाइट के ऊपर, तो जैसे ही ओटीटी रिलीज कंप्लीट होता है तो उसके 3-4 महीनों के बाद ये फिल्म आपको सैटेलाइट चैनल के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट चैनल होंगे, क्योंकि सभी लैंग्वेज अलग-अलग लैंग्वेज है, तो अलग-अलग लैंग्वेज के चैनल के ऊपर ऑफिशियली इस फिल्म को फ्री में प्रीमियर करवा दिया जाएगा। तो इस तरह से ये सभी प्लेटफॉर्म के ऊपर इस फिल्म को आप देख पाओगे ऑफिशियली। इसके अलावा मेरी मानो तो अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा निकलता है तो ये थिएटर में फिल्म देखेगा, क्योंकि इमोशनली ये फिल्म थिएटर में आपको बेहतरीन तरीके से मजा दे पाएगी, क्योंकि बैकग्राउंड स्कोर फिल्म का अच्छा है। तो वो सभी चीज़ें, फिल्म का म्यूजिक, फिल्म की परफॉर्मेंसेस हो, थिएटर में देखने का मज़ा अलग होता है, तो वहाँ पे देखोगे तो और बेहतर रहेगा। अदरवाइज अमेजॉन प्राइम वीडियो के ऊपर एक महीने के बाद वैसे भी सभी लैंग्वेज में, पांचों लैंग्वेज में आ रही है फिल्म विथ इंग्लिश सबटाइटल, वहाँ पे भी इंजॉय कर पाओगे। 777 चार्ली जो 2022 की इंडियन कन्नड़ा लैंग्वेज में बनी एक पैन इंडिया फिल्म है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में शूट किया गया है, वहीं पे तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में डब्ड किया गया है। और हिंदी वर्जन में Rakshit Shetty ने खुद ही अपना वॉइस ओवर दिया हुआ है। इससे पहले ए एस एन नाम की एक फिल्म आई थी, उन्हें श्रीमन नारायण, जिसको हिंदी डब वर्जन में नाम दिया होता है एडवेंचर ऑफ श्रीमन नारायण, वो पहले पैन इंडिया फिल्म होने वाली थी, लेकिन हिंदी डिस्ट्रीब्यूटर नहीं मिले, जिस वजह से हिंदी वर्जन काफ़ी लेट प्रीमियर करवाया गया, वो भी डायरेक्ट यूट्यूब पे, जहाँ पे आपको वॉइस जो सुनने को मिली थी वो Rakshit Shetty की थी, क्योंकि फिल्म की डबिंग पूरी तरह से कंप्लीट करवा दी गई थी, सेंसर सर्टिफिकेशन भी हो चुका था, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर ना मिलने की वजह से बाद में फिल्म के राइट्स बेच दिए गए थे, लेकिन डबिंग वही रखी गई थी। तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि Rakshit Shetty कितनी बढ़िया तरीके से हिंदी बोल सकती है।
इसके अलावा ये एक पैन इंडिया फिल्म तो है ही, जहाँ पे इस फिल्म का बजट है वो एक मीडियम बजट है और ये एक एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म है। इससे पहले जितनी भी पैन इंडिया फिल्में सक्सेसफुल हुई है, जैसे कि triple R, Baahubali one, two, K G F one, two, Pushpa part one, ये सभी एक्शन जोनर वाली फिल्में हैं। लेकिन ये पहली एक ऐसी फिल्म है जो एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म लेके आए हुए हैं Rakshit Shetty जी, जहाँ पे इस फिल्म के साथ, इस टॉपिक के साथ वो एक पैन इंडिया लेवल में फिल्म को कनेक्ट करना चाहते हैं। वैसे तो फिल्म का जो टॉपिक है, जहाँ पे कॉमेडी, एडवेंचर, जिस तरह से डॉग के साथ रिलेशनशिप, जो इमोशनल चीज़ें, वो सभी चीज़ें ट्रेलर में अभी तक देखने को मिली है, तो वो सभी चीज़ें पूरी तरह से कनेक्टेड नज़र आ रही है। साथ ही में ये सभी चीज़ें सही में पैन इंडिया में कनेक्ट हो सकती है, वैसा ही टॉपिक है। फ़र्क इतना है कि इस टाइप की फिल्मों को पॉजिटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला तो दिन प्रतिदिन बढ़िया कलेक्शन करेगी। अदरवाइज एक्शन फिल्म में क्या रहता है कि उसके टीजर ट्रेलर इतने बेहतरीन तरीके से कट आउट किए रहते, जिस वजह से वो सभी चीज़ें वैसे ही अट्रैक्टेड नज़र आती है, भले ही फिल्म के अंदर कुछ हो या ना हो। लेकिन इस फिल्म का जो कंटेंट है, जो टीजर ट्रेलर आउट हुआ है, जितना भी कंटेंट आउट हुआ है, वो काफ़ी प्रॉमिसिंग नज़र आ रहा है, काफ़ी पॉजिटिव नोट के साथ लोग इसे ले रहे, जिसकी वजह से फिल्म का जो ट्रेलर आउट हुआ था, ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म का ट्रेलर भी आउट हो चुका है, टीजर भी आउट हो चुका है और फिल्म के सॉन्ग्स भी आउट हो चुके हैं और सभी चीज़ों को बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है, सिर्फ एक लैंग्वेज में नहीं, सभी लैंग्वेज में। जहाँ पे फिल्म का triple triple seven Charlie film का जो ट्रेलर आउट किया गया था, तो उस ट्रेलर को भी काफ़ी बढ़िया रिस्पॉन्स मिला था, सॉन्ग्स को भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। ट्रेलर में जहाँ पे कन्नड़ा वर्जन को करीबन 15-20 मिलियन जितने व्यूज़ मिले हुए थे, 15 मिलियन के आसपास के व्यूज़ मिले हुए, वहीं पे ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म के मलयालम वर्जन को 3 मिलियन के आसपास व्यूज़ मिले हुए, तमिल वर्जन में 3.5 मिलियन के आसपास के व्यूज़ है, वहीं पे तेलुगु वर्जन में करीबन 6.5 मिलियन के व्यूज़ हासिल है। और इसके अलावा जो हिंदी वर्जन है वो सबसे ज़्यादा टॉप पे 23 मिलियन के आसपास फिल्म को व्यूज़ मिले हुए। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म जितनी कन्नड़ा में लोग एक्सपेक्टेड है कि अच्छी फिल्म हो सकती है, इतना बढ़िया तरीके से जो कंटेंट दिखाया है वो उनको पसंद आया हुआ है। तेलुगु वर्जन के ऑडियंस को भी इतना ही पसंद आया, लेकिन हिंदी का व्यूज़ आप देख सकते हो 23 मिलियन है, जिसका मतलब कि ऑडियंस को ये फिल्म ज़्यादा पसंद आने वाली है। अगर ये ट्रेलर इतना सक्सेसफुल साबित हो रहा है हिंदी वर्जन के लिए, अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा तो भले ही कम स्क्रीन हो, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में रिलीज़ करवा रहा है तो यूएफओ मूवीज़ वैसे भी उतने बढ़िया तरीके से फिल्में रिलीज़ करवाने के लिए नहीं जाना जाता है, लेकिन इस बार at least pan India movie के लिए हिंदी वर्जन के लिए Rakshit Shetty जी को कोई डिस्ट्रीब्यूटर तो मिला, पिछली बार डिस्ट्रीब्यूटर भी नहीं मिला था। लेकिन अगर फिल्म का कंटेंट दमदार रहा तो वैसे ही फिल्म की स्क्रीन्स बढ़ जाएगी। जो एग्जीबिटर है, थिएटर ओनर है, वो वैसे ही डिस्ट्रीब्यूटर से ज़्यादा से ज़्यादा स्क्रीन्स की मांग करेंगे। वैसा सेम आपने के जी एफ में देखा होगा, पुष्पा पार्ट 1 में देखा होगा। तो इस टाइप की चीज़ें होती आ रही है और फिलहाल में तो काफ़ी ज़्यादा लेवल पे हो रही है। जिस तरह से कश्मीर फाइल फिल्म के साथ भी ऐसा ही हुआ था, उस फिल्म को कम से कम स्क्रीन्स में रिलीज़ किया गया था। राधेश्याम फिल्म जैसी बड़ी पैन इंडिया फिल्म के साथ रिलीज़ किया गया था, लेकिन जैसे ही दूसरे दिन positive word of mouth the Kashmir Files का मिला, उसके सामने राधेश्याम का नेगेटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला, तो पूरी स्क्रीन राधेश्याम से हटा के दस कश्मीर फाइल्स को दे दी गई थी, जिसके चलते वो फिल्म काफ़ी बड़ी एक हिट साबित हुई थी। करीबन 300-400 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया था सिर्फ 10 से 15 करोड़ के बजट की फिल्म के सामने। तो 777 चार्ली भी वही मैजिक दिखा सकते हैं। उसके टीजर ट्रेलर जिस तरह से कट आउट किए हुए, जिस तरह से हमारे सामने पेश किए हुए, जो स्टोरी को उतना रिवील तो नहीं करते। हाँ, फिल्म का कॉन्सेप्ट है वो पहले भी आ चुका है, लेकिन ये सभी फिल्में इस टाइप की रहती है, इसमें इमोशनली आप कितना बढ़िया तरीके से एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट कर पाए, परफॉर्मेंसेस कितनी बढ़िया है, वो सभी चीज़ें ही मेन मैटर करती है। अगर वो बढ़िया रही, वो कनेक्टेड रही, तो फिल्म वैसे ही लोगों को पसंद आ जाएगी। और डॉग के साथ की जो रिलेशनशिप के ऊपर फिल्म है, हिंदी लैंग्वेज में अभी तक पिछले कई लंबे समय में आई नहीं है। एंटरटेनमेंट आई थी अक्षय कुमार की कई साल पहले, लेकिन वो फिल्म भी उस कदर, अ, एक सक्सेसफुल फिल्म नहीं थी, जिस तरह से इमोशनली उतनी बढ़िया फिल्म नहीं थी। लेकिन ये फिल्म का कंटेंट जो देखने को मिल रहा है, फिल्म के टीजर ट्रेलर के आखिरी के जो 10-15 सेकंड देखने को मिल रहे हैं, जहाँ पे Rakshit Shetty, अ, डॉग से पूछते हैं कि वो उससे कितना प्यार करता है, उसके ऊपर जिस तरह से सभी चीज़ें दिखाई हुई वो बढ़िया नजर आ रही थी। वो लास्ट के 15 सेकंड के मोमेंट फिल्म में आपके आंखों आंखें नम कर देगी। तो इस तरह से फिल्म की कहानी अगर पूरी तरह से एग्जीक्यूट करके दिखाई होगी तो ज़रूर फिल्म बढ़िया होने वाली है। एडिटर ने काफ़ी बेहतरीन काम किया है, क्योंकि पूरे ट्रेलर में अगर आखिरी में आप 15 सेकंड इतना बड़ा प्लॉट अगर एक सीक्वेंस के लिए दे देते हो तो काफ़ी बड़ी बात है। लेकिन उन्होंने काफ़ी चालाकी से सभी चीज़ों को सेट किया हुआ था, जिस वजह से फिल्म काफ़ी बेहतरीन वे में आपको कनेक्टेड रखेगी, उसका अंदाज़ा दे जाती है सिर्फ ट्रेलर से ही। एडिटर थे प्रतीक शेट्टी ने, जिन्होंने फिल्म को करीबन दो ढाई घंटे का, सवा दो से ढाई घंटे का रन टाइम दिया हुआ है। वैसे भी 777 Charlie film Hindi version में भी रिलीज हो रही है, जहां पे विदाउट कट इस फिल्म को सेंसर बोर्ड की तरफ से यूएस सर्टिफिकेट मिला हुआ है। इस फिल्म के कहानी के ऊपर बात करें तो 777 चार्ली फिल्म का एग्जैक्ट प्लॉट बता तो नहीं सकते, लेकिन इस फिल्म की कहानी जितनी पता चली है तो वो एक डॉग चार्ली के रिलेटेड है, जहां पे Rakshit Shetty की जो पहले लाइफ है पूरी तरह से हेल हो चुकी है। उसके बाद में चार्ली नाम का डॉग उसे मिलता है, उसको वो बाद में एडोप्ट करना नहीं चाहता है, लेकिन धीरे-धीरे उसके साथ जो कुछ इश्यूज होते हैं जिसकी वजह से वो हॉस्पिटल चला जाता है, वहीं डॉग उसको हेल्प करता है, तो वहीं से उन दोनों की दोस्ती स्टार्ट हो जाती है। शायद Rakshit Shetty को कोई बीमारी होगी, ऐसा कुछ होगा जिसके चलते उनकी लाइफ आने वाले समय में ख़त्म होने वाली है, तो वो डॉग के साथ मिलकर पूरी दुनिया का एक वर्ल्ड टूर करते हैं। तो उसकी उस समय दौरान वो दोनों एक दूसरे के साथ रहते हैं। उसी समय के दौरान डॉग के साथ कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो खो जाता है, तो अब किस तरह से Rakshit Shetty उनको ढूंढते हैं और वहीं उन सभी चीज़ों में अलग-अलग प्लॉट भी ऐड किए होंगे, कुछ कॉमेडी सटायर भी ऐड किया होगा, साथ ही में कुछ मैसेज भी डिलीवर किया होगा, और उन सभी चीज़ों में मेन खास बात इमोशनली काफ़ी बढ़िया तरीके से कुछ इमोशनल सीन्स क्रिएट किए होंगे। तो ये सभी चीज़ें अगर परफेक्ट वे में एग्जीक्यूट हुई तो ज़रूर ये फिल्म सबको पसंद आने वाली है। इस फिल्म की story, screenplay, writing, direction Kiran Raj के ने की हुई है, जिन्होंने इस फिल्म का स्क्रीन प्ले भी लिखा हुआ है और डायलॉग्स भी उन्होंने ही क्रिएट किए हुए हैं। प्रोड्यूसर है Rakshit Shetty, जो फिल्म के लीड एक्टर है, वो उनके साथ को प्रोड्यूस कर रहे हैं जी एस गुप्ता।
इस फिल्म को परमवा स्टूडियो प्रोडक्शन कंपनी के नीचे प्रोड्यूस किया जा रहा है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में तो बनाया गया है, लेकिन इस फिल्म के बजट की बात करें तो 35 करोड़ जितना बजट लगा दिया है, तो एक अच्छा खासा बजट है, मीडियम बजट की फिल्म बोल सकते हैं। लेकिन, लेकिन अगर ये पैन इंडिया लेवल पे हिट कर गई तो आसानी से 300-400 करोड़ का कलेक्शन कर सकती है, जिसकी बदौलत ये फिल्म अच्छा खासा एक टैग मार्क क्रिएट कर सकती है। इसके अलावा फिल्म की लीड कास्ट की बात करें तो Rakshit Shetty आपको देखने को मिलेंगे धर्मा के रोल में, Sangeetha Sringeri देखने को मिलेगी देविका रोल में, चार्ली द लेब्राडोर डॉग के तौर पे दिखाई देंगे, Raj B.Shetty आपको डॉक्टर अश्विन कुमार के रोल में दिखाई देंगे, दानिश सेठ आपको करसन रॉय के रोल में दिखाई देंगे, बॉबी सिम्हा ने एक कैमियो अपीयरेंस दिया हुआ है जिनका रोल काफी इंटरेस्टिंग नजर आ रहा है ट्रेलर से। सिनेमेटोग्राफी अरविंद कश्यप ने की हुई है। फिलहाल में जितने भी शॉट देखने को मिल रहे हैं, जितना भी कंटेंट देखने को मिल रहा है, उसमें उनका कैमरा वर्क का काम काफी अमेजिंग नजर आ रहा है। चीजों को काफी ब्यूटीफुल मैनर में उन्होंने हमारे सामने कवर करके दिखाया हुआ है। म्यूजिक दिया हुआ है नोबिन पॉल ने, जहाँ पे फिल्म में जिस तरह से इमोशनल सीन्स में जो बैकग्राउंड स्कोर में जो म्यूजिक बजता है, जो कॉमेडी सीक्वेंस है, जो ड्रामा है, जहाँ पे जो बैकग्राउंड सीन में जो म्यूजिक सेट किया हुआ है, जो सॉन्ग सिलेक्ट किए हुए, जो सॉन्ग कंपोज किए हुए, वो काफ़ी अमेजिंग नज़र आ रहा है। फिल्म में फिलहाल में जो फिल्म का जो साउंड ट्रैक है उसको रिलीज़ करवा दिया गया है, जहाँ पे फिल्म में अभी एक से दो गाने रिलीज़ करवाए हुए, जहाँ पे एक टॉर्चर नाम का गाना रिलीज़ किया करवाया, दूसरा ओगा नाम का एक गाना रिलीज़ करवाया हुआ है। दोनों गाने काफ़ी हिट साबित हुए और विजुअली भी लोगों को पसंद आए। फिल्म की रिलीज़ के ऊपर बात करें, 10 जून 2022 को इस फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज के साथ साथ तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में रिलीज़ करने वाले। जहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर्स की बात करें तो 777 चार्ली के लिए पृथ्वीराज सुकुमारन केरला वर्जन के लिए इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, जहाँ पे उनके प्रोडक्शन कंपनी पृथ्वीराज प्रोडक्शन के नीचे वो मलयालम डब्ड वर्जन डिस्ट्रीब्यूट करने वाले। वहीं पे हिंदी वर्जन यूएफओ फिल्म से डिस्ट्रीब्यूट करवा रही है। साथ ही में जो तमिल वर्जन है वो कार्तिक सुब्बाराज अपनी production company Stone Bench Films के नीचे इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तमिल वर्जन के लिए। वहीं पे तेलुगु वर्जन के लिए सुरेश प्रोडक्शन है और हिंदी वर्जन के लिए, सॉरी तेलुगु वर्जन का कंफर्म तो नहीं है, लेकिन शायद सुरेश प्रोडक्शन इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करवाएगा। अदरवाइज हिंदी वर्जन की बात करें तो यूएफओ मूवीज ने इसके राइट्स खरीदे हुए डिस्ट्रीब्यूशन के हिंदी वर्जन के लिए। तो अब देखते हैं कि इस फिल्म को किस तरह की कितनी बड़ी रिलीज मिल पाती है। 10 जून 2022 को फिल्म रिलीज हो रही है, यूएस सर्टिफिकेट है, फिल्म का कंटेंट इमोशनली काफ़ी कनेक्टेड है। अब देखते हैं ये लोगों को कितना पसंद आता है। अगर ये पसंद आया तो फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होने वाली है और इसके अलावा Rakshit Shetty एक पैन इंडिया लेवल पे बड़े स्टार बन जाएंगे। इस फिल्म के डेवलपमेंट के ऊपर बात करें तो सितंबर 2017 को ही ऑफिशियली Rakshit Shetty ने अनाउंस किया हुआ था कि वो परमा स्टूडियो के नीचे 777 चार्ली नाम की एक फिल्म करने वाले, जहाँ पे वो उस फिल्म को को प्रोड्यूस करेंगे। और किरण के राज, किरण राज के करके एक असिस्टेंट डायरेक्टर थे, उनके भाई की फिल्म थी ऋषभ शेट्टी की रिक्की और किरिक पार्टी। उसमें किरिक पार्टी में तो Rakshit Shetty ही लीड रोल में थे, उसमें उन्होंने असिस्टेंट का काम किया हुआ था। तो उनको इस फिल्म में डायरेक्टर के तौर पे लाया जाएगा, जहाँ पे स्टोरी आइडिया भी उनका ही है और उनका ये डेब्यू फिल्म होने वाला है। इसके अलावा स्क्रिप्ट को कंसिडर करने के बाद ये पहली कन्नड़ा फिल्म होने वाली थी जो कन्नड़ा लैंग्वेज में ही रिलीज की जाने वाली थी, जहाँ पे डॉग के ऊपर जो जिस तरह का सीक्वेंस दिखाया हुआ है उसमें कुछ रियल लाइफ इंसिडेंट के ऊपर इस फिल्म की कहानी सेट की है। इस टाइप की पहली एक फिल्म बनने वाली थी, लेकिन बाद में जिस तरह से चीज़ें बदलती रही, आगे बढ़ती रही, उसके बाद में इस फिल्म को पैन इंडिया लेवल पे घोषित कर दिया गया, जहाँ पे एक लेब्रा डॉग को पूरी तरह से तीन महीने की ट्रेनिंग दी गई थी इस फिल्म के जो इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए, जो रियल इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए। उसके बाद में फिल्म की कास्टिंग की गई थी, जहाँ पे इस फिल्म में लीड रोल में Sangeetha Sringeri देखने को मिलती है, जिनको 2700 ऑडिशन लिए थे लड़कियों के, उसमें से उनको सिलेक्ट किया गया था। और उसके बाद में जुलाई 2018 में Raj B.Shetty को डॉक्टर के तौर पे इसमें सिलेक्ट किया गया था, जो एक बड़े बढ़िया एक्टर है जिनकी काफ़ी अच्छी अच्छी कन्नड़ा फिल्में आई हुई है। उसके बाद में अलग अलग एक्टर्स को लिया गया था और ऑफिशियल अनाउंस किया गया था कि बॉबी सिम्हा जो तमिल एक्टर है वो इस फिल्म में केमियो देने वाले और उनका कन्नड़ा इंडस्ट्री के लिए डेब्यू होने वाला है। फिल्म की शूटिंग 8 जून 2018 को मैंगलोर में ही की गई थी, जहां पे प्रिंसिपल फोटोग्राफी भी उसी दिन की गई थी। इस फिल्म की शूटिंग का कामकाज जो अवनी श्रीमन्नारायण 2020 की फिल्म थी उसके साथ ही स्टार्ट किया हुआ था। दोनों फिल्मों का काम एक साथ में स्टार्ट चल रहा था, जहां पे फिल्म के काफी सारे शेड्यूल सेट किए गए थे, जहां पे सकलेशपुर, मैसूर, बेंगलोर, मैंगलोर अलग अलग लोकेशन पे फिल्म को शूट किया गया था। जहाँ पे फिल्म की शूटिंग के जो शेड्यूल है वो काफ़ी लंबे रखे गए थे। एक शेड्यूल तो करीबन एक महीने के आसपास का था, जहाँ पे इस फिल्म का जो शूटिंग कंप्लीट हुआ उसके बाद में अवनी श्रीमन्नारायण का शूटिंग स्टार्ट किया जाता था, बाद में उसका कंप्लीट होता था, इसका स्टार्ट किया जाता था। फिल्म के कुछ सीक्वेंस को डांडेली फॉरेस्ट में भी शूट किया गया है। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन की वजह से कुछ चीज़ों में फिल्म की शूटिंग को रोक दिया गया था। उसके बाद में फिल्म के कुछ पोर्शन को गुजरात में, राजस्थान, पंजाब और गोवा में भी शूट किया गया था। इस फिल्म के जो जनवरी 2020 के बाद की जो शूटिंग है वो ज़्यादातर नॉर्थ इंडिया में शूट की गई थी, जहाँ पे कई सारे सीन्स को आपको गोवा के सीन्स भी देखने को मिलेंगे, जहाँ पे Rakshit Shetty और चार्ली के बीच के जो बॉन्ड वाले सीन है वो वहीं पे फिल्माए गए। उसके अलावा गुजरात, राजस्थान, पंजाब में कुछ सीक्वेंस को शूट किया गया था। इस फिल्म को बनाने के लिए करीबन 100 दिन लगे उनको, जहां पे मार्च 2020 तक पूरी तरह से फिल्म का काम कंप्लीट करवाया गया था। उसके बाद में कुछ पेच वर्क का काम था, उसके बाद में फिल्म में कुछ ऐसा काम आ गया था जिसकी वजह से 6 महीने फिल्म का ब्रेक पड़ा था और अक्टूबर 2020 के बाद फिल्म की शूटिंग फिर से स्टार्ट की गई थी। कोडाईकनाल में, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर में अलग अलग सीक्वेंस को शूट किया गया था। 20 नवंबर 2020 तक इस इन सभी चीज़ों को स्टार्ट किया गया था। कश्मीर का शेड्यूल 2 दिसंबर के पहले वीक में स्टार्ट किया गया था।
उसके बाद में फिल्म की पूरी शूटिंग को कंप्लीट करने में 160 दिन लग गए थे, जहां पे 25 अक्टूबर 2021 तक पूरी तरह से फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम किया गया था 29 जनवरी 2021 से, जहां पे 90% फिल्म की शूटिंग कंप्लीट हो गई थी। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम स्टार्ट करवा दिया गया था, जहां पे बैकग्राउंड स्कोर के लिए नोबिन पॉल को सिलेक्ट किया गया था। कोविड नाइन्टीन की वजह से चीज़ें फिर से पोस्टपोन हो गई। उसके बाद में फिल्म के डबिंग के पोर्शन का काम किया गया, जिसमें करीबन 50 कैरेक्टर थे और 200 वॉइस आर्टिस्ट को चूज किया गया था। और ये 5 लैंग्वेज के लिए इन सभी आर्टिस्ट को सिलेक्ट किया गया था, जहाँ पे सभी का प्रॉपर ऑडिशन लिया गया था, क्योंकि एक पैन इंडिया लेवल की फिल्म थी तो वो ज़रा भी गलती नहीं चाहते थे। और फिल्म के हिंदी वर्जन के लिए ज़रा भी फ्लेवर में इधर इधर ना हो जाए, जिस वजह से उन्होंने वही ऑथेंटिसिटी रहे, तो इन सभी चीज़ों, इन सभी आर्टिस्ट का इंटरव्यू डबिंग लिया था और साथ ही में फिल्म के लीड एक्टर Rakshit Shetty ने खुद अपना वॉइस ओवर भी दिया था। इस फिल्म के म्यूजिक डिपार्टमेंट के ऊपर बात करें तो मैंने जैसे कहा दो गाने रिलीज हुए, जहाँ पे कन्नड़ा में दो है, बाकी सभी वर्जन में एक एक गाने रिलीज किए गए। टॉर्चर सॉन्ग वाला जो गाना है वो, अदरवाइज कन्नड़ा में ओगा नाम का गाना रिलीज किया गया था। इसके अलावा डिस्ट्रीब्यूटर के ऊपर मैंने पूरी डिटेलिंग दे दी है। तो अब देखने वाली बात यह है कि ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है तो कब तक इस फिल्म को कितना बढ़िया तरीके से कैसा रिस्पांस मिलता है, किस तरह की स्क्रीनिंग और दिन प्रतिदिन बढ़ती है, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में कितना बड़ा रिलीज करवा पाता है। अगर ये सभी चीज़ें सही बैठी, फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा, जो इमोशनल पार्ट है वो एग्जीक्यूशन में परफेक्ट रहा, तो ज़रूर ये फिल्म श्योर शॉट ब्लॉकबस्टर होने वाली है। 35 करोड़ का सिर्फ बजट है। इस फिल्म को आसानी से ब्रेक इवन टारगेट पार तो हो जाएगा, लेकिन अगर अच्छी फिल्म रही तो यार आसानी से द कश्मीर फाइल्स फिल्म की तरह एक अच्छा खासा लंबा रन ले सकती है। अब देखते हैं कि इन सभी चीज़ों में कितना बेहतरीन तरीके से कंटेंट बाहर निकल के आता है। अब 31 दिसंबर 2021 को इस फिल्म को पहले रिलीज करने वाले थे, लेकिन जैसे कि मैंने बताया कि कोविड नाइन्टीन के चलते काफ़ी सारी रिस्ट्रिक्शन आई थी और फिल्म को पोस्टपोन किया गया। तो अब 10 जून 2022 को ये फिल्म आने वाली है। इस फिल्म से काफ़ी सारी उम्मीदें लगाए रखे। Rakshit Shetty की टीम ने काफ़ी बढ़िया काम किया हुआ है, तो कन्नड़ा ऑडियंस तो एक्साइटेड है, लेकिन दूसरे सेक्शन जहाँ पे हिंदी, तमिल, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम जो ऑडियंस है, अगर उनको कंटेंट अच्छा लग गया तो ये फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होगी। अब हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के ओटीटी रिलीज के ऊपर। तो जिस तरह से अब ये 10 जून 2022 को फिल्म रिलीज होती है, तो जिस तरह से पहले सभी अभी फिल्में रिलीज हो रही है और उसके बाद ओटीटी पर रिलीज करवाई जाती है, ठीक उसी तरह इस फिल्म के साथ भी होने वाला है, जहाँ पे 30-35 दिन का कुछ करार करा होगा ओटीटी प्लेटफॉर्म के साथ, जहाँ पे 10 जून 2022 को फिल्म आ रही तो जुलाई महीने तक ये फिल्म आपको ओटीटी पे पांचों लैंग्वेज में देखने को मिलेगी, जहाँ पे ओटीटी राइट्स खरीदे हुए अमेजॉन प्राइम वीडियो ने, जिन्होंने तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम और हिंदी सभी वर्जन के राइट्स खरीदे हुए और सभी वर्जन को इंग्लिश सबटाइटल के साथ वो अपलोड करने वाले। तो 10 जून 2022 को ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है, तो जुलाई महीने के स्टार्टिंग में फर्स्ट या सेकंड वीक में ये फिल्म आपको OTT platform Amazon Prime Video के ऊपर officially with subscription with English subtitle ये फिल्म देखने को मिल जाएगी तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम वर्जन में। उसके साथ हिंदी वर्जन भी देखने को वहीं पे मिल जाएगा सेम तारीख को। अब हम बात करें इस फिल्म के सैटेलाइट के ऊपर, तो जैसे ही ओ टी टी रिलीज कंप्लीट होता है तो उसके तीन चार महीनों के बाद ये फिल्म आपको सैटेलाइट चैनल के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट चैनल होंगे, क्योंकि सभी लैंग्वेज अलग अलग लैंग्वेज है, तो अलग अलग लैंग्वेज के चैनल के ऊपर ऑफिशियली इस फिल्म को फ्री में प्रीमियर करवा दिया जाएगा। तो इस तरह से ये सभी प्लेटफॉर्म के ऊपर इस फिल्म को आप देख पाओगे ऑफिशियली। इसके अलावा मेरी मानो तो अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा निकलता है तो ये थिएटर में फिल्म देखिएगा, क्योंकि इमोशनली ये फिल्म थिएटर में आपको बेहतरीन तरीके से मज़ा दे पाएगी, क्योंकि बैकग्राउंड स्कोर फिल्म का अच्छा है। तो वो सभी चीज़ें, फिल्म का म्यूज़िक, फिल्म की परफॉर्मेंसेस हो, थिएटर में देखने का मज़ा अलग होता है, तो वहाँ पे देखोगे तो और बेहतर रहेगा। अदरवाइज अमेजॉन प्राइम वीडियो के ऊपर एक महीने के बाद वैसे भी सभी लैंग्वेज में, पांचों लैंग्वेज में आ रही है फिल्म विथ इंग्लिश सबटाइटल, वहाँ पे भी इंजॉय कर पाओगे। ट्रिपल सेवन चार्ली जो 2022 की इंडियन कन्नड़ा लैंग्वेज में बनी एक पैन इंडिया फिल्म है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में शूट किया गया है, वहीं पे तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में डब्ड किया गया है। और हिंदी वर्जन में Rakshit Shetty ने खुद ही अपना वॉइस ओवर दिया हुआ है। इससे पहले ए एस एन नाम की एक फिल्म आई थी, उनने श्रीमन नारायण, जिसको हिंदी डब वर्जन में नाम दिया था एडवेंचर ऑफ श्रीमन नारायण, वो पहले पैन इंडिया फिल्म होने वाली थी, लेकिन हिंदी डिस्ट्रीब्यूटर नहीं मिले, जिस वजह से हिंदी वर्जन काफ़ी लेट प्रीमियर करवाया गया, वो भी डायरेक्ट यूट्यूब पे, जहाँ पे आपको वॉइस जो सुनने को मिली थी वो Rakshit Shetty की थी, क्योंकि फिल्म की डबिंग पूरी तरह से कंप्लीट करवा दी गई थी, सेंसर सर्टिफिकेशन भी हो चुका था, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर ना मिलने की वजह से बाद में फिल्म के राइट्स बेच दिए गए थे, लेकिन डबिंग वही रखी गई थी। तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि Rakshit Shetty कितनी बढ़िया तरीके से हिंदी बोल सकते हैं। इसके अलावा ये एक पैन इंडिया फिल्म तो है ही, जहाँ पे इस फिल्म का बजट है वो एक मीडियम बजट है और ये एक एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म है। इससे पहले जितनी भी पैन इंडिया फिल्में सक्सेसफुल हुई है, जैसे कि triple R, Baahubali one, two, K G F one, two, Pushpa part one, ये सभी एक्शन जोनर वाली फिल्में हैं। लेकिन ये पहली एक ऐसी फिल्म है जो एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म लेके आए हुए हैं Rakshit Shetty जी, जहाँ पे इस फिल्म के साथ, इस टॉपिक के साथ वो एक पैन इंडिया लेवल में फिल्म को कनेक्ट करना चाहते हैं। वैसे तो फिल्म का जो टॉपिक है, जहाँ पे कॉमेडी, एडवेंचर, जिस तरह से डॉग के साथ रिलेशनशिप, जो इमोशनल चीज़ें, वो सभी चीज़ें ट्रेलर में अभी तक देखने को मिली है, तो वो सभी चीज़ें पूरी तरह से कनेक्टेड नज़र आ रही है। साथ ही में ये सभी चीज़ें सही में पैन इंडिया में कनेक्ट हो सकती है, वैसा ही टॉपिक है। फ़र्क इतना है कि इस टाइप की फिल्मों को पॉजिटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला तो दिन प्रतिदिन बढ़िया कलेक्शन करेगी। अदरवाइज एक्शन फिल्म में क्या रहता है कि उसके टीजर ट्रेलर इतने बेहतरीन तरीके से कट आउट किए रहते, जिस वजह से वो सभी चीज़ें वैसे ही अट्रैक्टेड नज़र आती है, भले ही फिल्म के अंदर कुछ हो या ना हो। लेकिन इस फिल्म का जो कंटेंट है, जो टीजर ट्रेलर आउट हुआ है, जितना भी कंटेंट आउट हुआ है, वो काफ़ी प्रॉमिसिंग नज़र आ रहा है, काफ़ी पॉजिटिव नोट के साथ लोग इसे ले रहे, जिसकी वजह से फिल्म का जो ट्रेलर आउट हुआ था, ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म का ट्रेलर भी आउट हो चुका है, टीजर भी आउट हो चुका है और फिल्म के सॉन्ग्स भी आउट हो चुके हैं और सभी चीज़ों को बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है, सिर्फ एक लैंग्वेज में नहीं, सभी लैंग्वेज में। जहाँ पे फिल्म का triple triple seven Charlie film का जो ट्रेलर आउट किया गया था, तो उस ट्रेलर को भी काफ़ी बढ़िया रिस्पॉन्स मिला था, सॉन्ग्स को भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। ट्रेलर में जहाँ पे कन्नड़ा वर्जन को करीबन 15-20 मिलियन जितने व्यूज मिले हुए थे, 15 मिलियन के आसपास के व्यूज मिले हुए। वहीं पे ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म के मलयालम वर्जन को 3 मिलियन के आसपास व्यूज मिले हुए, तमिल वर्जन में 3.5 मिलियन के आसपास के व्यूज है। वहीं पे तेलुगु वर्जन में करीबन 6.5 मिलियन के व्यूज हासिल है। और इसके अलावा जो हिंदी वर्जन है वो सबसे ज़्यादा टॉप पे 23 मिलियन के आसपास फिल्म को व्यूज मिले हुए। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म जितनी कन्नड़ा में लोग एक्सपेक्टेड है कि अच्छी फिल्म हो सकती है, इतना बढ़िया तरीके से जो कंटेंट दिखाया है वो उनको पसंद आया हुआ है। तेलुगु वर्जन के ऑडियंस को भी इतना ही पसंद आया, लेकिन हिंदी का व्यूज़ आप देख सकते हो 23 मिलियन है, जिसका मतलब कि ऑडियंस को ये फिल्म ज़्यादा पसंद आने वाली है। अगर ये ट्रेलर इतना सक्सेसफुल साबित हो रहा है हिंदी वर्जन के लिए, अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा तो भले ही कम स्क्रीन हो, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में रिलीज करवा रहा है तो यूएफओ मूवीज वैसे भी उतने बढ़िया तरीके से फिल्में रिलीज करवाने के लिए नहीं जाना जाता है, लेकिन इस बार at least pan India movie के लिए हिंदी वर्जन के लिए Rakshit Shetty जी को कोई डिस्ट्रीब्यूटर तो मिला, पिछली बार डिस्ट्रीब्यूटर भी नहीं मिला था। लेकिन अगर फिल्म का कंटेंट दमदार रहा तो वैसे ही फिल्म की स्क्रीन्स बढ़ जाएगी। जो एग्जीबिटर है, थिएटर ओनर है, वो वैसे ही डिस्ट्रीब्यूटर से ज़्यादा से ज़्यादा स्क्रीन्स की मांग करेंगे। वैसा सेम आपने केजीएफ में देखा होगा, पुष्पा पार्ट 1 में देखा होगा। तो इस टाइप की चीज़ें होती आ रही है और फिलहाल में तो काफ़ी ज़्यादा लेवल पे हो रही है। जिस तरह से कश्मीर फाइल फिल्म के साथ भी ऐसा ही हुआ था, उस फिल्म को कम से कम स्क्रीन्स में रिलीज़ किया गया था। राधेश्याम फिल्म जैसी बड़ी पेन इंडिया फिल्म के साथ रिलीज़ किया गया था, लेकिन जैसे ही दूसरे दिन positive word of mouth the Kashmir Files का मिला, उसके सामने राधेश्याम का नेगेटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला, तो पूरी स्क्रीन्स राधेश्याम से हटा के 10 कश्मीर फाइल्स को दे दी गई थी, जिसके चलते वो फिल्म काफ़ी बड़ी एक हिट साबित हुई थी। करीबन 300-400 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया था सिर्फ 10 से 15 करोड़ के बजट की फिल्म के सामने। तो ट्रिपल सेवन चार्ली भी वही मैजिक दिखा सकती है। उसके टीजर ट्रेलर जिस तरह से कट आउट किए हुए, जिस तरह से हमारे सामने पेश किए हुए, जो स्टोरी को उतना रिवील तो नहीं करते। हाँ, फिल्म का कॉन्सेप्ट है वो पहले भी आ चुका है, लेकिन ये सभी फिल्में इस टाइप की रहती है, इसमें इमोशनली आप कितना बढ़िया तरीके से एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट कर पाए, परफॉर्मेंसेस कितनी बढ़िया है, वो सभी चीज़ें ही मेन मैटर करती है। अगर वो बढ़िया रही, वो कनेक्टेड रही, तो फिल्म वैसे ही लोगों को पसंद आ जाएगी। और डॉग के साथ की जो रिलेशनशिप के ऊपर फिल्म है, हिंदी लैंग्वेज में अभी तक पिछले कई लंबे समय में आई नहीं है। एंटरटेनमेंट आई थी अक्षय कुमार की कई साल पहले, लेकिन वो फिल्म भी उस कदर एक सक्सेसफुल फिल्म नहीं थी, जिस तरह से इमोशनली उतनी बढ़िया फिल्म नहीं थी। लेकिन ये फिल्म का कंटेंट जो देखने को मिल रहा है, फिल्म के टीजर ट्रेलर के आखिरी के जो 10-15 सेकंड देखने को मिल रहे हैं, जहाँ पे Rakshit Shetty डॉग से पूछते हैं कि वो उससे कितना प्यार करता है, उसके ऊपर जिस तरह से सभी चीज़ें दिखाई हुई वो बढ़िया नजर आ रही थी। वो लास्ट के 15 सेकंड के मोमेंट फिल्म में आपके आंखें आंखें नम कर देगी। तो इस तरह से फिल्म की कहानी अगर पूरी तरह से एग्जीक्यूट करके दिखाई होगी तो ज़रूर फिल्म बढ़िया होने वाली है। एडिटर ने काफ़ी बेहतरीन काम किया है, क्योंकि पूरे ट्रेलर में अगर आखिरी में आप 15 सेकंड इतना बड़ा प्लॉट अगर एक सीक्वेंस के लिए दे देते हो तो काफ़ी बड़ी बात है, लेकिन उन्होंने काफ़ी चालाकी से सभी चीज़ों को सेट किया हुआ था, जिस वजह से फिल्म काफ़ी बेहतरीन वे में आपको कनेक्टेड रखेगी, उसका अंदाज़ा दे जाती है सिर्फ ट्रेलर से ही। एडिटर थे प्रतीक शेट्टी ने, जिन्होंने फिल्म को करीबन दो ढाई घंटे का, सवा दो से ढाई घंटे का रन टाइम दिया हुआ है। वैसे भी triple seven Charlie film Hindi version में भी रिलीज हो रही है, जहां पे विदाउट कट इस फिल्म को सेंसर बोर्ड की तरफ से यूएस सर्टिफिकेट मिला हुआ है। इस फिल्म के कहानी के ऊपर बात करें तो ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म का एग्जैक्ट प्लॉट बता तो नहीं सकते, लेकिन इस फिल्म की कहानी जितनी पता चली है तो वो एक डॉग चार्ली के रिलेटेड है, जहां पे Rakshit Shetty की जो पहले लाइफ है वो पूरी तरह से हेल हो चुकी है। उसके बाद में चार्ली नाम का डॉग उसे मिलता है, उसको वो बाद में एडोप्ट करना नहीं चाहता है, लेकिन धीरे धीरे उसके साथ जो कुछ इश्यूज होते हैं जिसकी वजह से वो हॉस्पिटल चला जाता है, वहीं डॉग उसको हेल्प करता है, तो वहीं से उन दोनों की दोस्ती स्टार्ट हो जाती है। शायद Rakshit Shetty को कोई बीमारी होगी, ऐसा कुछ होगा जिसके चलते उनकी लाइफ आने वाले समय में ख़त्म होने वाली है, तो वो डॉग के साथ मिलकर पूरी दुनिया का एक वर्ल्ड टूर करते हैं। तो उसकी उस समय दौरान वो दोनों एक दूसरे के साथ रहते हैं। उसी समय के दौरान डॉग के साथ कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो खो जाता है, तो अब किस तरह से Rakshit Shetty उनको ढूंढते हैं और वहीं उन सभी चीज़ों में अलग-अलग प्लॉट भी ऐड किए होंगे, कुछ कॉमेडी सटायर भी ऐड किया होगा, साथ ही में कुछ मैसेज भी डिलीवर किया होगा और उन सभी चीज़ों में मेन खास बात इमोशनली काफ़ी बढ़िया तरीके से कुछ इमोशनल सीन्स क्रिएट किए होंगे। तो ये सभी चीज़ें अगर परफेक्ट वे में एग्जीक्यूट हुई तो ज़रूर ये फिल्म सबको पसंद आने वाली है। इस फिल्म की story, screen play, writing, direction Kiran Raj के ने की हुई है, जिन्होंने इस फिल्म का स्क्रीन प्ले भी लिखा हुआ है और डायलॉग्स भी उन्होंने ही क्रिएट किए हुए हैं। प्रोड्यूसर है Rakshit Shetty, जो फिल्म के लीड एक्टर है, वो उनके साथ को प्रोड्यूस कर रहे जी एस गुप्ता। इस फिल्म को परमवा स्टूडियो प्रोडक्शन कंपनी के नीचे प्रोड्यूस किया जा रहा है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में तो बनाया गया है, लेकिन इस फिल्म के बजट की बात करें तो 35 करोड़ जितना बजट लगा दिया है, तो एक अच्छा खासा बजट है, मीडियम बजट की फिल्म बोल सकते हैं, लेकिन, लेकिन अगर ये पैन इंडिया लेवल पे हिट कर गई तो आसानी से 300-400 करोड़ का कलेक्शन कर सकती है, जिसकी बदौलत ये फिल्म अच्छा खासा एक टैग मार्क क्रिएट कर सकती है। इसके अलावा फिल्म की लीड कास्ट की बात करें तो Rakshit Shetty आपको देखने को मिलेंगे धर्मा के रोल में, Sangeetha Sringeri देखने को मिलेगी देविका रोल में, चार्ली द लेब्राडोर डॉग के तौर पे दिखाई देंगे, Raj B.Shetty आपको डॉक्टर अश्विन कुमार के रोल में दिखाई देंगे, दानिश सेठ आपको करसन रॉय के रोल में दिखाई देंगे, बॉबी सिम्हा ने एक कैमियो अपीयरेंस दिया हुआ है जिनका रोल काफी इंटरेस्टिंग नजर आ रहा है ट्रेलर से। सिनेमेटोग्राफी अरविंद कश्यप ने की हुई है। फिलहाल में जितने भी शॉट देखने को मिल रहे हैं, जितना भी कंटेंट देखने को मिल रहा है, उसमें उनका कैमरा वर्क का काम काफी अमेजिंग नजर आ रहा है। चीजों को काफी ब्यूटीफुल मैनर में उन्होंने हमारे सामने कवर करके दिखाया हुआ है। म्यूजिक दिया हुआ है नोबिन पॉल ने।
जहाँ पे फिल्म में जिस तरह से इमोशनल सीन्स में जो बैकग्राउंड स्कोर में जो म्यूजिक बजता है, जो कॉमेडी सीक्वेंस है, जो ड्रामा है, जहाँ पे जो बैकग्राउंड सीन में जो म्यूजिक सेट किया हुआ है, जो सॉन्ग सिलेक्ट किए हुए, जो सॉन्ग कंपोज किए हुए, वो काफ़ी अमेजिंग नज़र आ रहा है। फिल्म में फिलहाल में जो फिल्म का जो साउंड ट्रैक है उसको रिलीज़ करवा दिया गया है, जहाँ पे फिल्म में अभी एक से दो गाने रिलीज़ करवाए हुए, जहाँ पे एक टॉर्चर नाम का गाना रिलीज़ किया करवाया, दूसरा ओगा नाम का एक गाना रिलीज़ करवाया हुआ है। दोनों गाने काफ़ी हिट साबित हुए और विजुअली भी लोगों को पसंद आए। फिल्म की रिलीज़ के ऊपर बात करें, 10 जून 2022 को इस फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज के साथ साथ तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में रिलीज़ करने वाले। जहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर्स की बात करें तो 777 चार्ली के लिए पृथ्वीराज सुकुमारन केरला वर्जन के लिए इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, जहाँ पे उनके प्रोडक्शन कंपनी पृथ्वीराज प्रोडक्शन के नीचे वो मलयालम डब्ड वर्जन डिस्ट्रीब्यूट करने वाले। वहीं पे हिंदी वर्जन यूएफओ फिल्म से डिस्ट्रीब्यूट करवा रही है। साथ ही में जो तमिल वर्जन है वो कार्तिक सुब्बाराज अपनी production company Stone Bench Films के नीचे इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तमिल वर्जन के लिए। वहीं पे तेलुगु वर्जन के लिए सुरेश प्रोडक्शन है और हिंदी वर्जन के लिए, सॉरी तेलुगु वर्जन का कंफर्म तो नहीं है, लेकिन शायद सुरेश प्रोडक्शन ही इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करवाएगा। अदरवाइज हिंदी वर्जन की बात करें तो यूएफओ मूवीज ने इसके राइट्स खरीदे हुए डिस्ट्रीब्यूशन के हिंदी वर्जन के लिए। तो अब देखते हैं कि इस फिल्म को किस तरह की कितनी बड़ी रिलीज मिल पाती है। 10 जून 2022 को फिल्म रिलीज हो रही है, यूएस सर्टिफिकेट है, फिल्म का कंटेंट इमोशनली काफ़ी कनेक्टेड है। अब देखते हैं ये लोगों को कितना पसंद आता है। अगर ये पसंद आया तो फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होने वाली है और इसके अलावा Rakshit Shetty एक पैन इंडिया लेवल पे बड़े स्टार बन जाएंगे। इस फिल्म के डेवलपमेंट के ऊपर बात करें तो सितंबर 2017 को ही ऑफिशियली Rakshit Shetty ने अनाउंस किया हुआ था कि वो परमा स्टूडियो के नीचे 777 चार्ली नाम की एक फिल्म करने वाले, जहां पे वो उस फिल्म को को प्रोड्यूस करेंगे। और किरण के राज, किरण राज के करके एक असिस्टेंट डायरेक्टर थे, उनके भाई की फिल्म थी ऋषभ शेट्टी की रिक्की और किरिक पार्टी। उसमें किरिक पार्टी में तो Rakshit Shetty ही लीड रोल में थे, उसमें उन्होंने असिस्टेंट का काम किया हुआ था। तो उनको इस फिल्म में डायरेक्टर के तौर पे लाया जाएगा, जहाँ पे स्टोरी आइडिया भी उनका ही है और उनका ये डेब्यू फिल्म होने वाला है। इसके अलावा स्क्रिप्ट को कंसीडर करने के बाद ये पहली कन्नड़ा फिल्म होने वाली थी जो कन्नड़ा लैंग्वेज में ही रिलीज की जाने वाली थी, जहाँ पे डॉग के ऊपर जो जिस तरह का सीक्वेंस दिखाया हुआ है उसमें कुछ रियल लाइफ इंसिडेंट के ऊपर इस फिल्म की कहानी सेट की है। इस टाइप की पहली एक फिल्म बनने वाली थी, लेकिन बाद में जिस तरह से चीज़ें बदलती रही, आगे बढ़ती रही, उसके बाद में इस फिल्म को पैन इंडिया लेवल पे घोषित कर दिया गया, जहाँ पे एक लेब्रा डॉग को पूरी तरह से 3 महीने की ट्रेनिंग दी गई थी इस फिल्म के जो इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए, जो रियल इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए। उसके बाद में फिल्म की कास्टिंग की गई थी, जहाँ पे इस फिल्म में लीड रोल में Sangeetha Sringeri देखने को मिलती है, जिनको 2700 ऑडिशन लिए थे लड़कियों के, उसमें से उनको सिलेक्ट किया गया था। और उसके बाद में जुलाई 2018 में Raj B.Shetty को डॉक्टर के तौर पे इसमें सिलेक्ट किया गया था, जो एक बड़े बढ़िया एक्टर है जिनकी काफ़ी अच्छी अच्छी कन्नड़ा फिल्में आई हुई है। उसके बाद में अलग अलग एक्टर्स को लिया गया था और ऑफिशियल अनाउंस किया गया था कि बॉबी सिम्हा जो तमिल एक्टर है वो इस फिल्म में केमियो देने वाले और उनका कन्नड़ा इंडस्ट्री के लिए डेब्यू होने वाला है। फिल्म की शूटिंग 8 जून 2018 को मैंगलोर में ही की गई थी, जहां पे प्रिंसिपल फोटोग्राफी भी उसी दिन की गई थी। इस फिल्म की शूटिंग का कामकाज जो अवनी श्रीमन नारायण 2020 की फिल्म थी उसके साथ ही स्टार्ट किया हुआ था। दोनों फिल्मों का काम एक साथ में स्टार्ट चल रहा था, जहां पे फिल्म के काफ़ी सारे शेड्यूल सेट किए गए थे, जहां पे सकलेशपुर, मैसूर, बेंगलोर, मैंगलोर अलग अलग लोकेशन पे फिल्म को शूट किया गया था। जहां पे फिल्म की शूटिंग के जो शेड्यूल है वो काफ़ी लंबे रखे गए थे। एक शेड्यूल तो करीबन एक महीने के आसपास का था, जहां पे इस फिल्म का जो शूटिंग कंप्लीट हुआ उसके बाद में अवनी श्रीमन नारायण का शूटिंग स्टार्ट किया जाता था, बाद में उसका कंप्लीट होता था, इसका स्टार्ट किया जाता था। फिल्म के कुछ सीक्वेंस को डांडेली फॉरेस्ट में भी शूट किया गया है। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन की वजह से कुछ चीज़ों में फिल्म की शूटिंग को रोक दिया गया था। उसके बाद में फिल्म के कुछ पोर्शन को गुजरात में, राजस्थान, पंजाब और गोवा में भी शूट किया गया था। इस फिल्म के जो जनवरी 2020 के बाद की जो शूटिंग है वो ज़्यादातर नॉर्थ इंडिया में शूट की गई थी, जहाँ पे कई सारे सीन्स को आपको गोवा के सीन्स भी देखने को मिलेंगे, जहाँ पे Rakshit Shetty और चार्ली के बीच के जो बॉन्ड वाले सीन है वो वहीं पे फिल्माए गए। उसके अलावा गुजरात, राजस्थान, पंजाब में कुछ सीक्वेंस को शूट किया गया था। इस फिल्म को बनाने के लिए करीबन 100 दिन लगे उनको, जहां पे मार्च 2020 तक पूरी तरह से फिल्म का काम कंप्लीट करवाया गया था। उसके बाद में कुछ पेच वर्क का काम था, उसके बाद में फिल्म में कुछ ऐसा काम आ गया था जिसकी वजह से 6 महीने फिल्म का ब्रेक पड़ा था और अक्टूबर 2020 के बाद फिल्म की शूटिंग फिर से स्टार्ट की गई थी। कोडाईकनाल में, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर में अलग अलग सीक्वेंस को शूट किया गया था। 20 नवंबर 2020 तक इस इन सभी चीज़ों को स्टार्ट किया गया था। कश्मीर का शेड्यूल 2 दिसंबर के पहले वीक में स्टार्ट किया गया था। उसके बाद में फिल्म की पूरी शूटिंग को कंप्लीट करने में 160 दिन लग गए थे, जहां पे 25 अक्टूबर 2021 तक पूरी तरह से फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम किया गया था 29 जनवरी 2021 से, जहां पे 90% फिल्म की शूटिंग कंप्लीट हो गई थी। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम स्टार्ट करवा दिया गया था, जहां पे बैकग्राउंड स्कोर के लिए नोबिन पॉल को सिलेक्ट किया गया था। कोविड नाइन्टीन की वजह से चीज़ें फिर से पोस्टपोन हो गई। उसके बाद में फिल्म के डबिंग के पोर्शन का काम किया गया, जिसमें करीबन 50 कैरेक्टर थे और 200 वॉइस आर्टिस्ट को चूज किया गया था। और ये 5 लैंग्वेज के लिए इन सभी आर्टिस्ट को सिलेक्ट किया गया था, जहाँ पे सभी का प्रॉपर ऑडिशन लिया गया था, क्योंकि एक पैन इंडिया लेवल की फिल्म थी तो वो ज़रा भी गलती नहीं चाहते थे और फिल्म के हिंदी वर्जन के लिए ज़रा भी फ्लेवर में इधर इधर ना हो जाए, जिस वजह से उन्होंने वही ऑथेंटिसिटी रहे तो इन सभी चीज़ों, इन सभी आर्टिस्ट का इंटरव्यू डबिंग लिया था और साथ ही में फिल्म के लीड एक्टर Rakshit Shetty ने खुद अपना वॉइस ओवर भी दिया था।
इस फिल्म के म्यूजिक डिपार्टमेंट के ऊपर बात करें तो मैंने जैसे कहा दो गाने रिलीज हुए, जहाँ पे कन्नड़ा में दो है, बाकी सभी वर्जन में एक एक गाने रिलीज किए गए। टॉर्चर सॉन्ग वाला जो गाना है वो, अदरवाइज कन्नड़ा में ओगा नाम का गाना रिलीज किया गया था। इसके अलावा डिस्ट्रीब्यूटर्स के ऊपर मैंने पूरी डिटेलिंग दे दी है। तो अब देखने वाली बात यह है कि ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है तो कब तक इस फिल्म को कितना बढ़िया तरीके से कैसा रिस्पांस मिलता है, किस तरह की स्क्रीनिंग और दिन प्रतिदिन बढ़ती है, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में कितना बड़ा रिलीज करवा पाता है। अगर ये सभी चीज़ें सही बैठी, फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा, जो इमोशनल पार्ट है वो एग्जीक्यूशन में परफेक्ट रहा, तो ज़रूर ये फिल्म श्योर शॉट ब्लॉकबस्टर होने वाली है। पैंतीस करोड़ का सिर्फ बजट है। इस फिल्म को आसानी से ब्रेक इवन टारगेट पार तो हो जाएगा, लेकिन अगर अच्छी फिल्म रही तो यार आसानी से द कश्मीर फाइल्स फिल्म की तरह एक अच्छा खासा लंबा रन ले सकती है। अब देखते हैं कि इन सभी चीज़ों में कितना बेहतरीन तरीके से कंटेंट बाहर निकल के आता है। अब इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को इस फिल्म को पहले रिलीज़ करने वाले थे, लेकिन जैसे कि मैंने बताया कि कोविड नाइन्टीन के चलते काफ़ी सारी रिस्ट्रिक्शन आई थी और फिल्म को पोस्टपोन किया गया। तो अब दस जून दो हज़ार बाईस को ये फिल्म आने वाली है। इस फिल्म से काफ़ी सारी उम्मीदें लगाए रखे। Rakshit Shetty की टीम ने काफ़ी बढ़िया काम किया हुआ है, तो कन्नड़ा ऑडियंस तो एक्साइटेड है, लेकिन दूसरे सेक्शन जहाँ पे हिंदी, तमिल, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम जो ऑडियंस है, अगर उनको कंटेंट अच्छा लग गया तो ये फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होगी। अब हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के ओटीटी रिलीज के ऊपर। तो जिस तरह से अब ये दस जून दो हज़ार बाईस को फिल्म रिलीज होती है, तो जिस तरह से पहले सभी अभी फिल्में रिलीज हो रही है और उसके बाद ओटीटी पर रिलीज करवाई जाती है, ठीक उसी तरह इस फिल्म के साथ भी होने वाला है, जहाँ पे तीस पैंतीस दिन का कुछ करार करा होगा ओटीटी प्लेटफॉर्म के साथ, जहाँ पे दस जून दो हज़ार बाईस को फिल्म आ रही तो जुलाई महीने तक ये फिल्म आपको ओटीटी पे पांचों लैंग्वेज में देखने को मिलेगी, जहाँ पे ओटीटी राइट्स खरीदे हुए अमेजॉन प्राइम वीडियो ने, जिन्होंने तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम और हिंदी सभी वर्जन के राइट्स खरीदे हुए और सभी वर्जन को इंग्लिश सबटाइटल के साथ वो अपलोड करने वाले हैं। तो दस जून दो हज़ार बाईस को ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है, तो जुलाई महीने के स्टार्टिंग में फर्स्ट या सेकंड वीक में ये फिल्म आपको OTT platform Amazon Prime Video के ऊपर officially with subscription with English subtitle ये फिल्म देखने को मिल जाएगी तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम वर्जन में। उसके साथ हिंदी वर्जन भी देखने को वहीं पे मिल जाएगा सेम तारीख को। अब हम बात करें इस फिल्म के सैटेलाइट के ऊपर, तो जैसे ही ओटीटी रिलीज कंप्लीट होता है तो उसके तीन चार महीनों के बाद ये फिल्म आपको सैटेलाइट चैनल के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट चैनल होंगे, क्योंकि सभी लैंग्वेज अलग अलग लैंग्वेज है, तो अलग अलग लैंग्वेज के चैनल के ऊपर ऑफिशियली इस फिल्म को फ्री में प्रीमियर करवा दिया जाएगा। तो इस तरह से ये सभी प्लेटफॉर्म के ऊपर इस फिल्म को आप देख पाओगे ऑफिशियली। इसके अलावा मेरी मानो तो अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा निकलता है तो ये थिएटर में फिल्म देखिएगा, क्योंकि इमोशनली ये फिल्म थिएटर में आपको बेहतरीन तरीके से मजा दे पाएगी, क्योंकि बैकग्राउंड स्कोर फिल्म का अच्छा है।
तो वो सभी चीज़ें, फिल्म का म्यूज़िक, फिल्म की परफॉर्मेंसेस हो, थिएटर में देखने का मज़ा अलग होता है, तो वहाँ पे देखोगे तो और बेहतर रहेगा। अदरवाइज अमेजन प्राइम वीडियो के ऊपर एक महीने के बाद वैसे भी सभी लैंग्वेज में, पांचों लैंग्वेज में आ रही है फिल्म विथ इंग्लिश सबटाइटल, वहाँ पे भी इंजॉय कर पाओगे। 777 चार्ली जो 2022 की इंडियन कन्नड़ा लैंग्वेज में बनी एक पैन इंडिया फिल्म है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में शूट किया गया है, वहीं पे तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में डब्ड किया गया है। और हिंदी वर्जन में Rakshit Shetty ने खुद ही अपना वॉइस ओवर दिया हुआ है। इससे पहले ए एस एन नाम की एक फिल्म आई थी, उन्हें श्रीमन नारायण, जिसको हिंदी डब वर्जन में नाम दिया होता है एडवेंचर ऑफ श्रीमन नारायण, वो पहले पैन इंडिया फिल्म होने वाली थी, लेकिन हिंदी डिस्ट्रीब्यूटर नहीं मिले, जिस वजह से हिंदी वर्जन काफ़ी लेट प्रीमियर करवाया गया, वो भी डायरेक्ट यूट्यूब पे, जहाँ पे आपको वॉइस जो सुनने को मिली थी वो Rakshit Shetty की थी, क्योंकि फिल्म की डबिंग पूरी तरह से कंप्लीट करवा दी गई थी, सेंसर सर्टिफिकेशन भी हो चुका था, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर ना मिलने की वजह से बाद में फिल्म के राइट्स बेच दिए गए थे, लेकिन डबिंग वही रखी गई थी। तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि Rakshit Shetty कितनी बढ़िया तरीके से हिंदी बोल सकते हैं। इसके अलावा ये एक पैन इंडिया फिल्म तो है ही, जहाँ पे इस फिल्म का बजट है वो एक मीडियम बजट है और ये एक एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म है। इससे पहले जितनी भी पैन इंडिया फिल्में सक्सेसफुल हुई है, जैसे कि triple R, Baahubali 1, 2, K G F 1, 2, Pushpa part 1, ये सभी एक्शन जोनर वाली फिल्में हैं। लेकिन ये पहली एक ऐसी फिल्म है जो एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म लेके आए हुए हैं Rakshit Shetty जी, जहाँ पे इस फिल्म के साथ, इस टॉपिक के साथ वो एक पैन इंडिया लेवल में फिल्म को कनेक्ट करना चाहते हैं। वैसे तो फिल्म का जो टॉपिक है, जहाँ पे कॉमेडी, एडवेंचर, जिस तरह से डॉग के साथ रिलेशनशिप, जो इमोशनल चीज़ें, वो सभी चीज़ें ट्रेलर में अभी तक देखने को मिली है, तो वो सभी चीज़ें पूरी तरह से कनेक्टेड नज़र आ रही है। साथ ही में ये सभी चीज़ें सही में पैन इंडिया में कनेक्ट हो सकती है, वैसा ही टॉपिक है। फ़र्क इतना है कि इस टाइप की फिल्मों को पॉजिटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला तो दिन प्रतिदिन बढ़िया कलेक्शन करेगी। अदरवाइज एक्शन फिल्म में क्या रहता है कि उसके टीजर ट्रेलर इतने बेहतरीन तरीके से कट आउट किए रहते, जिस वजह से वो सभी चीज़ें वैसे ही अट्रैक्टेड नज़र आती है, भले ही फिल्म के अंदर कुछ हो या ना हो। लेकिन इस फिल्म का जो कंटेंट है, जो टीजर ट्रेलर आउट हुआ है, जितना भी कंटेंट आउट हुआ है, वो काफ़ी प्रॉमिसिंग नज़र आ रहा है, काफ़ी पॉजिटिव नोट के साथ लोग इसे ले रहे, जिसकी वजह से फिल्म का जो ट्रेलर आउट हुआ था, 777 चार्ली फिल्म का ट्रेलर भी आउट हो चुका है, टीजर भी आउट हो चुका है और फिल्म के सॉन्ग्स भी आउट हो चुके हैं और सभी चीज़ों को बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है, सिर्फ एक लैंग्वेज में नहीं, सभी लैंग्वेज में। जहाँ पे फिल्म का triple triple seven Charlie film का जो ट्रेलर आउट किया गया था, तो उस ट्रेलर को भी काफ़ी बढ़िया रिस्पॉन्स मिला था, सॉन्ग्स को भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। ट्रेलर में जहाँ पे कन्नड़ा वर्जन को करीबन 15-20 मिलियन जितने व्यूज़ मिले हुए थे, 15 मिलियन के आसपास के व्यूज़ मिले हुए, वहीं पे 777 चार्ली फिल्म के मलयालम वर्जन को 3 मिलियन के आसपास व्यूज़ मिले हुए, तमिल वर्जन में 3.5 मिलियन के आसपास के व्यूज़ है, वहीं पे तेलुगु वर्जन में करीबन 6.5 मिलियन के व्यूज़ हासिल है। और इसके अलावा जो हिंदी वर्जन है वो सबसे ज़्यादा टॉप पे 23 मिलियन के आसपास फिल्म को व्यूज़ मिले हुए। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि 777 चार्ली फिल्म जितनी कन्नड़ा में लोग एक्सपेक्टेड है कि अच्छी फिल्म हो सकती है, इतना बढ़िया तरीके से जो कंटेंट दिखाया है वो उनको पसंद आया हुआ है, तेलुगु वर्जन के ऑडियंस को भी इतना ही पसंद आया। लेकिन हिंदी का व्यूज़ आप देख सकते हो तेईस मिलियन है, जिसका मतलब कि ऑडियंस को ये फिल्म ज़्यादा पसंद आने वाली है। अगर ये ट्रेलर इतना सक्सेसफुल साबित हो रहा है हिंदी वर्जन के लिए, अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा तो भले ही कम स्क्रीन हो, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में रिलीज करवा रहा है तो यूएफओ मूवीज वैसे भी उतने बढ़िया तरीके से फिल्में रिलीज करवाने के लिए नहीं जाना जाता है, लेकिन इस बार at least pan India movie के लिए हिंदी वर्जन के लिए Rakshit Shetty जी को कोई डिस्ट्रीब्यूटर तो मिला, पिछली बार डिस्ट्रीब्यूटर भी नहीं मिला था। लेकिन अगर फिल्म का कंटेंट दमदार रहा तो वैसे ही फिल्म की स्क्रीन्स बढ़ जाएगी। जो एग्जीबिटर है, थिएटर ओनर है, वो वैसे ही डिस्ट्रीब्यूटर से ज़्यादा से ज़्यादा स्क्रीन्स की मांग करेंगे। वैसा सेम आपने केजीएफ में देखा होगा, पुष्पा पार्ट वन में देखा होगा। तो इस टाइप की चीज़ें होती आ रही है और फिलहाल में तो काफ़ी ज़्यादा लेवल पे हो रही है। जिस तरह से कश्मीर फाइल फिल्म के साथ भी ऐसा ही हुआ था, उस फिल्म को कम से कम स्क्रीन्स में रिलीज़ किया गया था। राधेश्याम फिल्म जैसी बड़ी पेन इंडिया फिल्म के साथ रिलीज़ किया गया था, लेकिन जैसे ही दूसरे दिन positive word of mouth the Kashmir Files का मिला, उसके सामने राधेश्याम का नेगेटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला, तो पूरी स्क्रीन राधेश्याम से हटा के दस कश्मीर फाइल्स को दे दी गई थी, जिसके चलते वो फिल्म काफ़ी बड़ी एक हिट साबित हुई थी। करीबन 300-400 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया था सिर्फ 10 से 15 करोड़ के बजट की फिल्म के सामने। तो ट्रिपल सेवन चार्ली भी वही मैजिक दिखा सकती है। उसके टीजर ट्रेलर जिस तरह से कट आउट किए हुए, जिस तरह से हमारे सामने पेश किए हुए, जो स्टोरी को उतना रिवील तो नहीं करते। हाँ, फिल्म का कॉन्सेप्ट है वो पहले भी आ चुका है, लेकिन ये सभी फिल्में इस टाइप की रहती है, इसमें इमोशनली आप कितना बढ़िया तरीके से एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट कर पाए, परफॉर्मेंसेस कितनी बढ़िया है, वो सभी चीज़ें ही मेन मैटर करती है। अगर वो बढ़िया रही, वो कनेक्टेड रही, तो फिल्म वैसे ही लोगों को पसंद आ जाएगी। और डॉग के साथ की जो रिलेशनशिप के ऊपर फिल्म है, हिंदी लैंग्वेज में अभी तक पिछले कई लंबे समय में आई नहीं है। एंटरटेनमेंट आई थी अक्षय कुमार की कई साल पहले, लेकिन वो फिल्म भी उस कदर एक सक्सेसफुल फिल्म नहीं थी, जिस तरह से इमोशनली उतनी बढ़िया फिल्म नहीं थी। लेकिन ये फिल्म का कंटेंट जो देखने को मिल रहा है, फिल्म के टीजर ट्रेलर के आखिरी के जो दस पंद्रह सेकंड देखने को मिल रहे हैं, जहाँ पे Rakshit Shetty डॉग से पूछते हैं कि वो उससे कितना प्यार करता है, उसके ऊपर जिस तरह से सभी चीज़ें दिखाई हुए वो बढ़िया नजर आ रही थी। वो लास्ट के पंद्रह सेकंड के मोमेंट फिल्म में आपके आंखों आंखें नम कर देगी। तो इस तरह से फिल्म की कहानी अगर पूरी तरह से एग्जीक्यूट करके दिखाई होगी तो ज़रूर फिल्म बढ़िया होने वाली है। एडिटर ने काफ़ी बेहतरीन काम किया है, क्योंकि पूरे ट्रेलर में अगर आखिरी में आप पंद्रह सेकंड इतना बड़ा प्लॉट अगर एक सीक्वेंस के लिए दे देते हो तो काफ़ी बड़ी बात है। लेकिन उन्होंने काफ़ी चालाकी से सभी चीज़ों को सेट किया हुआ था, जिस वजह से फिल्म काफ़ी बेहतरीन वे में आपको कनेक्टेड रखेगी, उसका अंदाज़ा दे जाती है सिर्फ ट्रेलर से ही। एडिटर थे प्रतीक शेट्टी ने, जिन्होंने फिल्म को करीबन दो ढाई घंटे का, सवा दो से ढाई घंटे का रन टाइम दिया हुआ है। वैसे भी triple seven Charlie film Hindi version में भी रिलीज हो रही है, जहां पे विदाउट कट इस फिल्म को सेंसर बोर्ड की तरफ से यूएस सर्टिफिकेट मिला हुआ है।
इस फिल्म के कहानी के ऊपर बात करें तो ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म का एग्जैक्ट प्लॉट बता तो नहीं सकते, लेकिन इस फिल्म की कहानी जितनी पता चली है तो वो एक डॉग चार्ली के रिलेटेड है, जहां पे Rakshit Shetty की जो पहले लाइफ है पूरी तरह से हेल हो चुकी है। उसके बाद में चार्ली नाम का डॉग उसे मिलता है, उसको वो बाद में एडोप्ट करना नहीं चाहता है, लेकिन धीरे धीरे उसके साथ जो कुछ इश्यूज होते हैं जिसकी वजह से वो हॉस्पिटल चला जाता है, वहीं डॉग उसको हेल्प करता है, तो वहीं से उन दोनों की दोस्ती स्टार्ट हो जाती है। शायद Rakshit Shetty को कोई बीमारी होगी, ऐसा कुछ होगा जिसके चलते उनकी लाइफ आने वाले समय में ख़त्म होने वाली है, तो वो डॉग के साथ मिलकर पूरी दुनिया का एक वर्ल्ड टूर करते हैं। तो उसकी उस समय दौरान वो दोनों एक दूसरे के साथ रहते हैं। उसी समय के दौरान डॉग के साथ कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो खो जाता है, तो अब किस तरह से Rakshit Shetty उनको ढूंढते हैं और वहीं उन सभी चीज़ों में अलग-अलग प्लॉट भी ऐड किए होंगे, कुछ कॉमेडी सटायर भी ऐड किया होगा, साथ ही में कुछ मैसेज भी डिलीवर किया होगा और उन सभी चीज़ों में मेन खास बात इमोशनली काफ़ी बढ़िया तरीके से कुछ इमोशनल सीन्स क्रिएट किए होंगे। तो ये सभी चीज़ें अगर परफेक्ट वे में एग्जीक्यूट हुई तो ज़रूर ये फिल्म सबको पसंद आने वाली है। इस फिल्म की story, screenplay, writing, direction Kiran Raj के ने की हुई है, जिन्होंने इस फिल्म का स्क्रीन प्ले भी लिखा हुआ है और डायलॉग्स भी उन्होंने ही क्रिएट किए हुए हैं। प्रोड्यूसर है Rakshit Shetty जो फिल्म के लीड एक्टर है, वो उनके साथ को प्रोड्यूस कर रहे हैं जी एस गुप्ता। इस फिल्म को परमवा स्टूडियो प्रोडक्शन कंपनी के नीचे प्रोड्यूस किया जा रहा है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में तो बनाया गया है, लेकिन इस फिल्म के बजट की बात करें तो 35 करोड़ जितना बजट लगा दिया है, तो एक अच्छा खासा बजट है, मीडियम बजट की फिल्म बोल सकते हैं। लेकिन, लेकिन अगर ये पैन इंडिया लेवल पे हिट कर गई तो आसानी से 300-400 करोड़ का कलेक्शन कर सकती है, जिसकी बदौलत ये फिल्म अच्छा खासा एक टैग मार्क क्रिएट कर सकती है। इसके अलावा फिल्म की लीड कास्ट की बात करें तो Rakshit Shetty आपको देखने को मिलेंगे धर्मा के रोल में, Sangeetha Sringeri देखने को मिलेगी देविका रोल में, चार्ली द लेब्राडोर डॉग के तौर पे दिखाई देंगे, Raj B.Shetty आपको डॉक्टर अश्विन कुमार के रोल में दिखाई देंगे, दानिश सेठ आपको करसन रॉय के रोल में दिखाई देंगे, बॉबी सिम्हा ने एक कैमियो अपीयरेंस दिया हुआ है जिनका रोल काफी इंटरेस्टिंग नजर आ रहा है ट्रेलर से। सिनेमेटोग्राफी अरविंद कश्यप ने की हुई है। फिलहाल में जितने भी शॉट देखने को मिल रहे हैं, जितना भी कंटेंट देखने को मिल रहा है, उसमें उनका कैमरा वर्क का काम काफी अमेजिंग नजर आ रहा है। चीजों को काफी ब्यूटीफुल मैनर में उन्होंने हमारे सामने कवर करके दिखाया हुआ है। म्यूजिक दिया हुआ है नोबिन पॉल ने, जहाँ पे फिल्म में जिस तरह से इमोशनल सीन्स में जो बैकग्राउंड स्कोर में जो म्यूजिक बजता है, जो कॉमेडी सीक्वेंस है, जो ड्रामा है, जहाँ पे जो बैकग्राउंड सीन में जो म्यूजिक सेट किया हुआ है, जो सॉन्ग सिलेक्ट किए हुए, जो सॉन्ग कंपोज किए हुए, वो काफ़ी अमेजिंग नज़र आ रहा है। फिल्म में फिलहाल में जो फिल्म का जो साउंड ट्रैक है उसको रिलीज़ करवा दिया गया है, जहाँ पे फिल्म में अभी एक से दो गाने रिलीज़ करवाए हुए, जहाँ पे एक टॉर्चर नाम का गाना रिलीज़ किया करवाया, दूसरा ओगा नाम का एक गाना रिलीज़ करवाया हुआ है। दोनों गाने काफ़ी हिट साबित हुए और विजुअली भी लोगों को पसंद आए। फिल्म की रिलीज़ के ऊपर बात करें, 10 जून 2022 को इस फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज के साथ साथ तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में रिलीज़ करने वाले। जहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर्स की बात करें तो ट्रिपल सेवन चार्ली के लिए पृथ्वीराज सुकुमारन केरला वर्जन के लिए इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, जहां पे उनके प्रोडक्शन कंपनी पृथ्वीराज प्रोडक्शन के नीचे वो मलयालम डब्ड वर्जन डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं। वहीं पे हिंदी वर्जन यूएफओ फिल्म से डिस्ट्रीब्यूट करवा रही है। साथ ही में जो तमिल वर्जन है वो कार्तिक सुब्बाराज अपनी production company Stone Bench Films के नीचे इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तमिल वर्जन के लिए। वहीं पे तेलुगु वर्जन के लिए सुरेश प्रोडक्शन है और हिंदी वर्जन के लिए, सॉरी तेलुगु वर्जन का कंफर्म तो नहीं है, लेकिन शायद सुरेश प्रोडक्शन ही इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करवाएगा। अदरवाइज हिंदी वर्जन की बात करें तो यूएफओ मूवीज ने इसके राइट्स खरीदे हुए डिस्ट्रीब्यूशन के हिंदी वर्जन के लिए। तो अब देखते हैं कि इस फिल्म को किस तरह की कितनी बड़ी रिलीज मिल पाती है। 10 जून 2022 को फिल्म रिलीज हो रही है, यूएस सर्टिफिकेट है, फिल्म का कंटेंट इमोशनली काफ़ी कनेक्टेड है। अब देखते हैं ये लोगों को कितना पसंद आता है। अगर ये पसंद आया तो फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होने वाली है और इसके अलावा Rakshit Shetty एक पैन इंडिया लेवल पे बड़े स्टार बन जाएंगे। इस फिल्म के डेवलपमेंट के ऊपर बात करें तो सितंबर 2017 को ही ऑफिशियली Rakshit Shetty ने अनाउंस किया हुआ था कि वो परमा स्टूडियो के नीचे ट्रिपल सेवन चार्ली नाम की एक फिल्म करने वाले, जहाँ पे वो उस फिल्म को को प्रोड्यूस करेंगे। और किरण के राज, किरण राज के करके एक असिस्टेंट डायरेक्टर थे, उनके भाई की फिल्म थी ऋषभ शेट्टी की रिक्की और किरिक पार्टी। उसमें किरिक पार्टी में तो Rakshit Shetty ही लीड रोल में थे, उसमें उन्होंने असिस्टेंट का काम किया हुआ था। तो उनको इस फिल्म में डायरेक्टर के तौर पे लाया जाएगा, जहाँ पे स्टोरी आइडिया भी उनका ही है और उनका ये डेब्यू फिल्म होने वाला है। इसके अलावा स्क्रिप्ट को कंसीडर करने के बाद ये पहली कन्नड़ा फिल्म होने वाली थी जो कन्नड़ा लैंग्वेज में ही रिलीज की जाने वाली थी, जहाँ पे डॉग के ऊपर जो जिस तरह का सीक्वेंस दिखाया हुआ है उसमें कुछ रियल लाइफ इंसिडेंट के ऊपर इस फिल्म की कहानी सेट की है। इस टाइप की पहली एक फिल्म बनने वाली थी, लेकिन बाद में जिस तरह से चीज़ें बदलती रही, आगे बढ़ती रही, उसके बाद में इस फिल्म को पैन इंडिया लेवल पे घोषित कर दिया गया, जहाँ पे एक लेब्रा डॉग को पूरी तरह से 3 महीने की ट्रेनिंग दी गई थी इस फिल्म के जो इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए, जो रियल इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए। उसके बाद में फिल्म की कास्टिंग की गई थी, जहाँ पे इस फिल्म में लीड रोल में Sangeetha Sringeri देखने को मिलती है, जिनको 2700 ऑडिशन लिए थे लड़कियों के, उसमें से उनको सिलेक्ट किया गया था। और उसके बाद में जुलाई 2018 में Raj B.Shetty को डॉक्टर के तौर पे इसमें सिलेक्ट किया गया था, जो एक बड़े बढ़िया एक्टर है जिनकी काफ़ी अच्छी अच्छी कन्नड़ा फिल्में आई हुई है। उसके बाद में अलग-अलग एक्टर्स को लिया गया था और ऑफिशियल अनाउंस किया गया था कि बॉबी सिम्हा जो तमिल एक्टर है वो इस फिल्म में केमियो देने वाले और उनका कन्नड़ा इंडस्ट्री के लिए डेब्यू होने वाला है। फिल्म की शूटिंग 8 जून 2018 को मंगलुरु में ही की गई थी, जहां पे प्रिंसिपल फोटोग्राफी भी उसी दिन की गई थी। इस फिल्म की शूटिंग का कामकाज जो अवनी श्रीमन नारायण 2020 की फिल्म थी उसके साथ ही स्टार्ट किया हुआ था। दोनों फिल्मों का काम एक साथ में स्टार्ट चल रहा था, जहां पे फिल्म के काफ़ी सारे शेड्यूल सेट किए गए थे, जहां पे सकलेशपुर, मैसूर, बेंगलोर, मैंगलोर अलग अलग लोकेशन पे फिल्म को शूट किया गया था। जहाँ पे फिल्म की शूटिंग के जो शेड्यूल है वो काफ़ी लंबे रखे गए थे। एक शेड्यूल तो करीबन एक महीने के आसपास का था, जहाँ पे इस फिल्म का जो शूटिंग कंप्लीट हुआ उसके बाद में अवनी श्रीमन नारायण का शूटिंग स्टार्ट किया जाता था, बाद में उसका कंप्लीट होता था, इसका स्टार्ट किया जाता था। फिल्म के कुछ सीक्वेंस को डांडेली फॉरेस्ट में भी शूट किया गया है। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन की वजह से कुछ चीज़ों में फिल्म की शूटिंग को रोक दिया गया था। उसके बाद में फिल्म के कुछ पोर्शन को गुजरात में, राजस्थान, पंजाब और गोवा में भी शूट किया गया था। इस फिल्म के जो जनवरी 2020 के बाद की जो शूटिंग है वो ज़्यादातर नॉर्थ इंडिया में शूट की गई थी, जहाँ पे कई सारे सीन्स को आपको गोवा के सीन्स भी देखने को मिलेंगे, जहाँ पे Rakshit Shetty और चार्ली के बीच के जो बॉन्ड वाले सीन है वो वहीं पे फिल्माए गए। उसके अलावा गुजरात, राजस्थान, पंजाब में कुछ सीक्वेंस को शूट किया गया था। इस फिल्म को बनाने के लिए करीबन 100 दिन लगे उनको, जहां पे मार्च 2020 तक पूरी तरह से फिल्म का काम कंप्लीट करवाया गया था। उसके बाद में कुछ पेच वर्क का काम था, उसके बाद में फिल्म में कुछ ऐसा काम आ गया था जिसकी वजह से 6 महीने फिल्म का ब्रेक पड़ा था और अक्टूबर 2020 के बाद फिल्म की शूटिंग फिर से स्टार्ट की गई थी। कोडाईकनाल में, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर में अलग अलग सीक्वेंस को शूट किया गया था। 20 नवंबर 2020 तक इस इन सभी चीज़ों को स्टार्ट किया गया था। कश्मीर का शेड्यूल 2 दिसंबर के पहले वीक में स्टार्ट किया गया था। उसके बाद में फिल्म की पूरी शूटिंग को कंप्लीट करने में 160 दिन लग गए थे, जहां पे 25 अक्टूबर 2021 तक पूरी तरह से फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम किया गया था 29 जनवरी 2021 से, जहां पे 90% फिल्म की शूटिंग कंप्लीट हो गई थी। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम स्टार्ट करवा दिया गया था, जहां पे बैकग्राउंड स्कोर के लिए नोबिन पॉल को सिलेक्ट किया गया था। कोविड नाइन्टीन की वजह से चीज़ें फिर से पोस्टपोन हो गई। उसके बाद में फिल्म के डबिंग के पोर्शन का काम किया गया, जिसमें करीबन 50 कैरेक्टर थे और 200 वॉइस आर्टिस्ट को चूज किया गया था। और ये 5 लैंग्वेज के लिए इन सभी आर्टिस्ट को सिलेक्ट किया गया था, जहाँ पे सभी का प्रॉपर ऑडिशन लिया गया था, क्योंकि एक पैन इंडिया लेवल की फिल्म थी तो वो ज़रा भी गलती नहीं चाहते थे और फिल्म के हिंदी वर्जन के लिए ज़रा भी फ्लेवर में इधर इधर न हो जाए, जिस वजह से उन्होंने वही ऑथेंटिसिटी रहे तो इन सभी चीज़ों, इन सभी आर्टिस्ट का इंटरव्यू डबिंग लिया था और साथ ही में फिल्म के लीड एक्टर Rakshit Shetty ने खुद अपना वॉइस ओवर भी दिया था। इस फिल्म के म्यूजिक डिपार्टमेंट के ऊपर बात करें तो मैंने जैसे कहा 2 गाने रिलीज हुए, जहाँ पे कन्नड़ा में 2 है, बाकी सभी वर्जन में एक एक गाने रिलीज किए गए। टॉर्चर सॉन्ग वाला जो गाना है वो, अदरवाइज कन्नड़ा में ओगा नाम का गाना रिलीज किया गया था। इसके अलावा डिस्ट्रीब्यूटर के ऊपर मैंने पूरी डिटेलिंग दे दी है। तो अब देखने वाली बात यह है कि ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है तो कब तक इस फिल्म को कितना बढ़िया तरीके से कैसा रिस्पांस मिलता है, किस तरह की स्क्रीनिंग और दिन प्रतिदिन बढ़ती है, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में कितना बड़ा रिलीज करवा पाता है। अगर ये सभी चीज़ें सही बैठी, फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा, जो इमोशनल पार्ट है वो एग्जीक्यूशन में परफेक्ट रहा, तो ज़रूर ये फिल्म श्योर शॉट ब्लॉकबस्टर होने वाली है। 35 करोड़ का सिर्फ बजट है। इस फिल्म को आसानी से ब्रेक इवन टारगेट पार तो हो जाएगा, लेकिन अगर अच्छी फिल्म रही तो यार आसानी से द कश्मीर फाइल्स फिल्म की तरह एक अच्छा खासा लंबा रन ले सकती है। अब देखते हैं कि इन सभी चीज़ों में कितना बेहतरीन तरीके से कंटेंट बाहर निकल के आता है। अब 31 दिसंबर 2021 को इस फिल्म को पहले रिलीज़ करने वाले थे, लेकिन जैसे कि मैंने बताया कि कोविड नाइन्टीन के चलते काफ़ी सारी रिस्ट्रिक्शन आई थी और फिल्म को पोस्टपोन किया गया। तो अब 10 जून 2022 को ये फिल्म आने वाली है। इस फिल्म से काफ़ी सारी उम्मीदें लगाए रखे। Rakshit Shetty की टीम ने काफ़ी बढ़िया काम किया हुआ है, तो कन्नड़ा ऑडियंस तो एक्साइटेड है, लेकिन दूसरे सेक्शन जहाँ पे हिंदी, तमिल, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम जो ऑडियंस है, अगर उनको कंटेंट अच्छा लग गया तो ये फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होगी। अब हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के ओटीटी रिलीज के ऊपर। तो जिस तरह से अब ये 10 जून 2022 को फिल्म रिलीज होती है, तो जिस तरह से पहले सभी अभी फिल्में रिलीज हो रही है और उसके बाद ओटीटी पर रिलीज करवाई जाती है, ठीक उसी तरह इस फिल्म के साथ भी होने वाला है, जहाँ पे 30-35 दिन का कुछ करार करा होगा ओटीटी प्लेटफॉर्म के साथ। जहाँ पे 10 जून 2022 को फिल्म आ रही तो जुलाई महीने तक ये फिल्म आपको ओटीटी पे पांचों लैंग्वेज में देखने को मिलेगी, जहाँ पे ओटीटी राइट्स खरीदे हुए अमेजॉन प्राइम वीडियो ने, जिन्होंने तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम और हिंदी सभी वर्जन के राइट्स खरीदे हुए और सभी वर्जन को इंग्लिश सबटाइटल के साथ वो अपलोड करने वाले हैं। तो 10 जून 2022 को ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है, तो जुलाई महीने के स्टार्टिंग में फर्स्ट या सेकंड वीक में ये फिल्म आपको OTT platform Amazon Prime Video के ऊपर officially with subscription with English subtitle ये फिल्म देखने को मिल जाएगी तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम वर्जन में। उसके साथ हिंदी वर्जन भी देखने को वहीं पे मिल जाएगा सेम तारीख को। अब हम बात करें इस फिल्म के सैटेलाइट के ऊपर, तो जैसे ही ओटीटी रिलीज कंप्लीट होता है तो उसके 3-4 महीनों के बाद ये फिल्म आपको सैटेलाइट चैनल के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट चैनल होंगे, क्योंकि सभी लैंग्वेज अलग अलग लैंग्वेज है, तो अलग अलग लैंग्वेज के चैनल के ऊपर ऑफिशियली इस फिल्म को फ्री में प्रीमियर करवा दिया जाएगा। तो इस तरह से ये सभी प्लेटफॉर्म के ऊपर इस फिल्म को आप देख पाओगे ऑफिशियली। इसके अलावा मेरी मानो तो अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा निकलता है तो ये थिएटर में फिल्म देखेगा, क्योंकि इमोशनली ये फिल्म थिएटर में आपको बेहतरीन तरीके से मजा दे पाएगी, क्योंकि बैकग्राउंड स्कोर फिल्म का अच्छा है। तो वो सभी चीज़ें, फिल्म का म्यूजिक, फिल्म की परफॉर्मेंसेस हो, थिएटर में देखने का मज़ा अलग होता है, तो वहाँ पे देखोगे तो और बेहतर रहेगा। अदरवाइज अमेजॉन प्राइम वीडियो के ऊपर एक महीने के बाद वैसे भी सभी लैंग्वेज में, पांचों लैंग्वेज में आ रही है फिल्म विथ इंग्लिश सबटाइटल, वहाँ पे भी इंजॉय कर पाओगे। 777 चार्ली जो 2022 की इंडियन कन्नड़ा लैंग्वेज में बनी एक पैन इंडिया फिल्म है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में शूट किया गया है, वहीं पे तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में डब्ड किया गया है। और हिंदी वर्जन में Rakshit Shetty ने खुद ही अपना वॉइस ओवर दिया हुआ है। इससे पहले ए एस एन नाम की एक फिल्म आई थी, उन्हें श्रीमन नारायण, जिसको हिंदी डब वर्जन में नाम दिया होता है एडवेंचर ऑफ श्रीमन नारायणा, वो पहले पैन इंडिया फिल्म होने वाली थी, लेकिन हिंदी डिस्ट्रीब्यूटर नहीं मिले, जिस वजह से हिंदी वर्जन काफ़ी लेट प्रीमियर करवाया गया, वो भी डायरेक्ट यूट्यूब पे, जहाँ पे आपको वॉइस जो सुनने को मिली थी वो Rakshit Shetty की थी, क्योंकि फिल्म की डबिंग पूरी तरह से कंप्लीट करवा दी गई थी, सेंसर सर्टिफिकेशन भी हो चुका था, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर ना मिलने की वजह से बाद में फिल्म के राइट्स बेच दिए गए थे, लेकिन डबिंग वही रखी गई थी। तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि Rakshit Shetty कितनी बढ़िया तरीके से हिंदी बोल सकती है।
इसके अलावा ये एक पैन इंडिया फिल्म तो है ही, जहाँ पे इस फिल्म का बजट है वो एक मीडियम बजट है और ये एक एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म है। इससे पहले जितनी भी पैन इंडिया फिल्में सक्सेसफुल हुई है, जैसे कि triple R, Baahubali one, two, K G F one, two, Pushpa part one, ये सभी एक्शन जोनर वाली फिल्में हैं। लेकिन ये पहली एक ऐसी फिल्म है जो एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म लेके आए हुए हैं Rakshit Shetty जी, जहाँ पे इस फिल्म के साथ, इस टॉपिक के साथ वो एक पैन इंडिया लेवल में फिल्म को कनेक्ट करना चाहते हैं। वैसे तो फिल्म का जो टॉपिक है, जहाँ पे कॉमेडी, एडवेंचर, जिस तरह से डॉग के साथ रिलेशनशिप, जो इमोशनल चीज़ें, वो सभी चीज़ें ट्रेलर में अभी तक देखने को मिली है, तो वो सभी चीज़ें पूरी तरह से कनेक्टेड नज़र आ रही है। साथ ही में ये सभी चीज़ें सही में पैन इंडिया में कनेक्ट हो सकती है, वैसा ही टॉपिक है। फ़र्क इतना है कि इस टाइप की फिल्मों को पॉजिटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला तो दिन प्रतिदिन बढ़िया कलेक्शन करेगी। अदरवाइज एक्शन फिल्म में क्या रहता है कि उसके टीजर ट्रेलर इतने बेहतरीन तरीके से कट आउट किए रहते, जिस वजह से वो सभी चीज़ें वैसे ही अट्रैक्टेड नज़र आती है, भले ही फिल्म के अंदर कुछ हो या ना हो। लेकिन इस फिल्म का जो कंटेंट है, जो टीजर ट्रेलर आउट हुआ है, जितना भी कंटेंट आउट हुआ है वो काफ़ी प्रॉमिसिंग नज़र आ रहा है, काफ़ी पॉजिटिव नोट के साथ लोग इसे ले रहे, जिसकी वजह से फिल्म का जो ट्रेलर आउट हुआ था, ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म का ट्रेलर भी आउट हो चुका है, टीजर भी आउट हो चुका है और फिल्म के सॉन्ग्स भी आउट हो चुके हैं और सभी चीज़ों को बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है, सिर्फ एक लैंग्वेज में नहीं, सभी लैंग्वेज में। जहाँ पे फिल्म का triple triple seven Charlie film का जो ट्रेलर आउट किया गया था तो उस ट्रेलर को भी काफ़ी बढ़िया रिस्पॉन्स मिला था, सॉन्ग्स को भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। ट्रेलर में जहाँ पे कन्नड़ा वर्जन को करीबन 15-20 मिलियन जितने व्यूज़ मिले हुए थे, 15 मिलियन के आसपास के व्यूज़ मिले हुए, वहीं पे ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म के मलयालम वर्जन को 3 मिलियन के आसपास व्यूज़ मिले हुए, तमिल वर्जन में 3.5 मिलियन के आसपास के व्यूज़ है, वहीं पे तेलुगु वर्जन में करीबन 6.5 मिलियन के व्यूज़ हासिल है। और इसके अलावा जो हिंदी वर्जन है वो सबसे ज़्यादा टॉप पे 23 मिलियन के आसपास फिल्म को व्यूज़ मिले हुए। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म जितनी कन्नड़ा में लोग एक्सपेक्टेड है कि अच्छी फिल्म हो सकती है, इतना बढ़िया तरीके से जो कंटेंट दिखाया है वो उनको पसंद आया हुआ है। तेलुगु वर्जन के ऑडियंस को भी इतना ही पसंद आया, लेकिन हिंदी का व्यूज़ आप देख सकते हो 23 मिलियन है, जिसका मतलब कि ऑडियंस को ये फिल्म ज़्यादा पसंद आने वाली है। अगर ये ट्रेलर इतना सक्सेसफुल साबित हो रहा है हिंदी वर्जन के लिए, अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा तो भले ही कम स्क्रीन हो, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में रिलीज़ करवा रहा है तो यूएफओ मूवीज़ वैसे भी उतने बढ़िया तरीके से फिल्में रिलीज़ करवाने के लिए नहीं जाना जाता है, लेकिन इस बार at least pan India movie के लिए हिंदी वर्जन के लिए Rakshit Shetty जी को कोई डिस्ट्रीब्यूटर तो मिला, पिछली बार डिस्ट्रीब्यूटर भी नहीं मिला था। लेकिन अगर फिल्म का कंटेंट दमदार रहा तो वैसे ही फिल्म की स्क्रीन्स बढ़ जाएगी। जो एग्जीबिटर है, थिएटर ओनर है, वो वैसे ही डिस्ट्रीब्यूटर से ज़्यादा से ज़्यादा स्क्रीन्स की मांग करेंगे। वैसा सेम आपने केजीएफ में देखा होगा, पुष्पा पार्ट वन में देखा होगा। तो इस टाइप की चीज़ें होती आ रही है और फिलहाल में तो काफ़ी ज़्यादा लेवल पे हो रही है। जिस तरह से कश्मीर फाइल फिल्म के साथ भी ऐसा ही हुआ था, उस फिल्म को कम से कम स्क्रीन्स में रिलीज़ किया गया था। राधेश्याम फिल्म जैसी बड़ी पैन इंडिया फिल्म के साथ रिलीज़ किया गया था, लेकिन जैसे ही दूसरे दिन positive word of mouth the Kashmir Files का मिला, उसके सामने राधेश्याम का नेगेटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला, तो पूरी स्क्रीन राधेश्याम से हटा के दस कश्मीर फाइल्स को दे दी गई थी, जिसके चलते वो फिल्म काफ़ी बड़ी एक हिट साबित हुई थी। करीबन 300-400 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया था सिर्फ 10 से 15 करोड़ के बजट की फिल्म के सामने। तो 777 चार्ली भी वही मैजिक दिखा सकती है। उसके टीजर ट्रेलर जिस तरह से कट आउट किए हुए, जिस तरह से हमारे सामने पेश किए हुए, जो स्टोरी को उतना रिवील तो नहीं करते। हाँ, फिल्म का कॉन्सेप्ट है वो पहले भी आ चुका है, लेकिन ये सभी फिल्में इस टाइप की रहती है, इसमें इमोशनली आप कितना बढ़िया तरीके से एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट कर पाए, परफॉर्मेंसेस कितनी बढ़िया है, वो सभी चीज़ें ही मेन मैटर करती है। अगर वो बढ़िया रही, वो कनेक्टेड रही, तो फिल्म वैसे ही लोगों को पसंद आ जाएगी। और डॉग के साथ की जो रिलेशनशिप के ऊपर फिल्म है, हिंदी लैंग्वेज में अभी तक पिछले कई लंबे समय में आई नहीं है। एंटरटेनमेंट आई थी अक्षय कुमार की कई साल पहले, लेकिन वो फिल्म भी उस कदर, अ, एक सक्सेसफुल फिल्म नहीं थी, जिस तरह से इमोशनली उतनी बढ़िया फिल्म नहीं थी। लेकिन ये फिल्म का कंटेंट जो देखने को मिल रहा है, फिल्म के टीजर ट्रेलर के आखिरी के जो 10-15 सेकंड देखने को मिल रहे हैं, जहाँ पे Rakshit Shetty, अ, डॉग से पूछते हैं कि वो उससे कितना प्यार करता है, उसके ऊपर जिस तरह से सभी चीज़ें दिखाई हुई वो बढ़िया नजर आ रही थी। वो लास्ट के 15 सेकंड के मोमेंट फिल्म में आपकी आंखें आंखें नम कर देगी। तो इस तरह से फिल्म की कहानी अगर पूरी तरह से एग्जीक्यूट करके दिखाई होगी तो ज़रूर फिल्म बढ़िया होने वाली है। एडिटर ने काफ़ी बेहतरीन काम किया है, क्योंकि पूरे ट्रेलर में अगर आखिरी में आप 15 सेकंड इतना बड़ा प्लॉट अगर एक सीक्वेंस के लिए दे देते हो तो काफ़ी बड़ी बात है। लेकिन उन्होंने काफ़ी चालाकी से सभी चीज़ों को सेट किया हुआ था, जिस वजह से फिल्म काफ़ी बेहतरीन वे में आपको कनेक्टेड रखेगी, उसका अंदाज़ा दे जाती है सिर्फ ट्रेलर से ही। एडिटर थे प्रतीक शेट्टी ने, जिन्होंने फिल्म को करीबन दो ढाई घंटे का, सवा दो से ढाई घंटे का रन टाइम दिया हुआ है। वैसे भी 777 Charlie film Hindi version में भी रिलीज हो रही है, जहां पे विदाउट कट इस फिल्म को सेंसर बोर्ड की तरफ से यूएस सर्टिफिकेट मिला हुआ है। इस फिल्म के कहानी के ऊपर बात करें तो 777 चार्ली फिल्म का एग्जैक्ट प्लॉट बता तो नहीं सकते, लेकिन इस फिल्म की कहानी जितनी पता चली है तो वो एक डॉग चार्ली के रिलेटेड है, जहां पे Rakshit Shetty की जो पहले लाइफ है पूरी तरह से हेल हो चुकी है। उसके बाद में चार्ली नाम का डॉग उसे मिलता है, उसको वो बाद में एडोप्ट करना नहीं चाहता है, लेकिन धीरे-धीरे उसके साथ जो कुछ इश्यूज होते हैं जिसकी वजह से वो हॉस्पिटल चला जाता है, वहीं डॉग उसको हेल्प करता है, तो वहीं से उन दोनों की दोस्ती स्टार्ट हो जाती है। शायद Rakshit Shetty को कोई बीमारी होगी, ऐसा कुछ होगा जिसके चलते उनकी लाइफ आने वाले समय में ख़त्म होने वाली है, तो वो डॉग के साथ मिलकर पूरी दुनिया का एक वर्ल्ड टूर करते हैं। तो उसकी उस समय दौरान वो दोनों एक दूसरे के साथ रहते हैं। उसी समय के दौरान डॉग के साथ कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो खो जाता है, तो अब किस तरह से Rakshit Shetty उनको ढूंढते हैं और वहीं उन सभी चीज़ों में अलग-अलग प्लॉट भी ऐड किए होंगे, कुछ कॉमेडी सटायर भी ऐड किया होगा, साथ ही में कुछ मैसेज भी डिलीवर किया होगा और उन सभी चीज़ों में मेन खास बात इमोशनली काफ़ी बढ़िया तरीके से कुछ इमोशनल सीन्स क्रिएट किए होंगे। तो ये सभी चीज़ें अगर परफेक्ट वे में एग्जीक्यूट हुई तो ज़रूर ये फिल्म सबको पसंद आने वाली है। इस फिल्म की story, screen play, writing, direction Kiran Raj के ने की हुई है, जिन्होंने इस फिल्म का स्क्रीन प्ले भी लिखा हुआ है और डायलॉग्स भी उन्होंने ही क्रिएट किए हुए हैं। प्रोड्यूसर है Rakshit Shetty, जो फिल्म के लीड एक्टर है, वो उनके साथ को प्रोड्यूस कर रहे हैं जी एस गुप्ता।
इस फिल्म को परमवा स्टूडियो प्रोडक्शन कंपनी के नीचे प्रोड्यूस किया जा रहा है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में तो बनाया गया है, लेकिन इस फिल्म के बजट की बात करें तो 35 करोड़ जितना बजट लगा दिया है, तो एक अच्छा खासा बजट है, मीडियम बजट की फिल्म बोल सकते हैं। लेकिन, लेकिन अगर ये पैन इंडिया लेवल पे हिट कर गई तो आसानी से 300-400 करोड़ का कलेक्शन कर सकती है, जिसकी बदौलत ये फिल्म अच्छा खासा एक टैग मार्क क्रिएट कर सकती है। इसके अलावा फिल्म की लीड कास्ट की बात करें तो Rakshit Shetty आपको देखने को मिलेंगे धर्मा के रोल में, Sangeetha Sringeri देखने को मिलेगी देविका रोल में, चार्ली द लेब्राडोर डॉग के तौर पे दिखाई देंगे, Raj B.Shetty आपको डॉक्टर अश्विन कुमार के रोल में दिखाई देंगे, दानिश सेठ आपको करसन रॉय के रोल में दिखाई देंगे, बॉबी सिम्हा ने एक कैमियो अपीयरेंस दिया हुआ है जिनका रोल काफी इंटरेस्टिंग नजर आ रहा है ट्रेलर से। सिनेमेटोग्राफी अरविंद कश्यप ने की हुई है। फिलहाल में जितने भी शॉट देखने को मिल रहे हैं, जितना भी कंटेंट देखने को मिल रहा है, उसमें उनका कैमरा वर्क का काम काफी अमेजिंग नजर आ रहा है। चीजों को काफी ब्यूटीफुल मैनर में उन्होंने हमारे सामने कवर करके दिखाया हुआ है। म्यूजिक दिया हुआ है नोबिन पॉल ने, जहाँ पे फिल्म में जिस तरह से इमोशनल सीन्स में जो बैकग्राउंड स्कोर में जो म्यूजिक बजता है, जो कॉमेडी सीक्वेंस है, जो ड्रामा है, जहाँ पे जो बैकग्राउंड सीन में जो म्यूजिक सेट किया हुआ है, जो सॉन्ग सिलेक्ट किए हुए, जो सॉन्ग कंपोज किए हुए, वो काफ़ी अमेजिंग नज़र आ रहा है। फिल्म में फिलहाल में जो फिल्म का जो साउंड ट्रैक है उसको रिलीज़ करवा दिया गया है, जहाँ पे फिल्म में अभी एक से दो गाने रिलीज़ करवाए हुए, जहाँ पे एक टॉर्चर नाम का गाना रिलीज़ किया करवाया, दूसरा ओगा नाम का एक गाना रिलीज़ करवाया हुआ है। दोनों गाने काफ़ी हिट साबित हुए और विजुअली भी लोगों को पसंद आए। फिल्म की रिलीज़ के ऊपर बात करें, 10 जून 2022 को इस फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज के साथ साथ तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में रिलीज करने वाले। जहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर्स की बात करें तो 777 चार्ली के लिए पृथ्वीराज सुकुमारन केरला वर्जन के लिए इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, जहाँ पे उनके प्रोडक्शन कंपनी पृथ्वीराज प्रोडक्शन के नीचे वो मलयालम डब्ड वर्जन डिस्ट्रीब्यूट करने वाले। वहीं पे हिंदी वर्जन यूएफओ फिल्म से डिस्ट्रीब्यूट करवा रही है। साथ ही में जो तमिल वर्जन है वो कार्तिक सुब्बाराज अपनी production company Stone Bench Films के नीचे इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तमिल वर्जन के लिए। वहीं पे तेलुगु वर्जन के लिए सुरेश प्रोडक्शन है और हिंदी वर्जन के लिए, सॉरी तेलुगु वर्जन का कंफर्म तो नहीं है, लेकिन शायद सुरेश प्रोडक्शन ही इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करवाएगा। अदरवाइज हिंदी वर्जन की बात करें तो यूएफओ मूवीज ने इसके राइट्स खरीदे हुए डिस्ट्रीब्यूशन के हिंदी वर्जन के लिए। तो अब देखते हैं कि इस फिल्म को किस तरह की कितनी बड़ी रिलीज मिल पाती है। 10 जून 2022 को फिल्म रिलीज हो रही है, यूएस सर्टिफिकेट है, फिल्म का कंटेंट इमोशनली काफ़ी कनेक्टेड है। अब देखते हैं ये लोगों को कितना पसंद आता है। अगर ये पसंद आया तो फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होने वाली है और इसके अलावा Rakshit Shetty एक पैन इंडिया लेवल पे बड़े स्टार बन जाएंगे। इस फिल्म के डेवलपमेंट के ऊपर बात करें तो सितंबर 2017 को ही ऑफिशियली Rakshit Shetty ने अनाउंस किया हुआ था कि वो परमा स्टूडियो के नीचे 777 चार्ली नाम की एक फिल्म करने वाले, जहां पे वो उस फिल्म को को प्रोड्यूस करेंगे। और किरण के राज, किरण राज के करके एक असिस्टेंट डायरेक्टर थे, उनके भाई की फिल्म थी ऋषभ शेट्टी की रिक्की और किरिक पार्टी। उसमें किरिक पार्टी में तो Rakshit Shetty ही लीड रोल में थे, उसमें उन्होंने असिस्टेंट का काम किया हुआ था। तो उनको इस फिल्म में डायरेक्टर के तौर पे लाया जाएगा, जहाँ पे स्टोरी आइडिया भी उनका ही है और उनका ये डेब्यू फिल्म होने वाला है। इसके अलावा स्क्रिप्ट को कंसिडर करने के बाद ये पहली कन्नड़ा फिल्म होने वाली थी जो कन्नड़ा लैंग्वेज में ही रिलीज़ की जाने वाली थी, जहाँ पे डॉग के ऊपर जो जिस तरह का सीक्वेंस दिखाया हुआ है उसमें कुछ रियल लाइफ इंसिडेंट के ऊपर इस फिल्म की कहानी सेट की है। इस टाइप की पहली एक फिल्म बनने वाली थी, लेकिन बाद में जिस तरह से चीज़ें बदलती रही, आगे बढ़ती रही, उसके बाद में इस फिल्म को पैन इंडिया लेवल पे घोषित कर दिया गया, जहाँ पे एक लेब्रा डॉग को पूरी तरह से तीन महीने की ट्रेनिंग दी गई थी इस फिल्म के जो इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए, जो रियल इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए। उसके बाद में फिल्म की कास्टिंग की गई थी, जहाँ पे इस फिल्म में लीड रोल में Sangeetha Sringeri देखने को मिलती है, जिनको 2700 ऑडिशन लिए थे लड़कियों के, उसमें से उनको सिलेक्ट किया गया था। और उसके बाद में जुलाई 2018 में Raj B.Shetty को डॉक्टर के तौर पे इसमें सिलेक्ट किया गया था, जो एक बड़े बढ़िया एक्टर है जिनकी काफ़ी अच्छी अच्छी कन्नड़ा फिल्में आई हुई है। उसके बाद में अलग अलग एक्टर्स को लिया गया था और ऑफिशियल अनाउंस किया गया था कि बॉबी सिम्हा जो तमिल एक्टर है वो इस फिल्म में केमियो देने वाले और उनका कन्नड़ा इंडस्ट्री के लिए डेब्यू होने वाला है। फिल्म की शूटिंग 8 जून 2018 को मैंगलोर में ही की गई थी, जहां पे प्रिंसिपल फोटोग्राफी भी उसी दिन की गई थी। इस फिल्म की शूटिंग का कामकाज जो अवनी श्रीमन नारायण 2020 की फिल्म थी उसके साथ ही स्टार्ट किया हुआ था। दोनों फिल्मों का काम एक साथ में स्टार्ट चल रहा था, जहां पे फिल्म के काफ़ी सारे शेड्यूल सेट किए गए थे, जहां पे सकलेशपुर, मैसूर, बेंगलोर, मैंगलोर अलग अलग लोकेशन पे फिल्म को शूट किया गया था। जहां पे फिल्म की शूटिंग के जो शेड्यूल है वो काफ़ी लंबे रखे गए थे। एक शेड्यूल तो करीबन एक महीने के आसपास का था, जहां पे इस फिल्म का जो शूटिंग कंप्लीट हुआ उसके बाद में अवनी श्रीमन नारायण का शूटिंग स्टार्ट किया जाता था, बाद में उसका कंप्लीट होता था, इसका स्टार्ट किया जाता था। फिल्म के कुछ सीक्वेंस को डांडेली फॉरेस्ट में भी शूट किया गया है। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन की वजह से कुछ चीज़ों में फिल्म की शूटिंग को रोक दिया गया था। उसके बाद में फिल्म के कुछ पोर्शन को गुजरात में, राजस्थान, पंजाब और गोवा में भी शूट किया गया था। इस फिल्म के जो जनवरी 2020 के बाद की जो शूटिंग है वो ज़्यादातर नॉर्थ इंडिया में शूट की गई थी, जहाँ पे कई सारे सीन्स को आपको गोवा के सीन्स भी देखने को मिलेंगे, जहाँ पे Rakshit Shetty और चार्ली के बीच के जो बॉन्ड वाले सीन है वो वहीं पे फिल्माए गए। उसके अलावा गुजरात, राजस्थान, पंजाब में कुछ सीक्वेंस को शूट किया गया था। इस फिल्म को बनाने के लिए करीबन 100 दिन लगे उनको, जहां पे मार्च 2020 तक पूरी तरह से फिल्म का काम कंप्लीट करवाया गया था। उसके बाद में कुछ पेच वर्क का काम था, उसके बाद में फिल्म में कुछ ऐसा काम आ गया था जिसकी वजह से 6 महीने फिल्म का ब्रेक पड़ा था और अक्टूबर 2020 के बाद फिल्म की शूटिंग फिर से स्टार्ट की गई थी। कोडाईकनाल में, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर में अलग अलग सीक्वेंस को शूट किया गया था। 20 नवंबर 2020 तक इस इन सभी चीज़ों को स्टार्ट किया गया था। कश्मीर का शेड्यूल 2 दिसंबर के पहले वीक में स्टार्ट किया गया था।
उसके बाद में फिल्म की पूरी शूटिंग को कंप्लीट करने में 160 दिन लग गए थे, जहां पे 25 अक्टूबर 2021 तक पूरी तरह से फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम किया गया था 29 जनवरी 2021 से, जहां पे 90% फिल्म की शूटिंग कंप्लीट हो गई थी। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम स्टार्ट करवा दिया गया था, जहां पे बैकग्राउंड स्कोर के लिए नोबिन पॉल को सिलेक्ट किया गया था। कोविड नाइन्टीन की वजह से चीज़ें फिर से पोस्टपोन हो गई। उसके बाद में फिल्म के डबिंग के पोर्शन का काम किया गया, जिसमें करीबन 50 कैरेक्टर थे और 200 वॉइस आर्टिस्ट को चूज किया गया था और ये 5 लैंग्वेज के लिए इन सभी आर्टिस्ट को सिलेक्ट किया गया था, जहाँ पे सभी का प्रॉपर ऑडिशन लिया गया था, क्योंकि एक पैन इंडिया लेवल की फिल्म थी तो वो ज़रा भी गलती नहीं चाहते थे और फिल्म के हिंदी वर्जन के लिए ज़रा भी फ्लेवर में इधर इधर ना हो जाए, जिस वजह से उन्होंने वही ऑथेंटिसिटी रहे तो इन सभी चीज़ों, इन सभी आर्टिस्ट का इंटरव्यू डबिंग लिया था और साथ ही में फिल्म के लीड एक्टर Rakshit Shetty ने खुद अपना वॉइस ओवर भी दिया था। इस फिल्म के म्यूजिक डिपार्टमेंट के ऊपर बात करें तो मैंने जैसे कहा दो गाने रिलीज हुए, जहाँ पे कन्नड़ा में दो है, बाकी सभी वर्जन में एक एक गाने रिलीज किए गए। टॉर्चर सॉन्ग वाला जो गाना है वो, अदरवाइज कन्नड़ा में ओगा नाम का गाना रिलीज किया गया था। इसके अलावा डिस्ट्रीब्यूटर्स के ऊपर मैंने पूरी डिटेलिंग दे दी है। तो अब देखने वाली बात यह है कि ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है तो कब तक इस फिल्म को कितना बढ़िया तरीके से कैसा रिस्पांस मिलता है, किस तरह की स्क्रीनिंग और दिन प्रतिदिन बढ़ती है, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में कितना बड़ा रिलीज करवा पाता है। अगर ये सभी चीज़ें सही बैठी, फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा, जो इमोशनल पार्ट है वो एग्जीक्यूशन में परफेक्ट रहा, तो ज़रूर ये फिल्म श्योर शॉट ब्लॉकबस्टर होने वाली है। 35 करोड़ का सिर्फ बजट है। इस फिल्म को आसानी से ब्रेक इवन टारगेट पार तो हो जाएगा, लेकिन अगर अच्छी फिल्म रही तो यार आसानी से द कश्मीर फाइल्स फिल्म की तरह एक अच्छा खासा लंबा रन ले सकती है। अब देखते हैं कि इन सभी चीज़ों में कितना बेहतरीन तरीके से कंटेंट बाहर निकल के आता है। अब 31 दिसंबर 2021 को इस फिल्म को पहले रिलीज करने वाले थे, लेकिन जैसे कि मैंने बताया कि कोविड नाइन्टीन के चलते काफ़ी सारी रिस्ट्रिक्शन आई थी और फिल्म को पोस्टपोन किया गया। तो अब 10 जून 2022 को ये फिल्म आने वाली है। इस फिल्म से काफ़ी सारी उम्मीदें लगाए रखे। Rakshit Shetty की टीम ने काफ़ी बढ़िया काम किया हुआ है, तो कन्नड़ा ऑडियंस तो एक्साइटेड है, लेकिन दूसरे सेक्शन जहाँ पे हिंदी, तमिल, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम जो ऑडियंस है, अगर उनको कंटेंट अच्छा लग गया तो ये फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होगी। अब हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के ओटीटी रिलीज के ऊपर। तो जिस तरह से अब ये 10 जून 2022 को फिल्म रिलीज होती है, तो जिस तरह से पहले सभी अभी फिल्में रिलीज हो रही है और उसके बाद ओटीटी पर रिलीज करवाई जाती है, ठीक उसी तरह इस फिल्म के साथ भी होने वाला है, जहां पे 30-35 दिन का कुछ करार करा होगा ओटीटी प्लेटफॉर्म के साथ, जहां पे 10 जून 2022 को फिल्म आ रही तो जुलाई महीने तक ये फिल्म आपको ओटीटी पे पांचों लैंग्वेज में देखने को मिलेगी, जहां पे ओटीटी राइट्स खरीदे हुए अमेजॉन प्राइम वीडियो ने, जिन्होंने तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम और हिंदी सभी वर्जन के राइट्स खरीदे हुए और सभी वर्जन को इंग्लिश सबटाइटल के साथ वो अपलोड करने वाले हैं। तो 10 जून 2022 को ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है, तो जुलाई महीने के स्टार्टिंग में फर्स्ट या सेकंड वीक में ये फिल्म आपको OTT platform Amazon Prime Video के ऊपर officially with subscription with English subtitle ये फिल्म देखने को मिल जाएगी तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम वर्जन में। उसके साथ हिंदी वर्जन भी देखने को वहीं पे मिल जाएगा सेम तारीख को। अब हम बात करें इस फिल्म के सैटेलाइट के ऊपर, तो जैसे ही ओटीटी रिलीज कंप्लीट होता है तो उसके तीन चार महीनों के बाद ये फिल्म आपको सैटेलाइट चैनल के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट चैनल होंगे, क्योंकि सभी लैंग्वेज अलग अलग लैंग्वेज है, तो अलग अलग लैंग्वेज के चैनल के ऊपर ऑफिशियली इस फिल्म को फ्री में प्रीमियर करवा दिया जाएगा। तो इस तरह से ये सभी प्लेटफॉर्म के ऊपर इस फिल्म को आप देख पाओगे ऑफिशियली। इसके अलावा मेरी मानो तो अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा निकलता है तो ये थिएटर में फिल्म देखिएगा, क्योंकि इमोशनली ये फिल्म थिएटर में आपको बेहतरीन तरीके से मजा दे पाएगी, क्योंकि बैकग्राउंड स्कोर फिल्म का अच्छा है। तो वो सभी चीज़ें, फिल्म का म्यूजिक, फिल्म की परफॉर्मेंसेस, वो थिएटर में देखने का मज़ा अलग होता है, तो वहाँ पे देखोगे तो और बेहतर रहेगा। अदरवाइज अमेजॉन प्राइम वीडियो के ऊपर एक महीने के बाद वैसे भी सभी लैंग्वेज में, पांचों लैंग्वेज में आ रही है फिल्म विथ इंग्लिश सबटाइटल, वहाँ पे भी इंजॉय कर पाओगे। ट्रिपल सेवन चार्ली जो 2022 की इंडियन कन्नड़ा लैंग्वेज में बनी एक पैन इंडिया फिल्म है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में शूट किया गया है, वहीं पे तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में डब्ड किया गया है। और हिंदी वर्जन में Rakshit Shetty ने खुद ही अपना वॉइस ओवर दिया हुआ है। इससे पहले ए एस एन नाम की एक फिल्म आई थी, उन्हें श्रीमन नारायण, जिसको हिंदी डब वर्जन में नाम दिया होता है एडवेंचर ऑफ श्रीमन नारायण, वो पहले पैन इंडिया फिल्म होने वाली थी, लेकिन हिंदी डिस्ट्रीब्यूटर नहीं मिले, जिस वजह से हिंदी वर्जन काफ़ी लेट प्रीमियर करवाया गया, वो भी डायरेक्ट यूट्यूब पे, जहाँ पे आपको वॉइस जो सुनने को मिली थी वो Rakshit Shetty की थी, क्योंकि फिल्म की डबिंग पूरी तरह से कंप्लीट करवा दी गई थी, सेंसर सर्टिफिकेशन भी हो चुका था, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर ना मिलने की वजह से बाद में फिल्म के राइट्स बेच दिए गए थे, लेकिन डबिंग वही रखी गई थी। तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि Rakshit Shetty कितनी बढ़िया तरीके से हिंदी बोल सकती है। इसके अलावा ये एक पैन इंडिया फिल्म तो है ही, जहाँ पे इस फिल्म का बजट है वो एक मीडियम बजट है और ये एक एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म है। इससे पहले जितनी भी पैन इंडिया फिल्में सक्सेसफुल हुई है, जैसे कि triple R, Baahubali one, two, K G F one, two, Pushpa part one, ये सभी एक्शन जोनर वाली फिल्में हैं। लेकिन ये पहली एक ऐसी फिल्म है जो एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म लेके आए हुए हैं Rakshit Shetty जी, जहाँ पे इस फिल्म के साथ, इस टॉपिक के साथ वो एक पैन इंडिया लेवल में फिल्म को कनेक्ट करना चाहते हैं। वैसे तो फिल्म का जो टॉपिक है, जहाँ पे कॉमेडी, एडवेंचर, जिस तरह से डॉग के साथ रिलेशनशिप, जो इमोशनल चीज़ें, वो सभी चीज़ें ट्रेलर में अभी तक देखने को मिली है, तो वो सभी चीज़ें पूरी तरह से कनेक्टेड नज़र आ रही है। साथ ही में ये सभी चीज़ें सही में पैन इंडिया में कनेक्ट हो सकती है, वैसा ही टॉपिक है। फ़र्क इतना है कि इस टाइप की फिल्मों को पॉजिटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला तो दिन प्रतिदिन बढ़िया कलेक्शन करेगी। अदरवाइज एक्शन फिल्म में क्या रहता है कि उसके टीजर ट्रेलर इतने बेहतरीन तरीके से कट आउट किए रहते, जिस वजह से वो सभी चीज़ें वैसे ही अट्रैक्टेड नज़र आती है, भले ही फिल्म के अंदर कुछ हो या ना हो। लेकिन इस फिल्म का जो कंटेंट है, जो टीजर ट्रेलर आउट हुआ है, जितना भी कंटेंट आउट हुआ है, वो काफ़ी प्रॉमिसिंग नज़र आ रहा है, काफ़ी पॉजिटिव नोट के साथ लोग इसे ले रहे, जिसकी वजह से फिल्म का जो ट्रेलर आउट हुआ था, ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म का ट्रेलर भी आउट हो चुका है, टीजर भी आउट हो चुका है और फिल्म के सॉन्ग्स भी आउट हो चुके हैं और सभी चीज़ों को बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है, सिर्फ एक लैंग्वेज में नहीं, सभी लैंग्वेज में। जहाँ पे फिल्म का triple triple seven Charlie film का जो ट्रेलर आउट किया गया था, तो उस ट्रेलर को भी काफ़ी बढ़िया रिस्पॉन्स मिला था, सॉन्ग्स को भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। ट्रेलर में जहाँ पे कन्नड़ा वर्जन को करीबन 15-20 मिलियन जितने व्यूज मिले हुए थे, 15 मिलियन के आसपास के व्यूज मिले हुए। वहीं पे ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म के मलयालम वर्जन को 3 मिलियन के आसपास व्यूज मिले हुए, तमिल वर्जन में 3.5 मिलियन के आसपास के व्यूज है, वहीं पे तेलुगु वर्जन में करीबन 6.5 मिलियन के व्यूज हासिल है। और इसके अलावा जो हिंदी वर्जन है वो सबसे ज़्यादा टॉप पे 23 मिलियन के आसपास फिल्म को व्यूज मिले हुए। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म जितनी कन्नड़ा में लोग एक्सपेक्टेड है कि अच्छी फिल्म हो सकती है, इतना बढ़िया तरीके से जो कंटेंट दिखाया है वो उनको पसंद आया हुआ है। तेलुगु वर्जन के ऑडियंस को भी इतना ही पसंद आया, लेकिन हिंदी का व्यूज़ आप देख सकते हो 23 मिलियन है, जिसका मतलब कि ऑडियंस को ये फिल्म ज़्यादा पसंद आने वाली है। अगर ये ट्रेलर इतना सक्सेसफुल साबित हो रहा है हिंदी वर्जन के लिए, अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा तो भले ही कम स्क्रीन हो, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में रिलीज करवा रहा है तो यूएफओ मूवीज वैसे भी उतने बढ़िया तरीके से फिल्में रिलीज करवाने के लिए नहीं जाना जाता है, लेकिन इस बार at least pan India movie के लिए हिंदी वर्जन के लिए Rakshit Shetty जी को कोई डिस्ट्रीब्यूटर तो मिला, पिछली बार डिस्ट्रीब्यूटर भी नहीं मिला था। लेकिन अगर फिल्म का कंटेंट दमदार रहा तो वैसे ही फिल्म की स्क्रीन्स बढ़ जाएगी। जो एग्जीबिटर है, थिएटर ओनर है, वो वैसे ही डिस्ट्रीब्यूटर से ज़्यादा से ज़्यादा स्क्रीन्स की मांग करेंगे। वैसा सेम आपने केजीएफ में देखा होगा, पुष्पा पार्ट 1 में देखा होगा। तो इस टाइप की चीज़ें होती आ रही है और फिलहाल में तो काफ़ी ज़्यादा लेवल पे हो रही है। जिस तरह से कश्मीर फाइल फिल्म के साथ भी ऐसा ही हुआ था, उस फिल्म को कम से कम स्क्रीन्स में रिलीज़ किया गया था। राधेश्याम फिल्म जैसी बड़ी पेन इंडिया फिल्म के साथ रिलीज़ किया गया था, लेकिन जैसे ही दूसरे दिन positive word of mouth the Kashmir Files का मिला, उसके सामने राधेश्याम का नेगेटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला, तो पूरी स्क्रीन राधेश्याम से हटा के 10 कश्मीर फाइल्स को दे दी गई थी, जिसके चलते वो फिल्म काफ़ी बड़ी एक हिट साबित हुई थी। करीबन 300-400 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया था सिर्फ 10 से 15 करोड़ के बजट की फिल्म के सामने। तो ट्रिपल सेवन चार्ली भी वही मैजिक दिखा सकती है। उसके टीजर ट्रेलर जिस तरह से कट आउट किए हुए, जिस तरह से हमारे सामने पेश किए हुए, जो स्टोरी को उतना रिवील तो नहीं करते। हाँ, फिल्म का कॉन्सेप्ट है वो पहले भी आ चुका है, लेकिन ये सभी फिल्में इस टाइप की रहती है, इसमें इमोशनली आप कितना बढ़िया तरीके से एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट कर पाए, परफॉर्मेंसेस कितनी बढ़िया है, वो सभी चीज़ें ही मेन मैटर करती है। अगर वो बढ़िया रही, वो कनेक्टेड रही, तो फिल्म वैसे ही लोगों को पसंद आ जाएगी। और डॉग के साथ की जो रिलेशनशिप के ऊपर फिल्म है, हिंदी लैंग्वेज में अभी तक पिछले कई लंबे समय में आई नहीं है। एंटरटेनमेंट आई थी अक्षय कुमार की कई साल पहले, लेकिन वो फिल्म भी उस कदर, अ, एक सक्सेसफुल फिल्म नहीं थी, जिस तरह से इमोशनली उतनी बढ़िया फिल्म नहीं थी। लेकिन ये फिल्म का कंटेंट जो देखने को मिल रहा है, फिल्म के टीजर ट्रेलर के आखिरी के जो 10-15 सेकंड देखने को मिल रहे हैं, जहाँ पे Rakshit Shetty, अ, डॉग से पूछते हैं कि वो उससे कितना प्यार करता है, उसके ऊपर जिस तरह से सभी चीज़ें दिखाई हुई वो बढ़िया नजर आ रही थी। वो लास्ट के 15 सेकंड के मोमेंट फिल्म में आपकी आंखों आंखें नम कर देगी। तो इस तरह से फिल्म की कहानी अगर पूरी तरह से एग्जीक्यूट करके दिखाई होगी तो ज़रूर फिल्म बढ़िया होने वाली है। एडिटर ने काफ़ी बेहतरीन काम किया है, क्योंकि पूरे ट्रेलर में अगर आखिरी में आप 15 सेकंड इतना बड़ा प्लॉट अगर एक सीक्वेंस के लिए दे देते हो तो काफ़ी बड़ी बात है, लेकिन उन्होंने काफ़ी चालाकी से सभी चीज़ों को सेट किया हुआ था, जिस वजह से फिल्म काफ़ी बेहतरीन वे में आपको कनेक्टेड रखेगी, उसका अंदाज़ा दे जाती है सिर्फ ट्रेलर से ही। एडिटर थे प्रतीक शेट्टी ने, जिन्होंने फिल्म को करीबन दो ढाई घंटे का, सवा दो से ढाई घंटे का रन टाइम दिया हुआ है। वैसे भी triple seven Charlie film Hindi version में भी रिलीज हो रही है, जहां पे विदाउट कट इस फिल्म को सेंसर बोर्ड की तरफ से यूएस सर्टिफिकेट मिला हुआ है। इस फिल्म के कहानी के ऊपर बात करें तो ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म का एग्जैक्ट प्लॉट बता तो नहीं सकते, लेकिन इस फिल्म की कहानी जितनी पता चली है तो वो एक डॉग चार्ली के रिलेटेड है, जहां पे Rakshit Shetty की जो पहले लाइफ है पूरी तरह से हेल हो चुकी है। उसके बाद में चार्ली नाम का डॉग उसे मिलता है, उसको वो बाद में एडोप्ट करना नहीं चाहता है, लेकिन धीरे धीरे उसके साथ जो कुछ इश्यूज होते हैं जिसकी वजह से वो हॉस्पिटल चला जाता है, वहीं डॉग उसको हेल्प करता है, तो वहीं से उन दोनों की दोस्ती स्टार्ट हो जाती है। शायद Rakshit Shetty को कोई बीमारी होगी, ऐसा कुछ होगा जिसके चलते उनकी लाइफ आने वाले समय में ख़त्म होने वाली है, तो वो डॉग के साथ मिलकर पूरी दुनिया का एक वर्ल्ड टूर करते हैं। तो उसकी उस समय दौरान वो दोनों एक दूसरे के साथ रहते हैं। उसी समय के दौरान डॉग के साथ कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो खो जाता है, तो अब किस तरह से Rakshit Shetty उनको ढूंढते हैं और वहीं उन सभी चीज़ों में अलग-अलग प्लॉट भी ऐड किए होंगे, कुछ कॉमेडी सटायर भी ऐड किया होगा, साथ ही में कुछ मैसेज भी डिलीवर किया होगा और उन सभी चीज़ों में मेन खास बात इमोशनली काफ़ी बढ़िया तरीके से कुछ इमोशनल सीन्स क्रिएट किए होंगे। तो ये सभी चीज़ें अगर परफेक्ट वे में एग्जीक्यूट हुई तो ज़रूर ये फिल्म सबको पसंद आने वाली है। इस फिल्म की story, screenplay, writing, direction Kiran Raj के ने की हुई है, जिन्होंने इस फिल्म का स्क्रीन प्ले भी लिखा हुआ है और डायलॉग्स भी उन्होंने ही क्रिएट किए हुए हैं। प्रोड्यूसर है Rakshit Shetty, जो फिल्म के लीड एक्टर है, वो उनके साथ को प्रोड्यूस कर रहे हैं जी एस गुप्ता। इस फिल्म को परमवा स्टूडियो प्रोडक्शन कंपनी के नीचे प्रोड्यूस किया जा रहा है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में तो बनाया गया है, लेकिन इस फिल्म के बजट की बात करें तो 35 करोड़ जितना बजट लगा दिया है, तो एक अच्छा खासा बजट है, मीडियम बजट की फिल्म बोल सकते हैं। लेकिन, लेकिन अगर ये पैन इंडिया लेवल पे हिट कर गई तो आसानी से 300-400 करोड़ का कलेक्शन कर सकती है, जिसकी बदौलत ये फिल्म अच्छा खासा एक टैग मार्क क्रिएट कर सकती है। इसके अलावा फिल्म की लीड कास्ट की बात करें तो Rakshit Shetty आपको देखने को मिलेंगे धर्मा के रोल में, Sangeetha Sringeri देखने को मिलेगी देविका रोल में, चार्ली द लेब्राडोर डॉग के तौर पे दिखाई देंगे, Raj B.Shetty आपको डॉक्टर अश्विन कुमार के रोल में दिखाई देंगे, दानिश सेठ आपको करसन रॉय के रोल में दिखाई देंगे, बॉबी सिम्हा ने एक कैमियो अपीयरेंस दिया हुआ है जिनका रोल काफी इंटरेस्टिंग नजर आ रहा है ट्रेलर से। सिनेमेटोग्राफी अरविंद कश्यप ने की हुई है। फिलहाल में जितने भी शॉट देखने को मिल रहे हैं, जितना भी कंटेंट देखने को मिल रहा है, उसमें उनका कैमरा वर्क का काम काफी अमेजिंग नजर आ रहा है। चीजों को काफी ब्यूटीफुल मैनर में उन्होंने हमारे सामने कवर करके दिखाया हुआ है। म्यूजिक दिया हुआ है नोबिन पॉल ने, जहाँ पे फिल्म में जिस तरह से इमोशनल सीन्स में जो बैकग्राउंड स्कोर में जो म्यूजिक बजता है, जो कॉमेडी सीक्वेंस है, जो ड्रामा है, जहाँ पे जो बैकग्राउंड सीन में जो म्यूजिक सेट किया हुआ है, जो सॉन्ग्स सिलेक्ट किए हुए, जो सॉन्ग कंपोज किए हुए, वो काफ़ी अमेजिंग नज़र आ रहा है। फिल्म में फिलहाल में जो फिल्म का जो साउंड ट्रैक है उसको रिलीज करवा दिया गया है, जहाँ पे फिल्म में अभी एक से दो गाने रिलीज करवाए हुए, जहाँ पे एक टॉर्चर नाम का गाना रिलीज किया करवाया, दूसरा ओगा नाम का एक गाना रिलीज करवाया हुआ है। दोनों गाने काफ़ी हिट साबित हुए और विजुअली भी लोगों को पसंद आए। फिल्म की रिलीज के ऊपर बात करें, 10 जून 2022 को इस फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज के साथ साथ तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में रिलीज करने वाले। जहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर्स की बात करें तो ट्रिपल सेवन चार्ली के लिए पृथ्वीराज सुकुमारन केरला वर्जन के लिए इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, जहाँ पे उनके प्रोडक्शन कंपनी पृथ्वीराज प्रोडक्शन के नीचे वो मलयालम डब्ड वर्जन डिस्ट्रीब्यूट करने वाले। वहीं पे हिंदी वर्जन यूएफओ फिल्म से डिस्ट्रीब्यूट करवा रही है। साथ ही में जो तमिल वर्जन है वो कार्तिक सुब्बाराज अपनी production company Stone Bench Films के नीचे इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तमिल वर्जन के लिए। वहीं पे तेलुगु वर्जन के लिए सुरेश प्रोडक्शन है और हिंदी वर्जन के लिए, सॉरी तेलुगु वर्जन का कंफर्म तो नहीं है, लेकिन शायद सुरेश प्रोडक्शन ही इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करवाएगा। अदरवाइज हिंदी वर्जन की बात करें तो यूएफओ मूवीज ने इसके राइट्स खरीदे हुए डिस्ट्रीब्यूशन के हिंदी वर्जन के लिए। तो अब देखते हैं कि इस फिल्म को किस तरह की इतनी बड़ी रिलीज मिल पाती है। 10 जून 2022 को फिल्म रिलीज हो रही है, यूएस सर्टिफिकेट है, फिल्म का कंटेंट इमोशनली काफ़ी कनेक्टेड है। अब देखते हैं ये लोगों को कितना पसंद आता है। अगर ये पसंद आया तो फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होने वाली है और इसके अलावा Rakshit Shetty एक पैन इंडिया लेवल पे बड़े स्टार बन जाएंगे। इस फिल्म के डेवलपमेंट के ऊपर बात करें तो सितंबर 2017 को ही ऑफिशियली Rakshit Shetty ने अनाउंस किया हुआ था कि वो परमा स्टूडियो के नीचे ट्रिपल सेवन चार्ली नाम की एक फिल्म करने वाले, जहाँ पे वो उस फिल्म को को प्रोड्यूस करेंगे। और किरण के राज, किरण राज के करके एक असिस्टेंट डायरेक्टर थे, उनके भाई की फिल्म थी ऋषभ शेट्टी की रिक्की और किरिक पार्टी। उसमें किरिक पार्टी में तो Rakshit Shetty लीड रोल में थे, उसमें उन्होंने असिस्टेंट का काम किया हुआ था। तो उनको इस फिल्म में डायरेक्टर के तौर पे लाया जाएगा, जहाँ पे स्टोरी आइडिया भी उनका ही है और उनका ये डेब्यू फिल्म होने वाला है। इसके अलावा स्क्रिप्ट को कंसीडर करने के बाद ये पहली कन्नड़ा फिल्म होने वाली थी जो कन्नड़ा लैंग्वेज में ही रिलीज की जाने वाली थी, जहाँ पे डॉग के ऊपर जो जिस तरह का सीक्वेंस दिखाया हुआ है उसमें कुछ रियल लाइफ इंसिडेंट के ऊपर इस फिल्म की कहानी सेट की है। इस टाइप की पहली एक फिल्म बनने वाली थी, लेकिन बाद में जिस तरह से चीज़ें बदलती रही, आगे बढ़ती रही, उसके बाद में इस फिल्म को पैन इंडिया लेवल पे घोषित कर दिया गया, जहाँ पे एक लेब्रा डॉग को पूरी तरह से तीन महीने की ट्रेनिंग दी गई थी इस फिल्म के जो इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए, जो रियल इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए। उसके बाद में फिल्म की कास्टिंग की गई थी, जहाँ पे इस फिल्म में लीड रोल में Sangeetha Sringeri देखने को मिलती है, जिनको 2700 ऑडिशन लिए थे लड़कियों के, उसमें से उनको सिलेक्ट किया गया था। और उसके बाद में जुलाई 2018 में Raj B.Shetty को डॉक्टर के तौर पे इसमें सिलेक्ट किया गया था, जो एक बड़े बढ़िया एक्टर है जिनकी काफ़ी अच्छी अच्छी कन्नड़ा फिल्में आई हुई है। उसके बाद में अलग अलग एक्टर्स को लिया गया था और ऑफिशियल अनाउंस किया गया था कि बॉबी सिम्हा जो तमिल एक्टर है वो इस फिल्म में केमियो देने वाले और उनका कन्नड़ा इंडस्ट्री के लिए डेब्यू होने वाला है। फिल्म की शूटिंग 8 जून 2018 को मंगलुरु में ही की गई थी, जहां पे प्रिंसिपल फोटोग्राफी भी उसी दिन की गई थी।
इस फिल्म की शूटिंग का कामकाज जो अवनी श्रीमन नारायण 2020 की फिल्म थी उसके साथ ही स्टार्ट किया हुआ था। दोनों फिल्मों का काम एक साथ में स्टार्ट चल रहा था, जहां पे फिल्म के काफ़ी सारे शेड्यूल सेट किए गए थे, जहां पे सकलेशपुर, मैसूर, बेंगलोर, मैंगलोर अलग अलग लोकेशन पे फिल्म को शूट किया गया था। जहां पे फिल्म की शूटिंग के जो शेड्यूल है वो काफ़ी लंबे रखे गए थे। एक शेड्यूल तो करीबन एक महीने के आसपास का था, जहां पे इस फिल्म का जो शूटिंग कंप्लीट हुआ उसके बाद में अवनी श्रीमन नारायण का शूटिंग स्टार्ट किया जाता था, बाद में उसका कंप्लीट होता था, इसका स्टार्ट किया जाता था। फिल्म के कुछ सीक्वेंस को डांडेली फॉरेस्ट में भी शूट किया गया है। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन की वजह से कुछ चीज़ों में फिल्म की शूटिंग को रोक दिया गया था। उसके बाद में फिल्म के कुछ पोर्शन को गुजरात में, राजस्थान, पंजाब और गोवा में भी शूट किया गया था। इस फिल्म के जो जनवरी 2020 के बाद की जो शूटिंग है वो ज़्यादातर नॉर्थ इंडिया में शूट की गई थी, जहाँ पे कई सारे सीन्स को आपको गोवा के सीन्स भी देखने को मिलेंगे, जहाँ पे Rakshit Shetty और चार्ली के बीच के जो बॉन्ड वाले सीन है वो वहीं पे फिल्माए गए। उसके अलावा गुजरात, राजस्थान, पंजाब में कुछ सीक्वेंस को शूट किया गया था। इस फिल्म को बनाने के लिए करीबन 100 दिन लगे उनको, जहां पे मार्च 2020 तक पूरी तरह से फिल्म का काम कंप्लीट करवाया गया था। उसके बाद में कुछ पेचवर्क का काम था, उसके बाद में फिल्म में कुछ ऐसा काम आ गया था जिसकी वजह से 6 महीने फिल्म का ब्रेक पड़ा था और अक्टूबर 2020 के बाद फिल्म की शूटिंग फिर से स्टार्ट की गई थी। कोडाईकनाल में, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर में अलग अलग सीक्वेंस को शूट किया गया था। 20 नवंबर 2020 तक इस इन सभी चीज़ों को स्टार्ट किया गया था। कश्मीर का शेड्यूल 2 दिसंबर के पहले वीक में स्टार्ट किया गया था। उसके बाद में फिल्म की पूरी शूटिंग को कंप्लीट करने में 160 दिन लग गए थे, जहां पे 25 अक्टूबर 2021 तक पूरी तरह से फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम किया गया था 29 जनवरी 2021 से, जहां पे 90% फिल्म की शूटिंग कंप्लीट हो गई थी। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम स्टार्ट करवा दिया गया था, जहां पे बैकग्राउंड स्कोर के लिए नोबिन पॉल को सिलेक्ट किया गया था। कोविड नाइन्टीन की वजह से चीज़ें फिर से पोस्टपोन हो गई। उसके बाद में फिल्म के डबिंग के पोर्शन का काम किया गया, जिसमें करीबन 50 कैरेक्टर थे और 200 वॉइस आर्टिस्ट को चूज किया गया था। और ये 5 लैंग्वेज के लिए इन सभी आर्टिस्ट को सिलेक्ट किया गया था, जहाँ पे सभी का प्रॉपर ऑडिशन लिया गया था, क्योंकि एक पैन इंडिया लेवल की फिल्म थी तो वो ज़रा भी गलती नहीं चाहते थे और फिल्म के हिंदी वर्जन के लिए ज़रा भी फ्लेवर में इधर इधर ना हो जाए, जिस वजह से उन्होंने वही ऑथेंटिसिटी रहे तो इन सभी चीज़ों, इन सभी आर्टिस्ट का इंटरव्यू डबिंग लिया था और साथ ही में फिल्म के लीड एक्टर Rakshit Shetty ने खुद अपना वॉइस ओवर भी दिया था। इस फिल्म के म्यूजिक डिपार्टमेंट के ऊपर बात करें तो मैंने जैसे कहा 2 गाने रिलीज हुए, जहाँ पे कन्नड़ा में 2 है, बाकी सभी वर्जन में एक एक गाने रिलीज किए गए। टॉर्चर सॉन्ग वाला जो गाना है वो, अदरवाइज कन्नड़ा में ओगा नाम का गाना रिलीज किया गया था। इसके अलावा डिस्ट्रीब्यूटर के ऊपर मैंने पूरी डिटेलिंग दे दी है। तो अब देखने वाली बात यह है कि ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है तो कब तक इस फिल्म को कितना बढ़िया तरीके से कैसा रिस्पांस मिलता है, किस तरह की स्क्रीनिंग और दिन प्रतिदिन बढ़ती है, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में कितना बड़ा रिलीज करवा पाता है। अगर ये सभी चीज़ें सही बैठी, फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा, जो इमोशनल पार्ट है वो एग्जीक्यूशन में परफेक्ट रहा, तो ज़रूर ये फिल्म श्योर शॉट ब्लॉकबस्टर होने वाली है। 35 करोड़ का सिर्फ बजट है। इस फिल्म को आसानी से ब्रेक इवन टारगेट पार तो हो जाएगा, लेकिन अगर अच्छी फिल्म रही तो यार आसानी से द कश्मीर फाइल्स फिल्म की तरह एक अच्छा खासा लंबा रन ले सकती है। अब देखते हैं कि इन सभी चीज़ों में कितना बेहतरीन तरीके से कंटेंट बाहर निकल के आता है। अब 31 दिसंबर 2021 को इस फिल्म को पहले रिलीज़ करने वाले थे, लेकिन जैसे कि मैंने बताया कि कोविड नाइन्टीन के चलते काफ़ी सारे रिस्ट्रिक्शन आई थी और फिल्म को पोस्टपोन किया गया। तो अब 10 जून 2022 को ये फिल्म आने वाली है। इस फिल्म से काफ़ी सारी उम्मीदें लगाए रखे। Rakshit Shetty की टीम ने काफ़ी बढ़िया काम किया हुआ है, तो कन्नड़ा ऑडियंस तो एक्साइटेड है, लेकिन दूसरे सेक्शन जहाँ पे हिंदी, तमिल, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम जो ऑडियंस है, अगर उनको कंटेंट अच्छा लग गया तो ये फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होगी। अब हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के ओटीटी रिलीज के ऊपर। तो जिस तरह से अब ये 10 जून 2022 को फिल्म रिलीज होती है, तो जिस तरह से पहले सभी अभी फिल्में रिलीज हो रही है और उसके बाद ओटीटी पे रिलीज करवाई जाती है, ठीक उसी तरह इस फिल्म के साथ भी होने वाला है, जहाँ पे 30-35 दिन का कुछ करार करा होगा ओटीटी प्लेटफॉर्म के साथ, जहाँ पे 10 जून 2022 को फिल्म आ रही तो जुलाई महीने तक ये फिल्म आपको ओटीटी पे पांचों लैंग्वेज में देखने को मिलेगी, जहाँ पे ओटीटी राइट्स खरीदे हुए अमेजॉन प्राइम वीडियो ने, जिन्होंने तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम और हिंदी सभी वर्जन के राइट्स खरीदे हुए और सभी वर्जन को इंग्लिश सबटाइटल के साथ वो अपलोड करने वाले। तो 10 जून 2022 को ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है, तो जुलाई महीने के स्टार्टिंग में फर्स्ट या सेकंड वीक में ये फिल्म आपको OTT platform Amazon Prime Video के ऊपर officially with subscription with English subtitle ये फिल्म देखने को मिल जाएगी तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम वर्जन में। उसके साथ हिंदी वर्जन भी देखने को वहीं पे मिल जाएगा सेम तारीख को। अब हम बात करें इस फिल्म के सैटेलाइट के ऊपर, तो जैसे ही ओटीटी रिलीज कंप्लीट होता है तो उसके 3-4 महीनों के बाद ये फिल्म आपको सैटेलाइट चैनल के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट चैनल होंगे, क्योंकि सभी लैंग्वेज अलग अलग लैंग्वेज है, तो अलग अलग लैंग्वेज के चैनल के ऊपर ऑफिशियली इस फिल्म को फ्री में प्रीमियर करवा दिया जाएगा। तो इस तरह से ये सभी प्लेटफॉर्म के ऊपर इस फिल्म को आप देख पाओगे ऑफिशियली। इसके अलावा मेरी मानो तो अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा निकलता है तो ये थिएटर में फिल्म देखिएगा, क्योंकि इमोशनली ये फिल्म थिएटर में आपको बेहतरीन तरीके से मजा दे पाएगी, क्योंकि बैकग्राउंड स्कोर फिल्म का अच्छा है। तो वो सभी चीज़ें, फिल्म का म्यूजिक, फिल्म की परफॉर्मेंसेस वो थिएटर में देखने का मज़ा अलग होता है, तो वहाँ पे देखोगे तो और बेहतर रहेगा। अदरवाइज अमेजॉन प्राइम वीडियो के ऊपर एक महीने के बाद वैसे भी सभी लैंग्वेज में, पांचों लैंग्वेज में आ रही है फिल्म विथ इंग्लिश सबटाइटल, वहाँ पे भी इंजॉय कर पाओगे। 777 चार्ली जो 2022 की इंडियन कन्नड़ा लैंग्वेज में बनी एक पैन इंडिया फिल्म है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में शूट किया गया है, वहीं पे तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में डब्ड किया गया है। और हिंदी वर्जन में Rakshit Shetty ने खुद ही अपना वॉइस ओवर दिया हुआ है। इससे पहले ए एस एन नाम की एक फिल्म आई थी, उन्हें श्रीमन नारायण, जिसको हिंदी डब वर्जन में नाम दिया होता है एडवेंचर ऑफ श्रीमन नारायणा, वो पहले पैन इंडिया फिल्म होने वाली थी, लेकिन हिंदी डिस्ट्रीब्यूटर नहीं मिले, जिस वजह से हिंदी वर्जन काफ़ी लेट प्रीमियर करवाया गया, वो भी डायरेक्ट यूट्यूब पे।
जहाँ पे आपको वॉइस जो सुनने को मिली थी वो Rakshit Shetty की थी, क्योंकि फिल्म की डबिंग पूरी तरह से कंप्लीट करवा दी गई थी, सेंसर सर्टिफिकेशन भी हो चुका था, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर ना मिलने की वजह से बाद में फिल्म के राइट्स बेच दिए गए थे, लेकिन डबिंग वही रखी गई थी। तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि Rakshit Shetty कितनी बढ़िया तरीके से हिंदी बोल सकते हैं। इसके अलावा ये एक पैन इंडिया फिल्म तो है ही, जहाँ पे इस फिल्म का बजट है वो एक मीडियम बजट है और ये एक एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म है। इससे पहले जितनी भी पैन इंडिया फिल्में सक्सेसफुल हुई है, जैसे कि triple R, Baahubali one, two, K G F one, two, Pushpa part one, ये सभी एक्शन जोनर वाली फिल्में हैं। लेकिन ये पहली एक ऐसी फिल्म है जो एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म लेके आए हुए हैं Rakshit Shetty जी, जहाँ पे इस फिल्म के साथ, इस टॉपिक के साथ वो एक पैन इंडिया लेवल में फिल्म को कनेक्ट करना चाहते हैं। वैसे तो फिल्म का जो टॉपिक है जहाँ पे कॉमेडी, एडवेंचर, जिस तरह से डॉग के साथ रिलेशनशिप, जो इमोशनल चीज़ें, वो सभी चीज़ें ट्रेलर में अभी तक देखने को मिली है, तो वो सभी चीज़ें पूरी तरह से कनेक्टेड नज़र आ रही है। साथ ही में ये सभी चीज़ें सही में पैन इंडिया में कनेक्ट हो सकती है, वैसा ही टॉपिक है। फ़र्क इतना है कि इस टाइप की फिल्मों को पॉजिटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला तो दिन प्रतिदिन बढ़िया कलेक्शन करेगी। अदरवाइज एक्शन फिल्म में क्या रहता है कि उसके टीजर ट्रेलर इतने बेहतरीन तरीके से कट आउट किए रहते, जिस वजह से वो सभी चीज़ें वैसे ही अट्रैक्टेड नज़र आती है, भले ही फिल्म के अंदर कुछ हो या ना हो। लेकिन इस फिल्म का जो कंटेंट है, जो टीजर ट्रेलर आउट हुआ है, जितना भी कंटेंट आउट हुआ है वो काफ़ी प्रॉमिसिंग नज़र आ रहा है, काफ़ी पॉजिटिव नोट के साथ लोग इसे ले रहे, जिसकी वजह से फिल्म का जो ट्रेलर आउट हुआ था, ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म का ट्रेलर भी आउट हो चुका है, टीजर भी आउट हो चुका है और फिल्म के सॉन्ग्स भी आउट हो चुके हैं और सभी चीज़ों को बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है, सिर्फ एक लैंग्वेज में नहीं, सभी लैंग्वेज में। जहाँ पे फिल्म का triple triple seven Charlie film का जो ट्रेलर आउट किया गया था तो उस ट्रेलर को भी काफ़ी बढ़िया रिस्पॉन्स मिला था, सॉन्ग्स को भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। ट्रेलर में जहाँ पे कन्नड़ा वर्जन को करीबन 15-20 मिलियन जितने व्यूज़ मिले हुए थे, 15 मिलियन के आसपास के व्यूज़ मिले हुए, वहीं पे ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म के मलयालम वर्जन को 3 मिलियन के आसपास व्यूज़ मिले हुए, तमिल वर्जन में 3.5 मिलियन के आसपास के व्यूज़ है, वहीं पे तेलुगु वर्जन में करीबन 6.5 मिलियन के व्यूज़ हासिल है। और इसके अलावा जो हिंदी वर्जन है वो सबसे ज़्यादा टॉप पे 23 मिलियन के आसपास फिल्म को व्यूज़ मिले हुए। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि ट्रिपल सेवन चार्ली फिल्म जितनी कन्नड़ा में लोग एक्सपेक्टेड है कि अच्छी फिल्म हो सकती है, इतना बढ़िया तरीके से जो कंटेंट दिखाया है वो उनको पसंद आया हुआ है। तेलुगु वर्जन के ऑडियंस को भी इतना ही पसंद आया, लेकिन हिंदी का व्यूज़ आप देख सकते हो 23 मिलियन है, जिसका मतलब कि ऑडियंस को ये फिल्म ज़्यादा पसंद आने वाली है। अगर ये ट्रेलर इतना सक्सेसफुल साबित हो रहा है हिंदी वर्जन के लिए, अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा तो भले ही कम स्क्रीन हो, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में रिलीज़ करवा रहा है तो यूएफओ मूवीज़ वैसे भी उतने बढ़िया तरीके से फिल्में रिलीज़ करवाने के लिए नहीं जाना जाता है, लेकिन इस बार At least pan India movie के लिए, हिंदी वर्जन के लिए Rakshit Shetty जी को कोई डिस्ट्रीब्यूटर तो मिला, पिछली बार डिस्ट्रीब्यूटर भी नहीं मिला था। लेकिन अगर फिल्म का कंटेंट दमदार रहा तो वैसे ही फिल्म की स्क्रीन्स बढ़ जाएगी। जो एग्जीबिटर है, थिएटर ओनर है, वो वैसे ही डिस्ट्रीब्यूटर से ज़्यादा से ज़्यादा स्क्रीन्स की मांग करेंगे। वैसा सेम आपने के जी एफ में देखा होगा, पुष्पा पार्ट वन में देखा होगा। तो इस टाइप की चीज़ें होती आ रही है और फिलहाल में तो काफ़ी ज़्यादा लेवल पे हो रही है। जिस तरह से कश्मीर फाइल फिल्म के साथ भी ऐसा ही हुआ था, उस फिल्म को कम से कम स्क्रीन्स में रिलीज़ किया गया था। राधेश्याम फिल्म जैसी बड़ी पैन इंडिया फिल्म के साथ रिलीज़ किया गया था, लेकिन जैसे ही दूसरे दिन positive word of mouth the Kashmir Files का मिला, उसके सामने राधेश्याम का नेगेटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला, तो पूरी स्क्रीन्स राधेश्याम से हटा के दस कश्मीर फाइल्स को दे दी गई थी, जिसके चलते वो फिल्म काफ़ी बड़ी एक हिट साबित हुई थी। करीबन 300-400 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया था सिर्फ 10 से 15 करोड़ के बजट की फिल्म के सामने। तो 777 चार्ली भी वही मैजिक दिखा सकती है। उसके टीजर ट्रेलर जिस तरह से कट आउट किए हुए, जिस तरह से हमारे सामने पेश किए हुए, जो स्टोरी को उतना रिवील तो नहीं करते। हाँ, फिल्म का कॉन्सेप्ट है वो पहले भी आ चुका है, लेकिन ये सभी फिल्में इस टाइप की रहती है, इसमें इमोशनली आप कितना बढ़िया तरीके से एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट कर पाए, परफॉर्मेंसेस कितनी बढ़िया है, वो सभी चीज़ें ही मेन मैटर करती है। अगर वो बढ़िया रही, वो कनेक्टेड रही, तो फिल्म वैसे ही लोगों को पसंद आ जाएगी। और डॉग के साथ की जो रिलेशनशिप के ऊपर फिल्म है, हिंदी लैंग्वेज में अभी तक पिछले कई लंबे समय में आई नहीं है। एंटरटेनमेंट आई थी अक्षय कुमार की कई साल पहले, लेकिन वो फिल्म भी उस कदर, अ, एक सक्सेसफुल फिल्म नहीं थी, जिस तरह से इमोशनली उतनी बढ़िया फिल्म नहीं थी। लेकिन ये फिल्म का कंटेंट जो देखने को मिल रहा है, फिल्म के टीजर ट्रेलर के आखिरी के जो 10-15 सेकंड देखने को मिल रहे हैं, जहाँ पे Rakshit Shetty, अ, डॉग से पूछते हैं कि वो उससे कितना प्यार करता है, उसके ऊपर जिस तरह से सभी चीज़ें दिखाई हुई वो बढ़िया नजर आ रही थी। वो लास्ट के 15 सेकंड के मोमेंट फिल्म में आपकी आंखें आंखें नम कर देगी। तो इस तरह से फिल्म की कहानी अगर पूरी तरह से एग्जीक्यूट करके दिखाई होगी तो ज़रूर फिल्म बढ़िया होने वाली है। एडिटर ने काफ़ी बेहतरीन काम किया है, क्योंकि पूरे ट्रेलर में अगर आखिरी में आप 15 सेकंड इतना बड़ा प्लॉट अगर एक सीक्वेंस के लिए दे देते हो तो काफ़ी बड़ी बात है। लेकिन उन्होंने काफ़ी चालाकी से सभी चीज़ों को सेट किया हुआ था, जिस वजह से फिल्म काफ़ी बेहतरीन वे में आपको कनेक्टेड रखेगी, उसका अंदाज़ा दे जाती है सिर्फ ट्रेलर से ही। एडिटर थे प्रतीक शेट्टी ने, जिन्होंने फिल्म को करीबन दो ढाई घंटे का, सवा दो से ढाई घंटे का रन टाइम दिया हुआ है। वैसे भी 777 Charlie film Hindi version में भी रिलीज हो रही है, जहां पे विदाउट कट इस फिल्म को सेंसर बोर्ड की तरफ से यूएस सर्टिफिकेट मिला हुआ है। इस फिल्म के कहानी के ऊपर बात करें तो 777 चार्ली फिल्म का एग्जैक्ट प्लॉट बता तो नहीं सकते, लेकिन इस फिल्म की कहानी जितनी पता चली है तो वो एक डॉग चार्ली के रिलेटेड है, जहां पे Rakshit Shetty की जो पहले लाइफ है पूरी तरह से हेल हो चुकी है। उसके बाद में चार्ली नाम का डॉग उसे मिलता है, उसको वो बाद में एडोप्ट करना नहीं चाहता है, लेकिन धीरे-धीरे उसके साथ जो कुछ इश्यूज होते हैं जिसकी वजह से वो हॉस्पिटल चला जाता है, वहीं डॉग उसको हेल्प करता है, तो वहीं से उन दोनों की दोस्ती स्टार्ट हो जाती है। शायद Rakshit Shetty को कोई बीमारी होगी, ऐसा कुछ होगा जिसके चलते उनकी लाइफ आने वाले समय में ख़त्म होने वाली है, तो वो डॉग के साथ मिलकर पूरी दुनिया का एक वर्ल्ड टूर करते हैं। तो उसकी उस समय दौरान वो दोनों एक दूसरे के साथ रहते हैं। उसी समय के दौरान डॉग के साथ कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो खो जाता है, तो अब किस तरह से Rakshit Shetty उनको ढूंढते हैं और वहीं उन सभी चीज़ों में अलग-अलग प्लॉट भी ऐड किए होंगे, कुछ कॉमेडी सटायर भी ऐड किया होगा, साथ ही में कुछ मैसेज भी डिलीवर किया होगा और उन सभी चीज़ों में मेन खास बात इमोशनली काफ़ी बढ़िया तरीके से कुछ इमोशनल सीन्स क्रिएट किए होंगे। तो ये सभी चीज़ें अगर परफेक्ट वे में एग्जीक्यूट हुई तो ज़रूर ये फिल्म सबको पसंद आने वाली है। इस फिल्म की story, screenplay, writing, direction Kiran Raj के ने की हुई है, जिन्होंने इस फिल्म का स्क्रीन प्ले भी लिखा हुआ है और डायलॉग्स भी उन्होंने ही क्रिएट किए हुए हैं। प्रोड्यूसर है Rakshit Shetty, जो फिल्म के लीड एक्टर है, वो उनके साथ को प्रोड्यूस कर रहे हैं जी एस गुप्ता। इस फिल्म को परमवा स्टूडियो प्रोडक्शन कंपनी के नीचे प्रोड्यूस किया जा रहा है, जहां पे फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज में तो बनाया गया है, लेकिन इस फिल्म के बजट की बात करें तो 35 करोड़ जितना बजट लगा दिया है, तो एक अच्छा खासा बजट है, मीडियम बजट की फिल्म बोल सकते हैं। लेकिन, लेकिन अगर ये पैन इंडिया लेवल पे हिट कर गई तो आसानी से 300-400 करोड़ का कलेक्शन कर सकती है, जिसकी बदौलत ये फिल्म अच्छा खासा एक टैग मार्क क्रिएट कर सकती है। इसके अलावा फिल्म की लीड कास्ट की बात करें तो Rakshit Shetty आपको देखने को मिलेंगे धर्मा के रोल में, Sangeetha Sringeri देखने को मिलेगी देविका रोल में, चार्ली द लेब्राडोर डॉग के तौर पे दिखाई देंगे, Raj B.Shetty आपको डॉक्टर अश्विन कुमार के रोल में दिखाई देंगे, दानिश सेठ आपको करसन रॉय के रोल में दिखाई देंगे, बॉबी सिम्हा ने एक कैमियो अपीयरेंस दिया हुआ है जिनका रोल काफी इंटरेस्टिंग नजर आ रहा है ट्रेलर से। सिनेमेटोग्राफी अरविंद कश्यप ने की हुई है। फिलहाल में जितने भी शॉट देखने को मिल रहे हैं, जितना भी कंटेंट देखने को मिल रहा है, उसमें उनका कैमरा वर्क का काम काफी अमेजिंग नजर आ रहा है। चीजों को काफी ब्यूटीफुल मैनर में उन्होंने हमारे सामने कवर करके दिखाया हुआ है। म्यूजिक दिया हुआ है नोबिन पॉल ने, जहाँ पे फिल्म में जिस तरह से इमोशनल सीन्स में जो बैकग्राउंड स्कोर में जो म्यूजिक बजता है, जो कॉमेडी सीक्वेंस है, जो ड्रामा है, जहाँ पे जो बैकग्राउंड सीन में जो म्यूजिक सेट किया हुआ है, जो सॉन्ग सिलेक्ट किए हुए, जो सॉन्ग कंपोज किए हुए, वो काफ़ी अमेजिंग नजर आ रहा है। फिल्म में फिलहाल में जो फिल्म का जो साउंड ट्रैक है उसको रिलीज करवा दिया गया है, जहाँ पे फिल्म में अभी एक से दो गाने रिलीज करवाए हुए, जहाँ पे एक टॉर्चर नाम का गाना रिलीज किया करवाया, दूसरा ओगा नाम का एक गाना रिलीज करवाया हुआ है। दोनों गाने काफ़ी हिट साबित हुए और विजुअली भी लोगों को पसंद आए। फिल्म की रिलीज के ऊपर बात करें, 10 जून 2022 को इस फिल्म को कन्नड़ा लैंग्वेज के साथ साथ तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी वर्जन में रिलीज करने वाले। जहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर्स की बात करें तो 777 चार्ली के लिए पृथ्वीराज सुकुमारन केरला वर्जन के लिए इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, जहाँ पे उनके प्रोडक्शन कंपनी पृथ्वीराज प्रोडक्शन के नीचे वो मलयालम डब्ड वर्जन डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं। वहीं पे हिंदी वर्जन यूएफओ फिल्म से डिस्ट्रीब्यूट करवा रही है। साथ ही में जो तमिल वर्जन है वो कार्तिक सुब्बाराज अपनी production company Stone Bench Films के नीचे इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तमिल वर्जन के लिए। वहीं पे तेलुगु वर्जन के लिए सुरेश प्रोडक्शन है और हिंदी वर्जन के लिए, सॉरी तेलुगु वर्जन का कंफर्म तो नहीं है, लेकिन शायद सुरेश प्रोडक्शन इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करवाएगा। अदरवाइज हिंदी वर्जन की बात करें तो यूएफओ मूवीज ने इसके राइट्स खरीदे हुए डिस्ट्रीब्यूशन के हिंदी वर्जन के लिए। तो अब देखते हैं कि इस फिल्म को किस तरह की कितनी बड़ी रिलीज मिल पाती है। 10 जून 2022 को फिल्म रिलीज हो रही है, यूएस सर्टिफिकेट है, फिल्म का कंटेंट इमोशनली काफ़ी कनेक्टेड है। अब देखते हैं ये लोगों को कितना पसंद आता है। अगर ये पसंद आया तो फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होने वाली है और इसके अलावा Rakshit Shetty एक पैन इंडिया लेवल पे बड़े स्टार बन जाएंगे। इस फिल्म के डेवलपमेंट के ऊपर बात करें तो सितंबर 2017 को ही ऑफिशियली Rakshit Shetty ने अनाउंस किया हुआ था कि वो परमा स्टूडियो के नीचे 777 चार्ली नाम की एक फिल्म करने वाले, जहाँ पे वो उस फिल्म को को प्रोड्यूस करेंगे। और किरण के राज, किरण राज के करके एक असिस्टेंट डायरेक्टर थे, उनके भाई की फिल्म थी ऋषभ शेट्टी की रिक्की और किरिक पार्टी। उसमें किरिक पार्टी में तो Rakshit Shetty ही लीड रोल में थे, उसमें उन्होंने असिस्टेंट का काम किया हुआ था। तो उनको इस फिल्म में डायरेक्टर के तौर पे लाया जाएगा, जहाँ पे स्टोरी आइडिया भी उनका ही है और उनका ये डेब्यू फिल्म होने वाला है। इसके अलावा स्क्रिप्ट को कंसीडर करने के बाद ये पहली कन्नड़ा फिल्म होने वाली थी जो कन्नड़ा लैंग्वेज में ही रिलीज की जाने वाली थी, जहाँ पे डॉग के ऊपर जो जिस तरह का सीक्वेंस दिखाया हुआ है उसमें कुछ रियल लाइफ इंसिडेंट के ऊपर इस फिल्म की कहानी सेट की है। इस टाइप की पहली एक फिल्म बनने वाली थी, लेकिन बाद में जिस तरह से चीज़ें बदलती रही, आगे बढ़ती रही, उसके बाद में इस फिल्म को पैन इंडिया लेवल पे घोषित कर दिया गया, जहाँ पे एक लेब्रा डॉग को पूरी तरह से 3 महीने की ट्रेनिंग दी गई थी इस फिल्म के जो इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए, जो रियल इंसिडेंट है उसको रिक्रिएट करने के लिए। उसके बाद में फिल्म की कास्टिंग की गई थी, जहाँ पे इस फिल्म में लीड रोल में Sangeetha Sringeri देखने को मिलती है, जिनको 2700 ऑडिशन लिए थे लड़कियों के, उसमें से उनको सिलेक्ट किया गया था। और उसके बाद में जुलाई 2018 में Raj B.Shetty को डॉक्टर के तौर पे इसमें सिलेक्ट किया गया था, जो एक बड़े बढ़िया एक्टर है जिनकी काफ़ी अच्छी अच्छी कन्नड़ा फिल्में आई हुई है। उसके बाद में अलग-अलग एक्टर्स को लिया गया था और ऑफिशियल अनाउंस किया गया था कि बॉबी सिम्हा जो तमिल एक्टर है वो इस फिल्म में केमियो देने वाले और उनका कन्नड़ा इंडस्ट्री के लिए डेब्यू होने वाला है। फिल्म की शूटिंग 8 जून 2018 को मैंगलोर में ही की गई थी, जहां पे प्रिंसिपल फोटोग्राफी भी उसी दिन की गई थी। इस फिल्म की शूटिंग का कामकाज जो अवनी श्रीमन नारायण 2020 की फिल्म थी उसके साथ ही स्टार्ट किया हुआ था। दोनों फिल्मों का काम एक साथ में स्टार्ट चल रहा था, जहां पे फिल्म के काफी सारे शेड्यूल सेट किए गए थे, जहां पे सकलेशपुर, मैसूर, बेंगलोर, मैंगलोर अलग अलग लोकेशन पे फिल्म को शूट किया गया था। जहाँ पे फिल्म की शूटिंग के जो शेड्यूल है वो काफ़ी लंबे रखे गए थे। एक शेड्यूल तो करीबन एक महीने के आसपास का था, जहाँ पे इस फिल्म का जो शूटिंग कंप्लीट हुआ उसके बाद में अवनी श्रीमन्नारायण का शूटिंग स्टार्ट किया जाता था, बाद में उसका कंप्लीट होता था, इसका स्टार्ट किया जाता था। फिल्म के कुछ सीक्वेंस को डांडेली फॉरेस्ट में भी शूट किया गया है। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन की वजह से कुछ चीज़ों में फिल्म की शूटिंग को रोक दिया गया था। उसके बाद में फिल्म के कुछ पोर्शन को गुजरात में, राजस्थान, पंजाब और गोवा में भी शूट किया गया था। इस फिल्म के जो जनवरी 2020 के बाद की जो शूटिंग है वो ज़्यादातर नॉर्थ इंडिया में शूट की गई थी, जहाँ पे कई सारे सीन्स को आपको गोवा के सीन्स भी देखने को मिलेंगे, जहाँ पे Rakshit Shetty और चार्ली के बीच के जो बॉन्ड वाले सीन है वो वहीं पे फिल्माए गए। उसके अलावा गुजरात, राजस्थान, पंजाब में कुछ सीक्वेंस को शूट किया गया था। इस फिल्म को बनाने के लिए करीबन 100 दिन लगे उनको, जहां पे मार्च 2020 तक पूरी तरह से फिल्म का काम कंप्लीट करवाया गया था। उसके बाद में कुछ पेच वर्क का काम था, उसके बाद में फिल्म में कुछ ऐसा काम आ गया था जिसकी वजह से 6 महीने फिल्म का ब्रेक पड़ा था और अक्टूबर 2020 के बाद फिल्म की शूटिंग फिर से स्टार्ट की गई थी। कोडाईकनाल में, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर में अलग अलग सीक्वेंस को शूट किया गया था। 20 नवंबर 2020 तक इस इन सभी चीज़ों को स्टार्ट किया गया था। कश्मीर का शेड्यूल 2 दिसंबर के पहले वीक में स्टार्ट किया गया था। उसके बाद में फिल्म की पूरी शूटिंग को कंप्लीट करने में 160 दिन लग गए थे, जहां पे 25 अक्टूबर 2021 तक पूरी तरह से फिल्म की शूटिंग को कंप्लीट करवाया गया। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम किया गया था 29 जनवरी 2021 से, जहां पे 90% फिल्म की शूटिंग कंप्लीट हो गई थी। उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का काम स्टार्ट करवा दिया गया था, जहां पे बैकग्राउंड स्कोर के लिए नोबिन पॉल को सिलेक्ट किया गया था। कोविड नाइन्टीन की वजह से चीज़ें फिर से पोस्टपोन हो गई। उसके बाद में फिल्म के डबिंग के पोर्शन का काम किया गया, जिसमें करीबन 50 कैरेक्टर थे और 200 वॉइस आर्टिस्ट को चूज किया गया था। और ये 5 लैंग्वेज के लिए इन सभी आर्टिस्ट को सिलेक्ट किया गया था, जहाँ पे सभी का प्रॉपर ऑडिशन लिया गया था, क्योंकि एक पैन इंडिया लेवल की फिल्म थी तो वो ज़रा भी गलती नहीं चाहते थे। और फिल्म के हिंदी वर्जन के लिए ज़रा भी फ्लेवर में इधर इधर ना हो जाए, जिस वजह से उन्होंने वही ऑथेंटिसिटी रहे, तो इन सभी चीज़ों, इन सभी आर्टिस्ट का इंटरव्यू डबिंग लिया था। और साथ ही में फिल्म के लीड एक्टर Rakshit Shetty ने खुद अपना वॉइस ओवर भी दिया था। इस फिल्म के म्यूजिक डिपार्टमेंट के ऊपर बात करें तो मैंने जैसे कहा 2 गाने रिलीज हुए, जहाँ पे कन्नड़ा में 2 है, बाकी सभी वर्जन में एक एक गाने रिलीज किए गए। टॉर्चर सॉन्ग वाला जो गाना है वो, अदरवाइज कन्नड़ा में ओगा नाम का गाना रिलीज किया गया था। इसके अलावा डिस्ट्रीब्यूटर्स के ऊपर मैंने पूरी डिटेलिंग दे दी है। तो अब देखने वाली बात यह है कि ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है तो कब तक इस फिल्म को कितना बढ़िया तरीके से कैसा रिस्पांस मिलता है, किस तरह की स्क्रीनिंग और दिन प्रतिदिन बढ़ती है, यूएफओ इस फिल्म को हिंदी में कितना बड़ा रिलीज करवा पाता है। अगर ये सभी चीज़ें सही बैठी, फिल्म का कंटेंट अच्छा रहा, जो इमोशनल पार्ट है वो एग्जीक्यूशन में परफेक्ट रहा, तो ज़रूर ये फिल्म श्योर शॉट ब्लॉकबस्टर होने वाली है। 35 करोड़ का सिर्फ बजट है। इस फिल्म को आसानी से ब्रेक इवन टारगेट पार तो हो जाएगा, लेकिन अगर अच्छी फिल्म रही तो यार आसानी से द कश्मीर फाइल्स फिल्म की तरह एक अच्छा खासा लंबा रन ले सकती है। अब देखते हैं कि इन सभी चीज़ों में कितना बेहतरीन तरीके से कंटेंट बाहर निकल के आता है। अब 31 दिसंबर 2021 को इस फिल्म को पहले रिलीज करने वाले थे, लेकिन जैसे कि मैंने बताया कि कोविड नाइन्टीन के चलते काफ़ी सारी रिस्ट्रिक्शन आई थी और फिल्म को पोस्टपोन किया गया। तो अब 10 जून 2022 को ये फिल्म आने वाली है। इस फिल्म से काफ़ी सारी उम्मीदें लगाए रखे। Rakshit Shetty की टीम ने काफ़ी बढ़िया काम किया हुआ है, तो कन्नड़ा ऑडियंस तो एक्साइटेड है, लेकिन दूसरे सेक्शन जहाँ पे हिंदी, तमिल, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम जो ऑडियंस है, अगर उनको कंटेंट अच्छा लग गया तो ये फिल्म श्योर शॉट बड़ी हिट होगी। अब हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के ओटीटी रिलीज के ऊपर। तो जिस तरह से अब ये 10 जून 2022 को फिल्म रिलीज होती है, तो जिस तरह से पहले सभी अभी फिल्में रिलीज हो रही है और उसके बाद ओटीटी पर रिलीज करवाई जाती है, ठीक उसी तरह इस फिल्म के साथ भी होने वाला है, जहाँ पे 30-35 दिन का कुछ करार करा होगा ओटीटी प्लेटफॉर्म के साथ, जहां पे 10 जून 2022 को फिल्म आ रही तो जुलाई महीने तक ये फिल्म आपको ओटीटी पे पांचों लैंग्वेज में देखने को मिलेगी, जहां पे ओटीटी राइट्स खरीदे हुए अमेजॉन प्राइम वीडियो ने, जिन्होंने तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम और हिंदी सभी वर्जन के राइट्स खरीदे हुए और सभी वर्जन को इंग्लिश सबटाइटल के साथ वो अपलोड करने वाले हैं। तो 10 जून 2022 को ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो रही है, तो जुलाई महीने के स्टार्टिंग में फर्स्ट या सेकंड वीक में ये फिल्म आपको OTT platform Amazon Prime Video के ऊपर officially with subscription with English subtitle ये फिल्म देखने को मिल जाएगी तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम वर्जन में। उसके साथ हिंदी वर्जन भी देखने को वहीं पे मिल जाएगा सेम तारीख को। अब हम बात करें इस फिल्म के सैटेलाइट के ऊपर, तो जैसे ही ओटीटी रिलीज कंप्लीट होता है तो उसके 3-4 महीनों के बाद ये फिल्म आपको सैटेलाइट चैनल के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट चैनल होंगे, क्योंकि सभी लैंग्वेज अलग-अलग लैंग्वेज है, तो अलग-अलग लैंग्वेज के चैनल के ऊपर ऑफिशियली इस फिल्म को फ्री में प्रीमियर करवा दिया जाएगा। तो इस तरह से ये सभी प्लेटफॉर्म के ऊपर इस फिल्म को आप देख पाओगे ऑफिशियली। इसके अलावा मेरी मानो तो अगर फिल्म का कंटेंट अच्छा निकलता है तो ये थिएटर में फिल्म देखिएगा, क्योंकि इमोशनली ये फिल्म थिएटर में आपको बेहतरीन तरीके से मजा दे पाएगी, क्योंकि बैकग्राउंड स्कोर फिल्म का अच्छा है। तो वो सभी चीज़ें, फिल्म का म्यूजिक, फिल्म की परफॉर्मेंसेस वो थिएटर में देखने का मज़ा अलग होता है, तो वहाँ पे देखोगे तो और बेहतर रहेगा। अदरवाइज अमेजॉन प्राइम वीडियो के ऊपर एक महीने के बाद वैसे भी सभी लैंग्वेज में, पांचों लैंग्वेज में आ रही है फिल्म विथ इंग्लिश सबटाइटल, वहाँ पे भी इंजॉय कर पाओगे। तो बस गाइस, इस वीडियो के थ्रू मैंने सभी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जो बातें थी वो शेयर कर दी है इस फिल्म की। साथ ही में फिल्म कहाँ पे फ्री में ऑफिशियली देखने को मिलेगी उसके ऊपर भी डिटेलिंग दे दी है। इसके अलावा फिल्म के प्री प्रोडक्शन, पोस्ट प्रोडक्शन के ऊपर बातचीत कर दी, स्टोरी का एक प्रेडिक्शन दे दिया है, बॉक्स ऑफिस का एक प्रेडिक्शन दे दिया है। तो ये सभी चीज़ों के ऊपर डीप में मैंने चर्चा करके दे दी है। तो आज का हमारा वीडियो यहीं तक था। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.